बच्चों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut की लाइव क्लास में। तो बच्चों, आज से हम एक नया कोर्स आरंभ करने जा रहे हैं। बच्चों, हम लोग यहाँ पर आपके class 12th के सारे चैप्टर्स को कंप्लीट करेंगे, उनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और बच्चों, मेरा आपसे ये वादा है कि आपने मेरे साथ मिलके पूरी साल मेहनत कर ली तो डेफिनेटली बच्चों आप गणित में 100 में से 100 अंक लेकर भी आओगे। बच्चों, मैं अपने बारे में बता देता हूं, मेरा नाम दीपक खंडेलवाल है। मैंने बच्चों बीटेक करी है एनआईटी इलाहाबाद से। मुझे तीन साल से तीन साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस हो चुका है आप जैसे बच्चों को पढ़ाने का। मैंने दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों को पढ़ाया है। बोर्ड के स्टूडेंट को मैंने काफ़ी ज़्यादा पढ़ाया है और बोर्ड में भी बच्चों मैंने इलेवेंथ, ट्वेल्थ और टेंथ वाले स्टूडेंट को। और पिछली बार बच्चों जो हमने पेपर दिया था बच्चों ने, उसका रिजल्ट जो आया है उसके अकॉर्डिंग काफ़ी सारे बच्चों के मैथ में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आए भी है, ठीक है। तो आप मुझ पर यह भरोसा कर सकते हो कि यदि आपने मेरे साथ रहकर लास्ट तक बच्चों मेरे साथ मेहनत करी तो डेफिनेटली आप में से भी बहुत सारे बच्चों के हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स होंगे, ठीक है बच्चों। तो एक एक टॉपिक को ध्यान से समझिएगा, ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या बोल रहा हूं, कैसे क्वेश्चनों को सॉल्व करना है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है बच्चों। तो good evening to all of you. कैसे हैं बच्चों आप लोग? मनोज कुमार, मैं अच्छा हूं, आप कैसे हो बेटा? गुड मॉर्निंग बच्चों, good morning. Manoj Kumar, morning हो रही है, इवनिंग नहीं हो रही है। हाँ बेटा, अब से डेली मैं ही पढ़ाया करूंगा। अध्याय नंबर एक, संबंध एवं फलन को, ठीक है। और बच्चों, इस अध्याय में हम कौन-कौन से टॉपिक पढ़ेंगे एक बार मैं आपको इसके बारे में बता देता हूं। तो इस अध्याय में बच्चों सबसे पहले तो हम लोग रिवीजन करेंगे क्लास इलेवेंथ का, जिसमें हम समुच्चय क्या होता है ये जानेंगे, समुच्चयों को कैसे निरूपित किया जाता है ये जानेंगे, उपसमुच्चय क्या होता है ये जानेंगे, घात समुच्चय क्या होता है ये जानेंगे, और समुच्चयों के ऊपर हम कौन-कौन सी संक्रियाएं लगाते हैं ये जानेंगे। इसके बाद फिर बच्चों हमारा ये अध्याय आरंभ होगा, जिसमें सबसे पहले हम संबंध के बारे में जानेंगे कि संबंध क्या होता है। उसके पश्चात हम संबंधों समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल देखेंगे, फिर हम संबंध के बारे में जानेंगे, फिर हम संबंध का प्रांत, परिसर और सहप्रांत निकालना सीखेंगे, फिर हम बच्चों संबंधों के प्रकार के बारे में जानेंगे।
उसके पश्चात बच्चों हम फलन के बारे में पढ़ेंगे। अब फलन में आपको सबसे पहले मैं फलन का प्रांत, सहप्रांत एवं परिसर के बारे में बताऊंगा। उसके पश्चात हम फलनों के प्रकार देखेंगे, फिर हम फलनों का संयोजन देखेंगे और फिर उसके बाद बच्चों हम प्रतिलोम फलन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब आप में से हो सकता है काफी सारे बच्चों ने ये अध्याय पहले पढ़ लिया हो और कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो कि पहली बार इस अध्याय को पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो बच्चों मैं आपको बिल्कुल बेसिक बेसिक से ही बताऊंगा ताकि जिन बच्चों ने पहली बार नहीं, अभी तक नहीं पढ़ा इस अध्याय को, उनको अच्छे से समझ में आ जाए और जिन बच्चों ने पहले पढ़ रखा है इस अध्याय को उनका रिवीजन हो जाए, ठीक है। या फिर आपकी यदि कोई ऐसी जगह समस्या है कि सर हमें ये टॉपिक समझ में नहीं आया है, तो वह आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है बच्चों। तो देखो आज की क्लास में बच्चों हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखो उसके अलावा एक टॉपिक और रहेगा द्विआधारी संक्रिया, इसको भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब आज की क्लास में बच्चों हम सबसे पहले जानेंगे समुच्चय के बारे में कि समुच्चय क्या होता है। उसके पश्चात हम समुच्चयों को निरूपित करना सीखेंगे। उसके बाद फिर बच्चों हम उपसमुच्चय के बारे में जानेंगे, फिर उसके बाद हम घात समुच्चय के बारे में जानेंगे और फिर उसके बाद बच्चों हम समुच्चयों के ऊपर में संक्रियाएं करेंगे, ठीक है। जैसे बच्चों आपने दसवीं क्लास तक संख्याओं के ऊपर संक्रियाएं की थी, जोड़ घटा गुणा भाग किया था, ऐसे ही आपने ग्यारहवीं क्लास में समुच्चयों के ऊपर संक्रियाएं की हैं, ठीक है। तो आप में से सभी बच्चों ने ये टॉपिक ग्यारहवीं क्लास में पढ़ लिए हैं। हो सकता है किसी बच्चे को याद हो, किसी बच्चे को याद नहीं हो, ठीक है। तो हम बच्चों थोड़ा जल्दी करेंगे इन टॉपिक्स को, बीच बीच में मैं आपसे क्वेश्चन भी करूंगा और उसके अलावा बच्चों आज की क्लास में हम लोग काफ़ी सारे क्विज के क्वेश्चन भी करने वाले हैं, ठीक है। तो आपकी मेहनत भी मुझे देखनी है कि आपने कितना कुछ मेहनत किया है क्लास इलेवेंथ के अंदर, ठीक है। एक बच्चा पूछ रहा है बार बार कमेंट करके, सर सिलेबस कब तक खत्म होगा? बेटा मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि आप लोगों का काम है पढ़ाई करना। बच्चों आपका काम है पढ़ाई करना। सिलेबस कब खत्म होगा कब खत्म नहीं होगा ये जिम्मेदारी मेरी है। आप मुझ पर ये जिम्मेदारी छोड़ दीजिए, आपका सिलेबस मैं टाइम पर समाप्त करा दूंगा, ठीक है। आप बच्चों इसकी परवाह नहीं करिए, आपको परवाह करनी है तो कंसेप्ट को समझने की, पढ़ाई करने की, ठीक है। जो क्वेश्चन मैं आपको देता हूं उनको सॉल्व करिए, जो क्वेश्चन मैं क्लास में करवा रहा हूं उनको ध्यान से देखिए, ठीक है बच्चों। हाँ बेटा शाम को इलेवेंथ की क्लास होगी, शाम को पाँच बजे मेरी इलेवेंथ की क्लास होगी, ठीक है। उसमें बच्चों मैं समुच्चय पढ़ाऊंगा बेसिक से, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो चलिए बच्चों आरंभ करते हैं आपकी आज की क्लास को। सबसे पहले समझते हैं बच्चों समुच्चय है क्या। देखो गणित में आप कोई भी नई चीज समझते हो, कोई भी नई चीज पढ़ते हो तो आपके मन में जिज्ञासा उत्पन्न होती है कि यार ये है क्या। तो ऐसे ही अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि समुच्चय क्या है, क्या है बच्चों समुच्चय। तो बच्चों आप लोग मुझे बताइए, क्लास इलेवेंथ में आप पढ़ के आए हो, बताओ बच्चों समुच्चय क्या है।
देखते हैं कितने बच्चों को पता है समुच्चय क्या है। क्या है बच्चों समुच्चय, बताइए मुझे। बेटा ये ऑल बोर्ड के लिए है, हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए ये। अब चाहे आप किसी भी बोर्ड के हों, यूपी बोर्ड के हों, बिहार के हों, राजस्थान के हों, किसी भी बोर्ड के हों। बताइए बच्चों समुच्चय क्या होता है। हाँ अदिति बेटा, शाम को पांच बजे इलेवेंथ की क्लास होगी। सुपरिभाषित संग्रह होता है किसका? किसका सुपरिभाषित संग्रह होता है बच्चों, ये मुझे बताइए। किसका सुपरिभाषित संग्रह होता है बच्चों, ये मुझे बताइए। बताइए बच्चों मुझे किसका सुपरिभाषित संग्रह होता है? सेट ऑफ एलिमेंट, अवयवों का समुच्चय, अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह। हाँ ये बोला अदिति बेटा ने, अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह। बच्चों ये परिभाषा भी अधूरी है। पूर्ण परिभाषा क्या है? पूर्ण परिभाषा है भिन्न भिन्न अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह। देखो समुच्चय की परिभाषा है भिन्न भिन्न अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह। बच्चों इस परिभाषा में प्रयुक्त प्रत्येक शब्द अपने आप में एक महत्व रखता है, ठीक है। देखो यहां पर एक तो मतलब आया भिन्न भिन्न का, देखो एक तो है भिन्न भिन्न, तो भिन्न भिन्न का मतलब क्या है? अलग अलग अवयव होने चाहिए, ठीक है। उसके अलावा एक शब्द आया यहां पर सुपरिभाषित। ये बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट शब्द है सुपरिभाषित। अब सुपरिभाषित का मतलब क्या होता है पहले हम लोग ये समझते हैं। तो सुपरिभाषित का मतलब होता है अच्छे तरीके से परिभाषित है। देखो हिंदी में इसको सु को क्या बोलते हैं? अच्छा। परिभाषित को मतलब परिभाषा हो जिसकी। तो एक ऐसा समुच्चय भिन्न भिन्न अवयवों का जिसकी एक अच्छी परिभाषा हो उसे हम समुच्चय कहते हैं, उनके संग्रह को, ठीक है। तो ये क्या होता है? एक तरीके का संग्रह होता है, कलेक्शन होता है। जैसे आप घरों में कपड़ों का संग्रह करते हो ना, ऐसे ये भिन्न भिन्न अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह होता है। अब सुपरिभाषित का हमारे लिए मतलब क्या है? सुपरिभाषित का मतलब बच्चों ये है कि ऐसा संग्रह जो कि व्यक्ति से व्यक्ति में परिवर्तित नहीं होना चाहिए, स्थान से स्थान में परिवर्तित नहीं होना चाहिए। इसका मतलब एक ऐसा संग्रह जो कि एक स्थिति से दूसरी स्थिति में परिवर्तित ना हो उसे हम समुच्चय कहते हैं। जैसे कि मान लो मैं बोलूं आपसे वर्ष के सभी महीनों का संग्रह, वर्ष के सभी महीनों का संग्रह, तो अब मुझे बताओ ये सुपरिभाषित है या नहीं। देखो यदि मैं इस प्रश्न को गौरव से पूछ रहा हूं तो वो भी कहेगा कि सर एक वर्ष में बारह महीने हैं, ठीक है, यदि मैं इस क्वेश्चन को मनोज कुमार से पूछूँ तो उसका आंसर भी क्या होगा? बारह महीने हैं। यदि मैं इस प्रश्न को अदिति बेटा से पूछूँ तो उसका आंसर भी कितना होगा? बारह ही होगा। ठीक है, यदि मैं ये प्रश्न लोकेश बेटे से पूछूँ तो वो भी इसका आंसर क्या देगा? बारह ही देगा। तो प्रत्येक बच्चा इसका आंसर बारह ही देगा। आप बच्चों अपने पिताजी या दादाजी से पूछिएगा, वो भी इसका आंसर बारह ही देंगे। ठीक है, तो ये स्थिति से एक स्थिति में परिवर्तित नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये कैसा संग्रह है? सुपरिभाषित संग्रह। ठीक है, तो एक ऐसा संग्रह जो कि स्थिति से स्थिति में परिवर्तित नहीं होता है उसे हम सुपरिभाषित संग्रह कहते हैं। ठीक है, अब मान लो मैं आपसे बोलूं, एक उदाहरण तो बच्चों ये था, दूसरा उदाहरण बच्चों मैं आपसे ये कह रहा हूं, विश्व का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज, सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज, ठीक है, क्रिकेट का जो बल्लेबाज होता है ना उसकी बात कर रहा हूं मैं। ठीक है, अब यहां पर हो सकता है मनोज कुमार कहे कि सर मुझे तो रोहित शर्मा अच्छा लगता है, कोई बच्चा कहेगा कि मुझे विराट कोहली अच्छा लगता है, कोई कहेगा मुझे शिखर धवन अच्छा लगता है, कोई कहेगा मुझे धोनी अच्छा लगता है, कोई कहेगा मुझे स्मिथ अच्छा लगता है। तो स्थिति से स्थिति परिवर्तित करने पर हमारे बल्लेबाजों के नाम परिवर्तित हो रहे हैं, व्यक्ति परिवर्तित हो रहे हैं। इसका मतलब बच्चों ये एक सुपरिभाषित संग्रह नहीं है। ठीक है, काफी बच्चों ने बताया भी कि ये सुपरिभाषित संग्रह नहीं है। ठीक है, तो सुपरिभाषित संग्रह नहीं है, इसका मतलब बच्चों ये समुच्चय नहीं है। ठीक है, अब भिन्न भिन्न का मतलब क्या है? भिन्न भिन्न का मतलब बच्चों ये है कि मान लो मेरे संग्रह में है A B A C D ये है, और मुझे इनका समुच्चय बनाना है, तो इनका समुच्चय हो जाएगा ए बी सी डी, ये हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि भाई mathematics, M A T H E M A T I C S, ये कोई शब्द है। अब इसके अक्षरों का संग्रह बनाओ यानी समुच्चय बनाओ, तो इसमें कौन कौन से अक्षर आए? एक तो एम आया, एक ए आया, एक टी आया, एक एच आया, एक ई आया। अब एम पहले आ गया, ए पहले आ गया, टी पहले आ गया, आई आ गया, सी आ गया, एस आ गया, तो ये हो जाएगा अक्षरों का संग्रह। तो यहाँ पर देखो भिन्न भिन्न अवयव हैं, बिल्कुल है, और ये संग्रह सुपरिभाषित है। क्यों? क्योंकि देखो मैथमेटिक्स का यदि मैं आपसे पूछूं, आपके दोस्त से पूछूं, सभी इसी संग्रह को बताएँगे। ठीक है, तो ये बच्चों एक सुपरिभाषित संग्रह है भिन्न भिन्न अवयवों का, तो ये एक समुच्चय है। ठीक है बच्चों, तो ये होता है समुच्चय। ओके बच्चों, अब चलते हैं हम लोग आज की क्विज पर। ठीक है, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा कि समुच्चय क्या होता है। समुच्चय भिन्न भिन्न अवयवों का सुपरिभाषित संग्रह होता है। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की क्विज पर। तो आपके सामने आ रहा है आज की क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बच्चों ये है। बताइए बच्चों मुझे जल्दी से इसका आंसर।
जांच कीजिए कि वस्तुओं के निम्नलिखित संग्रह समुच्चय है अथवा नहीं। तो प्रश्न है, जे अक्षर से शुरू होने वाले वर्ष के सभी महीनों का संग्रह। जे अक्षर से शुरू होने वाले वर्ष के सभी महीनों का संग्रह। बताइए बच्चों, ये समुच्चय है या नहीं है? कौन सा विकल्प सही है? बताइए मुझे जल्दी से इसका आंसर। ए विकल्प है समुच्चय होगा, बी समुच्चय नहीं होगा, सी ज्ञात करना संभव नहीं है, डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों आपका समय यहां पर होता है समाप्त, ठीक है। तो काफी बच्चों ने कहा है समुच्चय है, समुच्चय है, ठीक है। देखते हैं कौन सा आंसर अब सही होगा, ठीक है बच्चों। तो देखो, जे से शुरू होने वाले वर्ष के सभी महीनों का संग्रह। जे से कौन कौन से महीने स्टार्ट होते हैं? देखो, एक तो होता है जनवरी, फरवरी नहीं होता, मार्च नहीं होता, अप्रैल नहीं होता, मई नहीं होता, जून होता है। उसके अलावा जुलाई होता है, अगस्त नहीं होता, सितंबर नहीं होता, अक्टूबर नहीं होता, नवंबर नहीं होता, दिसंबर नहीं होता। तो केवल तीन ही ऐसे महीने जो कि जे से आरंभ होते हैं। अब चाहे बच्चों मैं इस प्रश्न को आपसे पूछूं, आपके किसी दोस्त से पूछूं, आपके पिताजी से पूछूं, आपके बड़े भाई या बड़ी बहन से पूछूं, या फिर आपके दादाजी से पूछूं, सबका आंसर यही होगा। तो सबका आंसर यही होगा, इसका मतलब ये संग्रह क्या है? सुपरिभाषित है। और सुपरिभाषित संग्रह को हम क्या बोलते हैं? समुच्चय। तो इसका मतलब ये समुच्चय होगा, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन बच्चों सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्लियर प्रत्येक बच्चे को ये वाली चीज? बहुत अच्छी। अब चलते हैं बच्चों हम अगले टॉपिक पर। काफी बच्चों का सही भी था आंसर, पिचहत्तर प्रतिशत बच्चों का सही आंसर था, बाकी 25% बच्चों ने समुच्चय नहीं होगा ये बताया, पता नहीं कैसे बताया, मुझे बहुत दुख हो रहा है। बच्चों पढ़ाई पर ध्यान दो, 25% ध्यान से सुनो एक एक चीज को, ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों हमारा समुच्चय का निरूपण। अब हम देखते हैं समुच्चय को निरूपित कैसे करते हैं। तो बच्चों समुच्चय को निरूपित किया जाता है दो विधियों से। पहली विधि है समुच्चय निर्माण रूप, दूसरी विधि है रोस्टर रूप, जिसे हम सारणीबद्ध रूप के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब समुच्चय निर्माण रूप क्या होता है? एक ऐसा रूप जिससे समुच्चय का निर्माण किया जाता है उसे हम बोलते हैं बच्चों समुच्चय निर्माण रूप, ठीक है। इसमें बच्चों समुच्चय के अवयवों को एक निश्चित नियम द्वारा बांधा जाता है, ठीक है। यह है समुच्चय निर्माण रूप। बात करें बच्चों रोस्टर रूप की या सारणीबद्ध रूप की, तो जैसा कि नाम से पता लग रहा है सारणी बंधी हुई है, इसका मतलब इसमें समुच्चय के अवयवों को सारणी के रूप में लिखा जाता है और समुच्चय के अवयवों को पृथक करने के लिए कॉमा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। जैसे कि अभी हमने देखा वर्ष के अभी देखो, अभी हमने क्वेश्चन किया जे से शुरू होने वाले वर्ष के सभी महीनों का संग्रह। अब यदि मान लो मुझे इसे समुच्चय निर्माण रूप में लिखना हो तो देखो समुच्चय निर्माण रूप में मैं कैसे लिखूंगा। ए मेरे पास कोई समुच्चय है जिसमें x अवयव है और x इस प्रकार से है। देखो इसका मतलब है, दो बिंदुओं का मतलब होता है इस प्रकार से, ठीक है। X इस, इस प्रकार से कि x j से आरंभ होने वाले आरंभ होने वाले सभी महीनों का संग्रह है, ठीक है। तो यहां पर देखो मैंने समुच्चय के अवयवों को x के रूप में लिख दिया और इस x को एक नियम से बांध दिया और इसी की सहायता से बच्चों अब हम समुच्चय का निर्माण करेंगे। तो इसलिए इस रूप को बोला जाता है समुच्चय निर्माण रूप, ठीक है। क्या बोला जाता है बच्चों इसको? समुच्चय निर्माण रूप बोला जाता है। और किसी किसी किताब में इसको निर्माण विधि के नाम से भी लिखा गया है, ठीक है, निर्माण विधि, ठीक है बच्चों। तो ये आपका समुच्चय निर्माण रूप। यदि बात करें हम रोस्टर रूप की या सारणीबद्ध रूप की, तो उसमें कैसे लिखेंगे इसको? उसमें बच्चों इसको ऐसे लिखेंगे जनवरी, जून और जुलाई। यहां पर देखो तीनों अवयवों को मैंने कॉमा से पृथक कर लिया, अलग कर लिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका रोस्टर रूप, ये हो गया बच्चों आपका समुच्चय निर्माण रूप, ठीक है। ये सारी बातें आपने ग्यारहवीं क्लास में कर ली हैं, ठीक है बच्चों। अब समुच्चय का निरूपण हम लोग करते कैसे हैं, एक बार इसकी परिभाषा देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं समुच्चय निर्माण रूप की, ठीक है। तो सभी बच्चे लिखेंगे एक ऐसा रूप, एक ऐसा रूप जिसकी सहायता से, जिसकी सहायता से समुच्चय का निर्माण किया जाता है, समुच्चय का निर्माण किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? समुच्चय निर्माण रूप कहते हैं, ठीक है। और समुच्चय निर्माण रूप में समुच्चय के अवयवों को, समुच्चय के अवयवों को एक नियम से जोड़ा जाता है, एक नियम से जोड़ा जाता है, ठीक है बच्चों। तो ये होता है आपका समुच्चय निर्माण रूप। ओके बच्चों, अब अगला देखते हैं रोस्टर रूप। रोस्टर रूप में क्या था? रोस्टर रूप में समुच्चय के अवयवों को एक सारणी के रूप में लिखा जाता है, ठीक है। तो रोस्टर रूप में समुच्चय के अवयवों को सारणी रूप में लिखा जाता है तथा अवयवों को कॉमा कॉमा यानी कि इससे, कॉमा से पृथक यानी अलग किया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये होता है आपका रोस्टर रूप, सारणीबद्ध रूप। ठीक है, क्लियर। अब बच्चों हम लोग जानते हैं समुच्चय के अवयवों को। ठीक है, कि समुच्चय के अवयव क्या होते हैं। देखो अभी मैंने एक बात बोली समुच्चय के अवयव, अब समुच्चय के अवयव क्या होते हैं? तो समुच्चय में बच्चों जो आपके अंदर जो भी संग्रह में वस्तुएं हैं ना, उन्हें हम समुच्चय के अवयव कहते हैं। जैसे हमने अभी वर्ष के महीनों का संग्रह बनाया, तो वर्ष के जितने भी महीने हैं वो समुच्चय के क्या हो जाएंगे, अवयव हो जाएंगे। ठीक है, यानी या फिर मैं बोलूं कि भाई ये कोई मेरे पास समुच्चय है, ठीक है, इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच, ये पांच अवयव है। ठीक है, तो ये जो बच्चों एक दो तीन चार पाँच है ना, ये समुच्चय के अवयव है। ठीक है, अब इसको व्यक्त कैसे किया जाता है? तो व्यक्त किया जाता है बच्चों इसको इस तरीके से, एप्सिलॉन से। अब देखो एक समुच्चय ए का अवयव है तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा एक बिलोंग्स टू ए, इसका मतलब एक समुच्चय ए का अवयव है। ठीक है, अब यहां पर देखो बच्चों इस समुच्चय में छह नहीं है, तो छह इसका अवयव नहीं है समुच्चय ए का, तो उसको बच्चों मैं ऐसे दर्शाऊंगा, ई को काट दो आप, एप्सिलॉन जो बनाया ना इसको काट दो, तो इसका मतलब हो जाएगा अवयव नहीं है, अवयव नहीं है। ठीक है, और इसका मतलब है अवयव है। ठीक है बच्चों, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। उसके अलावा एक चिन्ह और होता है ये वाला, इसका मतलब होता है फॉर ऑल, हमेशा। ठीक है, आपने देखा होगा ग्यारहवीं क्लास में कुछ जगह पर ऐसा लिखा होगा फॉर ऑल एक्स, इसका मतलब है एक्स के सभी मानों के लिए, हमेशा एक्स के लिए। ठीक है, ये मतलब होता है बच्चों इसका। ओके, और धीरे धीरे जो भी संकेत होंगे उनको मैं आपको बताता चलूंगा टाइम टू टाइम पर। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हम लोग जानते हैं गणितीय समुच्चय के बारे में। ठीक है, तो देखो गणितीय समुच्चय में सबसे पहले आता है कैपिटल एन, ये होता है आपका प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। ठीक है, उसके बाद आता है बच्चों कैपिटल डब्ल्यू, ये होता है आपका पूर्ण संख्याओं का समुच्चय।
उसके बाद आता है आई या जेड, ये होता है आपका पूर्णांकों का समुच्चय। उसके बाद आता है क्यू, ये होता है आपका परिमेय संख्याओं का समुच्चय, ठीक है। फिर आता है क्यूसी, ये होता है आपका अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय, ठीक है बच्चों। फिर आता है आपका आर, ये होता है आपका वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, ठीक है। और फिर आता है बच्चों आपका जेड, ये होता है सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय, ठीक है। अब बच्चों मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जो गणितीय समुच्चय हैं इनको रोस्टर रूप में लिख पाना थोड़ा कठिन काम होता है। क्यों? क्योंकि बच्चों इनमें जो अवयवों की संख्या होती है वो अपरिमित होती है। अपरिमित मतलब जिनको गिनना संभव ना हो। आप क्या मुझे बता सकते हो कि कितनी प्राकृत संख्याएं होती हैं? अनंत होती है। कितनी पूर्ण संख्याएं होती हैं? अनंत होती हैं। तो जहां कहीं भी बच्चों ऐसा कोई समुच्चय मिल जाए जिसमें अनंत अवयव हों, उस समुच्चय को रोस्टर रूप में लिखना थोड़ा टफ होता है। इसके लिए बच्चों निर्माण किया गया उप समुच्चयों का, ठीक है। उप समुच्चयों का बच्चों इसलिए निर्माण किया गया और अंतरालों का निर्माण किया गया, ठीक है। उप समुच्चयों में किसका निर्माण किया गया? अंतराल का, ठीक है। अब अंतराल होते हैं बच्चों हमारे दो प्रकार के, एक होता है खुला अंतराल और एक होता है बंद अंतराल। खुला अंतराल का मतलब ये होता है कि एक ऐसा अंतराल जिसमें जो बाउंड्री के अवयव हैं, मतलब सीमावर्ती जो अवयव हैं वो सम्मिलित ना हो, उनसे खुला हुआ हो, उसे हम बोलते हैं खुला अंतराल। और एक ऐसा अंतराल जिसमें सीमावर्ती अवयव सम्मिलित हो, उसे हम बोलते हैं बंद अंतराल। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि x का मान दो से छोटा या बराबर है, ठीक है। तो यहां पर देखो दो को भी सम्मिलित करना है तो x belongs to हो जाएगा माइनस अनंत से दो और दो पर लगेगा बंद अंतराल, ठीक है बच्चों। यदि मैं आपसे कहता कि x का मान दो से छोटा है तो यहां पर दो हमें शामिल नहीं करना है, तो इसका मतलब ये हो जाता है x belongs to minus अनंत से दो, ठीक है। ये खुला अंतराल हो जाता, ठीक है। तो ये होता है बच्चों खुला अंतराल, ये होता है बंद अंतराल। ओके बच्चों, क्लियर है यहां तक आप लोगों को? क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। अब बच्चों हम लोग चलते हैं कुछ प्रश्नों पर। तो एक प्रश्न है कि समीकरण का हल समुच्चय रोस्टर रूप में लिखिए, ठीक है। तो पहले बच्चों इसको सॉल्व करते हैं। इसके लिए बच्चों हम इसके गुणनखंड करेंगे, तो इसके गुणनखंड हो जाएंगे x प्लस थ्री गुणा x प्लस टू बराबर जीरो। तो यहां से हमारे पास x का मान आ जाएगा माइनस टू और माइनस थ्री। इसका मतलब x बराबर माइनस दो और माइनस तीन इस दिए गए द्विघात समीकरण के हल है। अब इसके हलों को मुझे रोस्टर रूप में लिखना है। रोस्टर रूप में मतलब समुच्चय के अवयवों को कॉमा से पृथक करके लिखना है, ठीक है। तो मान लो ये कोई समुच्चय ए है जो कि इसके हलों का समुच्चय है, इसमें अवयव है मेरे पास माइनस दो कॉमा माइनस तीन, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चों इसका रोस्टर रूप, ओके बच्चों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है तालिका रूप में लिखिए। अब तालिका रूप का मतलब भी क्या होता है बच्चों? तालिका रूप का मतलब भी होता है रोस्टर रूप, ठीक है। तालिका रूप का मतलब भी रोस्टर रूप ही होता है। अब देखो यहाँ पे कैसे लिखेंगे। यहाँ बोला गया कि x एक धन पूर्णांक है और एक्स स्क्वायर का मान 50 से कम है। अब आपको ऐसे धन पूर्णांकों को लिखना है जिनका वर्ग 50 से कम हो। तो सबसे पहले एक आएगा, फिर दो आएगा, तीन आएगा, चार आएगा, पांच आएगा, छह आएगा, सात आएगा। आठ का वर्ग चौसठ होता है, वो ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा समुच्चय बन जाएगा? एक दो तीन चार पाँच छह सात, ठीक है। तो ये बच्चों मैंने तालिका रूप में लिख दिया। ओके बच्चों, इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। अब इस प्रश्न में मुझे समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है, ठीक है। अब बच्चों मैं आपको बता दूं कि समुच्चय निर्माण रूप में हम कई तरीके से लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चों मैंने आपको बताया कि समुच्चय निर्माण रूप में हम समुच्चय के अवयवों को एक नियम से बांधते हैं। अब नियम तो भाई व्यक्ति से व्यक्ति में चेंज होंगे, भाई किसी के सोचने का तरीका कुछ है, किसी के सोचने का तरीका कुछ है। नियम क्या होता है? सोचने का तरीका ही तो होता है ना। तो कोई सोचेगा किसी और तरीके से, कोई सोचेगा किसी और तरीके से, ठीक है। तो यहां पर हो सकता है बच्चों कि समुच्चय निर्माण रूप में आपको कई सारे परिभाषाएं मिल जाएं कि समुच्चय की, बट याद रखना उन सभी परिभाषाओं से जो समुच्चय का निर्माण होगा वो एक ही होगा, अलग नहीं होगा, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है, अब इसमें बच्चों कुछ बच्चे तो ऐसे लिख सकते हैं कि E एक समुच्चय है जिसमें x अवयव है और x जो है वो किसके बराबर है, y square के बराबर है, ठीक है। जहां पर y का मान एक से बड़ा बराबर है परंतु, और ये चलता चला जा रहा है, ठीक है, एक चार नौ सोलह पच्चीस इस तरीके से चलता चला जा रहा है ना, तो ये हो जाएगा y belongs to n। कोई बच्चा ऐसे लिख सकता है, ठीक है। हाँ, इसी को बच्चों कोई ऐसे भी लिख सकता है, e बराबर मेरे पास x अवयव है और x क्या है, x बच्चों सभी प्राकृत संख्याओं के वर्ग है, सभी प्राकृत संख्याओं का वर्ग है, ठीक है। सभी लिखने की यहाँ पे कोई जरूरत ही नहीं है क्योंकि प्राकृत संख्याएं लिख दिया तो अपने आप में वो सभी हैं, ठीक है। तो x क्या है, x प्राकृत संख्याओं का वर्ग है। अब देखो आप इसको भी इस तरीके से भी लिख सकते थे, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। कोई बच्चा ऐसे लिखेगा तो वो भी सही है, कोई बच्चा ऐसे लिख के आएगा तो वो भी सही है, ठीक है बच्चों। तो ये था समुच्चय को निरूपित करने वाली विधियां। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की सेकंड क्विज पर। तो सभी बच्चे तैयार हो जाएंगे सेकंड क्विज के लिए।
सेकंड क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए बच्चों, आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है ये, निम्नलिखित समुच्चय को रोस्टर रूप में लिखिए। तो यहाँ पर x एक पूर्णांक है, जहां पर x का मान माइनस तीन से सात के बीच दिया गया है, ठीक है। सुशील शुक्ला, आपका क्या डाउट है? क्या डाउट है बेटा आपका? हाँ बेटा ये भी सही है, मनोज कुमार आपका भी सही है। इंडियन एयर आपका गलत है, रियल नंबर का स्क्वायर नहीं है बेटा, रियल नंबर में जीरो भी आता है, जीरो का स्क्वायर जीरो वहां पे नहीं था, ठीक है। अब बच्चों आपके इस समय का समय होता है समाप्त। अब इसका आंसर देखते हैं। तो यहां पर हमें रोस्टर रूप में लिखना है, जहां पर x एक पूर्णांक है और x का मान माइनस तीन से सात के बीच है। तो पूर्णांक क्या होते हैं? पूर्णांक ऋणात्मक भी होते हैं, धनात्मक भी होते हैं, ठीक है। अब माइनस तीन से सात के बीच में कौन कौन से पूर्णांक हैं? माइनस दो है, माइनस एक है, जीरो है, एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है और छः है, ठीक है। तो इन सभी का समुच्चय हो जाएगा रोस्टर रूप। अब देखो कौन सा विकल्प सही है, ये हो जाएगा बच्चों मेरा विकल्प सी सही, ठीक है। तो विकल्प सी बच्चों इसका सही उत्तर होगा। हाँ काफी बच्चों का सही भी है, शिवम शर्मा ने भेजा है सर सही है। हाँ बेटा ये क्लास आज से स्टार्ट हुई है, आज से बेटा सत्यम ये क्लास स्टार्ट हुई है। गुड मनोज बेटा, गुड, बहुत अच्छे मनोज बेटा, इसी तरीके से पढ़ाई करते रहिए आप। आंचल बेटा आपका भी बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। बेटा क्विज ऐप पर आ रही है और आप लोग कमेंट्स में भी लिख सकते हो, यदि किसी बच्चे के मोबाइल में क्विज नहीं आ रही है तो कमेंट्स में भी लिख सकता है। ठीक है बेटा, ठीक है, सबके सी आंसर आए हैं, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है समुच्चयों के प्रकार, ठीक है। अब समुच्चयों के प्रकार में सबसे पहला प्रकार है रिक्त समुच्चय। रिक्त समुच्चय क्या होता है? तो जैसा कि बच्चों हमें नाम से पता लग रहा है रिक्त, रिक्त का मतलब होता है खाली। इसका मतलब एक ऐसा समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव ना हो उसे हम रिक्त समुच्चय कहते हैं, ठीक है। और इसको बच्चों व्यक्त किया जाता है फाई से, या फिर इस तरीके से, भाई समुच्चय बनाया बट उसके अंदर कोई भी अवयव नहीं है, ठीक है। इस तरीके से बच्चों उसको प्रदर्शित किया जाता है। इसके अलावा बच्चों एक प्रकार होता है आपका एकल समुच्चय। अब देखो यहां पर भी हमें नाम से पता लग रहा है एकल, एकल का मतलब केवल एक अवयव होगा, ठीक है। तो एक ऐसा समुच्चय जिसमें केवल एक अवयव हो उसे हम एकल समुच्चय कहते हैं, ठीक है बच्चों। इसके अलावा बच्चों आपने परिमित तथा अपरिमित समुच्चय के बारे में पढ़ा है।
अब परिमित समुच्चय क्या होता है? एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या निश्चित हो, अर्थात जिन्हें बच्चों हम गिन सकते हो उसे हम परिमित समुच्चय कहते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि वर्ष के सभी महीनों का संग्रह, तो ये एक समुच्चय तो है, साथ में इसमें कितने अवयव हैं? बारह अवयव हैं, तो हमने गिन लिए ना, तो ये बच्चों एक परिमित समुच्चय है, ठीक है। वहीं एक होता है बच्चों अपरिमित समुच्चय, जिसमें समुच्चय में अवयवों की संख्या असीमित हो, अर्थात जिन्हें गिना पाना संभव ना हो, उसे हम अपरिमित समुच्चय कहते हैं। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं सभी प्राकृत संख्याओं का समुच्चय, तो क्या आप प्राकृत संख्याओं को गिन सकते हो क्या? कितनी प्राकृत संख्या है? नहीं गिन सकते, तो ये क्या हो जाएगा? अपरिमित समुच्चय हो जाएगा, ठीक है। ठीक है बेटा। हाँ बेटा, रिक्त समुच्चय जो खाली हो, एकल समुच्चय जिसमें केवल एक अवयव हो, जिन्हें नहीं गिन सकते उन्हें हम कहते हैं अपरिमित समुच्चय, ठीक है। क्लियर यहां तक? अच्छा, इसके पश्चात होता है बच्चों समान समुच्चय। अब समान समुच्चय क्या होता है? देखो, जैसे आप लोग गणित में संख्याओं को समान बोलते थे ना, ऐसे समुच्चय में भी समान समुच्चय होते हैं। अब समानता आप किन्हीं दो वस्तुओं के बीच में करते हो, भाई समानता की तुलना आप किन्हीं दो वस्तुओं के बीच में करते हो, इसका मतलब यहां पर भी दो समुच्चय होंगे, ठीक है। अब दो समुच्चय समान समुच्चय कब कहलाएंगे? तो इसकी बच्चों दो शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि दोनों समुच्चय में उपस्थित अवयवों की संख्या बराबर होनी चाहिए, और दूसरी शर्त यह है कि दोनों समुच्चयों में उपस्थित अवयव भी बराबर होने चाहिए। मतलब ए समुच्चय में जो अवयव हैं वही अवयव बी समुच्चय में भी होने चाहिए, तभी बच्चों ए और बी समान समुच्चय होते हैं। तो ए और बी समान समुच्चय कहलाते हैं यदि ए का प्रत्येक अवयव बी का भी सदस्य हो और बी का प्रत्येक सदस्य ए का भी सदस्य हो, अर्थात दोनों समुच्चयों में तथ्यतः समान अवयव हो। तो बच्चों हम लोग समान समुच्चयों को लिखते हैं ए बराबर बी से, ठीक है। और यदि समान नहीं है तो उसे हम A not equal to B से लिखते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि ए बराबर है एक दो तीन चार, ठीक है, और बी बराबर मैं आपसे कहता हूं कि x अवयव हैं, जहां पर x क्या है, बिलोंग्स टू n, और x का मान लेस देन इक्वल टू फोर है, ठीक है। ये बच्चों मेरे पास कोई दो समुच्चय हैं। अब यदि आप b को रोस्टर रूप में लिखोगे तो यहां पर भी आपको एक दो तीन चार ही मिलेगा। तो देखो दोनों में अवयवों की संख्या भी बराबर है और अवयव भी बराबर है, तो ए बराबर हो जाएगा बी के। तो ये होते हैं बच्चों आपके समान समुच्चय, ठीक है। इसके पश्चात बच्चों हम हम लोग जानते हैं उप समुच्चय के बारे में, ठीक है। तो देखो बच्चों यहां पर एक शब्द आया उप।
उप शब्द को बच्चों आप लोग अपने दैनिक जीवन में कई जगह पर सुन चुके होंगे। जैसे आपने सुना होगा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, कप्तान, उप कप्तान, वाइस कैप्टन होता है ना क्रिकेट में, फुटबॉल में, इन सब में। तो वही चीज बच्चों ये है, समुच्चय का क्या है, ये उप है, ठीक है। अब उप लग जाने से क्या होता है, उप लग जाने से उसकी जिम्मेदारियां बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहां पर भी बच्चों जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। अब उपसमुच्चय बनता कैसे है, देखो समुच्चय के कुछ अवयवों को लेकर के यदि हम एक नया संग्रह बना दें तो उसे हम उपसमुच्चय कहते हैं। जैसे कि यदि हम राष्ट्रपति की कुछ, राष्ट्रपति के जो कुछ काम है उन कामों को लेकर के एक नया पद को वो काम सौंप दें तो वो नया पद उपराष्ट्रपति का हो जाता है। तो सेम ऐसे ही यदि हम समुच्चय के कुछ अवयवों को लेकर उन अवयवों को किसी दूसरे समुच्चय को दे दें तो जो नया समुच्चय बनेगा वो पहले समुच्चय का उपसमुच्चय होगा। क्या होगा बच्चों, उपसमुच्चय होगा, ठीक है। तो उपसमुच्चय क्या है, उपसमुच्चय होता है यदि समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी का भी अवयव हो तो समुच्चय ए को हम समुच्चय बी का उपसमुच्चय कहते हैं। जैसे कि मान लो मेरे पास समुच्चय ए में अवयव हैं एक, दो, तीन और चार, ठीक है। समुच्चय बी में मेरे पास अवयव हैं जीरो, एक, दो, तीन, चार और पांच, ठीक है। अब यदि बच्चों हम यहाँ ध्यान से देखें तो समुच्चय ए में जितने भी अवयव हैं वो समुच्चय बी में मौजूद हैं, तो इसका मतलब समुच्चय ए समुच्चय बी का उपसमुच्चय है, ठीक है। समुच्चय ए क्या है, समुच्चय बी का उपसमुच्चय, ठीक है। अब बच्चों किसी समुच्चय के कितने उपसमुच्चय बन सकते हैं इसकी बात करते हैं, ठीक है। तो किसी समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या, तो ये होती है बच्चों दो की घात एन के बराबर, जहां पर एन जो होता है वो समुच्चय में अवयवों की संख्या होती है, समुच्चय में अवयवों की संख्या होती है, ठीक है। अब मान लो बच्चों मेरे पास कोई समुच्चय है ए जिसके अंदर अवयव हैं एक और दो, मुझे इसके उपसमुच्चय बनाने हैं। तो उपसमुच्चय का मतलब, उपसमुच्चय का मतलब मुझे एक ऐसा संग्रह बनाना है जिसमें इस समुच्चय ए के अवयव हों, ठीक है। ए के अवयवों को, कुछ अवयवों को लेकर के एक नया संग्रह बनाना है।
अब मान लो मैंने एक समुच्चय बनाया बी जिसमें कुछ भी अवयव नहीं है, भाई ये भी तो इसका एक उपसमुच्चय हुआ कि मैंने कुछ भी नहीं लिया। देखो ऐसा सोचो कि आपके पास है बच्चों पांच जोड़ी कपड़े, अब आपको गर्मियों की छुट्टी में अपने मामा के घर जाना है, तो मामा के घर जा रहा है तो आप हो सकता है कि अपने बैग में कुछ भी कपड़े ना लेके जाओ। आप ये सोचो कि भाई मामा के घर जा रहे हैं, मामा ही हमें कपड़े दिला देंगे, तो ये भी एक संग्रह हुआ ना, तो ये बच्चों एक उपसमुच्चय हो गया, ठीक है। अब कोई कहेगा कि मैं केवल एक कपड़ा लेके जाऊंगा तो वो एक वाला ले गया, कोई कहेगा मैं तो दो वाला लेके जाऊंगा तो वो दो वाला ले गया, कोई कहेगा मैं तो दोनों के दोनों लेके जाऊंगा तो ये दोनों के दोनों लेके चला गया। तो इस तरीके से बच्चों ये मेरे पास यहाँ पर चार समुच्चय बन गए। अब इन चारों समुच्चय में जो अवयव हैं वो समुच्चय ए के अंदर पहले से ही मौजूद हैं, तो इसका मतलब ये चारों समुच्चय समुच्चय ए के उपसमुच्चय हुए, ठीक है। तो समुच्चय ए के कितने उपसमुच्चय बने? चार। देखो इस सूत्र के अंदर आप मान रखते एन बराबर दो तो भी आपको क्या मिल जाता? चार मिल जाता है, ठीक है। तो ये बच्चों इसके चार उपसमुच्चय हो जाएंगे। अब बच्चों यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, हाँ बेटा रोज क्लास इसी टाइम पर होगी, उम्मीद बेटा रोजाना क्लास इसी टाइम पर होगी सुबह दस बजे, ठीक है। हाँ तो बच्चों यहां पे देखो हमने देखा कि समुच्चय ए का उपसमुच्चय है रिक्त समुच्चय। तो बच्चों यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, उसको आप नोट डाउन करेंगे कि प्रत्येक समुच्चय का रिक्त समुच्चय एक उपसमुच्चय होता है, ठीक है। प्रत्येक समुच्चय का रिक्त समुच्चय एक उपसमुच्चय होता है। ओके बच्चों, इसके पश्चात आ जाते हैं बच्चों हम नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा घात समुच्चय। अब घात समुच्चय क्या होता है? तो समुच्चय ए के उपसमुच्चयों के संग्रह को हम ए का घात समुच्चय कहते हैं। इसे बच्चों हम पी ऑफ ए से निरूपित करते हैं। जैसे कि मान लो मेरे पास समुच्चय ए है जिसमें अवयव है मेरे पास एक और दो। अब इसके उपसमुच्चय क्या होंगे? एक तो होगा बच्चों इसका रिक्त समुच्चय, एक होगा केवल एक, एक होगा केवल दो, एक होगा एक होगा एक और दो, ये दोनों के दोनों, ठीक है। अब यदि बच्चों मैं इसका भी एक संग्रह बना दूं, एक समुच्चय बना दूं, तो इसे हम बोलते हैं घात समुच्चय। क्या बोलते हैं बच्चों इसे हम? घात समुच्चय बोलते हैं, ठीक है। समुच्चय ए के बनने वाले उपसमुच्चयों का भी संग्रह समुच्चय का घात समुच्चय कहलाता है, ठीक है। और यह आपको याद रखना है कि पी ऑफ ए का प्रत्येक अवयव एक समुच्चय होता है, मतलब समुच्चय ए के घात समुच्चय का प्रत्येक अवयव एक समुच्चय होता है। जैसे कि ये पी ऑफ ए है, अब यहां पे अवयव क्या है? देखो एक अवयव है फाइव, एक है एक, एक है दो। तो ये भी बच्चों अपने आप में क्या है, एक समुच्चय है, ठीक है। तो समुच्चय ए के घात समुच्चय का प्रत्येक अवयव भी एक समुच्चय होता है, ठीक है। उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बातें और हैं, उनको भी आप नोट डाउन करिए। देखो बच्चों, मैंने यहाँ पर आपको बताया कि समुच्चय, किसी समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या होती है दो की घात एन, जिसमें एक उपसमुच्चय होता है बच्चों रिक्त। अब यदि मैं बात करूं अरिक्त उपसमुच्चयों की, तो अरिक्त उपसमुच्चय कितने हो जाएंगे? अरिक्त उपसमुच्चय, तो अरिक्त उपसमुच्चयों की संख्या हो जाएगी दो की घात एन माइनस में एक के बराबर। कितनी हो जाएगी बच्चों? दो की घात एन माइनस में एक के बराबर। अब बच्चों आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा कि उपसमुच्चय होते हैं दो प्रकार के, एक अधि उपसमुच्चय होता है और एक होता है उचित उपसमुच्चय। अब ये क्या होते हैं इनके बारे में आपको बता, बता देता हूं। तो अधि उपसमुच्चय बच्चों किसी समुच्चय का वह उपसमुच्चय होता है जिसमें वो अवयव उपस्थित होते हैं जो कि उसी समुच्चय में उपस्थित होते हैं। जैसे कि यहां पर हमने देखा कि एक कॉमा दो ए समुच्चय का एक उपसमुच्चय है, तो इसे कहेंगे बच्चों हम अधि उपसमुच्चय, ठीक है। और एक होता है बच्चों उचित उपसमुच्चय। अब उचित उपसमुच्चय वे उपसमुच्चय होते हैं जो कि समुच्चय ए के बराबर नहीं होते हैं, ठीक है। तो वो सारे उपसमुच्चय जो समुच्चय ए के बराबर नहीं है उन्हें हम उचित उपसमुच्चय कहते हैं, ठीक है बच्चों, क्लियर। तो ये थे आपके उचित और अधि उपसमुच्चय, ओके। अब एक होता है बच्चों आपका सार्वत्रिक समुच्चय। देखो सार्वत्रिक नाम से पता लग रहा है सर्वत्र है जो, ठीक है, मतलब एक ऐसा समुच्चय जिसमें सारे अवयव उपस्थित हों उसे हम सार्वत्रिक समुच्चय कहते हैं, ठीक है। और सार्वत्रिक समुच्चय को बच्चों व्यक्त किया जाता है यू से। यू से बच्चों सार्वत्रिक समुच्चय को व्यक्त किया जाता है, ओके बच्चों। अब बच्चों हम लोग कुछ प्रश्न डिस्कस करते हैं। तो एक प्रश्न है निम्नलिखित समुच्चयों के सभी उपसमुच्चय लिखिए। तो देखो मैं सेकंड वाले को कर रहा हूं, बाकी सबको आपको खुद से करना है। ए कॉमा बी, इसके उपसमुच्चय लिखने हैं। तो देखो एक तो हो जाएगा रिक्त, एक हो जाएगा केवल ए, एक हो जाएगा केवल बी, एक हो जाएगा ए और बी। तो ये हो गए ए कॉमा बी इस वाले समुच्चय के उपसमुच्चय, ठीक है बच्चों। बाकी के आपको खुद से करने। देखो फाई का उपसमुच्चय खुद फाई होता है, ठीक है, ये हो जाएगा। ओके बच्चों, क्लियर? क्लियर यहां तक क्लियर? बहुत बढ़िया। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की थर्ड क्विज पर। तो आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन, तो ये रहा बच्चों क्वेश्चन। यदि किसी समुच्चय ए में एन अवयव हो तो इसके घात समुच्चय में अवयवों की संख्या कितनी होगी?
मतलब आपको बताने समुच्चय ए के कितने उपसमुच्चय बन सकते हैं। तो बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा, ए, बी, सी और डी में से कौन सा विकल्प बच्चों आपका सही होगा? बच्चों आपका समय होता है यहां पर समाप्त। अब देखते हैं इसका आंसर। देखो मैंने आपको बताया कि यदि किसी समुच्चय में n अवयव हो तो इसके दो की घात n उपसमुच्चय बन सकते हैं, और यही बच्चों आपके समुच्चय ए के घात समुच्चय में अवयवों की संख्या हो जाएगी। ठीक है, तो डी विकल्प बच्चों आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके बच्चों, क्लियर यहां तक? बहुत अच्छे। अब हम लोग चलते हैं बच्चों हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, जिसका नाम है वेन आरेख। अब वेन आरेख क्या होता है? तो जैसे बच्चों आप लोग किसी चीज को व्यक्त करने के लिए किसी चीज का उपयोग करते हो ना, जैसे आपको व्यक्त करना होता है क्रिकेट को, तो आप उसके लिए सी का उपयोग करते हो। सेम ऐसे बच्चों समुच्चयों को व्यक्त करने के लिए उपयोग किया जाता है वेन आरेख का। ठीक है, और वेन आरेख में बच्चों जो सार्वत्रिक समुच्चय होता है, सार्वत्रिक समुच्चय होता है उसको तो हम आयत द्वारा व्यक्त करते हैं, आयत से। और जो इसके उपसमुच्चय होते हैं तो उपसमुच्चय को या फिर अन्य समुच्चयों को, उपसमुच्चय या फिर समुच्चयों को, इनको बच्चों हम वृत्त द्वारा निरूपित करते हैं, वृत्तों से निरूपित करते हैं। ठीक है, जैसे कि मान लो मेरे पास यू है एक दो तीन चार पांच और समुच्चय ए है एक दो तीन, समुच्चय बी है दो कॉमा तीन। ठीक है, ये है। अब देखो कैसे निरूपित करेंगे इसको। पहले बनाएंगे हम सार्वत्रिक समुच्चय, तो ये हो गया हमारे पास आयत, फिर बनाया एक ए जिसमें एक दो तीन है, फिर बनाया एक बी, तो ये बी हो गया जिसमें दो और तीन है, यहाँ पर एक है, ये ए हो गया, यहाँ पर कहीं चार हो गया, यहाँ पर कहीं पांच हो गया, ये आपका यू हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से वेन आरेख द्वारा समुच्चयों को निरूपित किया जाता है। ओके बच्चों, अब इसके बाद बच्चों हम बात करते हैं समुच्चयों पर संक्रियाओं की। तो समुच्चयों पर बच्चों मुख्यतः चार संक्रियाएं होती हैं। पहली संक्रिया है समुच्चयों का सम्मिलन, दूसरा है समुच्चयों का सर्वनिष्ठ, तीसरा है समुच्चयों का अंतर और चौथा है समुच्चय का पूरक। ठीक है, अब समुच्चयों का सम्मिलन क्या होता है? सम्मिलन का मतलब होता है बच्चों जुड़ना। मतलब यदि हमारे पास में कोई दो समुच्चय हों ए और बी, तो हमें एक ऐसा समुच्चय बनाना है जिसके अंदर ए के भी अवयव हो और बी के भी अवयव हो। ठीक है, तो उसे हम ए और बी का सम्मिलन कहते हैं और इसे हम ए यूनियन बी से व्यक्त करते हैं। ठीक है, इसी प्रकार सर्वनिष्ठ, सर्वनिष्ठ का मतलब होता है उभयनिष्ठ। देखो इसी के कोष्टक में लिख लो आप उभयनिष्ठ, अर्थात यदि हमारे पास कोई दो समुच्चय हों ए और बी और हमें इनका सर्वनिष्ठ निकालना हो तो हमें बच्चों एक ऐसा समुच्चय बनाना है जिसके अंदर समुच्चय ए के अवयव हो और समुच्चय बी के अवयव हो, ठीक है। तो यहां पर इन दोनों के उभयनिष्ठ अवयवों का संग्रह बनेगा और इसको बच्चों व्यक्त किया जाता है इस तरीके से ए इंटरसेक्शन बी से, ठीक है। अब तीसरा है समुच्चयों का अंतर। तो जैसे बच्चों आप संख्याओं का अंतर निकालते थे ना, ऐसे बच्चों हम समुच्चयों का अंतर निकालते हैं। फर्क क्या है कि मान लो मुझे ए में से बी को घटाना है, यानी ए में से बी का अंतर निकालना है, तो ये बच्चों एक ऐसा समुच्चय बनेगा जिसके अंदर ए के अवयव तो होंगे परंतु बी के अवयव नहीं होंगे, ठीक है। तो एक ऐसा समुच्चय जिसमें ए के अवयव हों परंतु बी के अवयव ना हो, उसे हम ए माइनस बी यानी कि समुच्चय ए का समुच्चय बी से अंतर कहते हैं, ठीक है। तो ये थे बच्चों समुच्चय के तीन संक्रियाएं। अब इसके बाद है समुच्चयों का पूरक। उससे पहले हम लोग सम्मिलन की संक्रिया के कुछ गुणधर्म देख लेते हैं। तो ये बच्चों ये हैं समुच्चयों के सम्मिलन के कुछ गुणधर्म, ठीक है। ए यूनियन बी बराबर बी यूनियन ए, इसका मतलब समुच्चयों का सम्मिलन क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, साहचर्य नियम का भी पालन करता है। ए यूनियन फाई बराबर होता है ए के, ए यूनियन ए बराबर होता है ए के। और यदि हम किसी समुच्चय का सार्वत्रिक समुच्चय के साथ में सम्मिलन करें तो हमें सार्वत्रिक समुच्चय मिलेगा, ठीक है। इसके पश्चात बच्चों ये है आपके सर्वनिष्ठ के कुछ गुणधर्म, इनको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद जानते हैं हम समुच्चय का पूरक, ठीक है। अब समुच्चय का पूरक क्या होता है, तो मान लो बच्चों मेरे पास कोई समुच्चय ए है और एक कोई सार्वत्रिक समुच्चय यू है। अब समुच्चय ए के पूरक समुच्चय को हम ए डैश या फिर मैं ए के ऊपर टी लिख करके व्यक्त करते हैं और ये बराबर होता है you minus ए। इसका मतलब एक ऐसा समुच्चय जिसमें ए के अवयव ना हो उसे हम ए का पूरक समुच्चय कहते हैं, ठीक है। अब बच्चों पूरक समुच्चयों के भी कुछ गुणधर्म होते हैं, तो ये बच्चों उनके कुछ गुणधर्म है, ठीक है, जिसमें पहला नियम और दूसरा नियम ये वेरी इंपॉर्टेंट है, तीसरे और चौथे वाले नियम भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है बच्चों। अब बच्चों हम चलते हैं आज की फोर्थ क्विज पर। तो आपके सामने आ रही है आज की फोर्थ क्विज, इसका आंसर बताइए। यहाँ पर आपको ए समुच्चय दिया है, बी समुच्चय दिया है, सी समुच्चय दिया गया है। आपको ए इंटरसेक्शन बी बताना है, मतलब आपको ए समुच्चय और बी समुच्चय के उभयनिष्ठ अवयवों का समुच्चय बनाना है। तो बताइए बच्चों ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा।
बच्चों आपका समय होता है यहाँ पर समाप्त। अब देखो ए इंटरसेक्शन बी निकालना था, मतलब हमें ए और बी के उभयनिष्ठ अवयवों का समुच्चय बनाना था। तो देखो दो यहाँ पर नहीं आ रहा, तीन यहाँ पर भी है, तीन यहाँ पर भी है, तो एक तो हो गया तीन, छह यहाँ पर भी है, छह यहाँ पर भी, एक हो गया छह, तो तीन कॉमा छह ये क्या हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा। मतलब बच्चों बी विकल्प हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, तो आज की क्लास को बच्चों मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूं। आज की क्लास में मैंने इलेवेंथ के समुच्चय का पूरा रिवीजन किया। हो सकता है आप लोगों को आज की क्लास में मेरी स्पीड थोड़ा ज़्यादा लगी हो। ये स्पीड ज़्यादा बच्चों इसलिए थी क्योंकि आज हमने क्लास इलेवेंथ का रिवीजन किया था, जिसे आप लोग क्लास इलेवेंथ में पढ़ के आ चुके हो और कुछ बच्चों ने ट्वेल्थ में भी पढ़ लिया था। ठीक है, इसलिए मैंने थोड़ा स्पीड थोड़ा ज़्यादा रखा था। बट नेक्स्ट क्लास से जब इस क्लास का टॉपिक स्टार्ट होगा, यानी class 12th का टॉपिक स्टार्ट होगा, तो मेरी स्पीड बिल्कुल नॉर्मल रहेगी। ठीक है बच्चों, अब ये बच्चों आपका आज का होमवर्क है, सभी बच्चे नोट डाउन करेंगे आज के होमवर्क को। ये बच्चों आपका होमवर्क है, आपको आज का होमवर्क कंप्लीट करके लाना है। ठीक है बच्चों, आज के इस क्लास में हम संबंध और फलन का दूसरे नंबर का लेक्चर देखने वाले हैं, जिसमें बच्चों हम सबसे पहले तो बात करेंगे समुच्चयों के कार्तीय गुणनफल के बारे में। उसके पश्चात मैं आपको संबंध के बारे में बताऊंगा कि संबंध क्या होता है। फिर मैं आपको संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर के बारे में बताऊंगा और उसके बाद फिर बच्चों हम संबंधों के प्रकार जानेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये टॉपिक है जो कि हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। तो जल्दी से सही बच्चे थम्स अप करेंगे, जल्दी से जल्दी। जिन बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है उनको जल्दी से इस लिंक को भेज दीजिए सो that वो भी ज्वाइन कर सकें। नीतीश कुमार गुड इवनिंग बेटा, गुड मॉर्निंग बेटा। मुकेश गुड मॉर्निंग, खुशी बेटा good morning, Pritam good morning, Manoj Kumar good morning, मैं अच्छा हूं बेटा, आप कैसे हो? पीयूष सोलंकी, अनुज सैनी, अभिलाषा, नीरज कुमार, आंचल सिंह, तो काफ़ी बच्चों ने हमें ज्वाइन कर लिया है। तो चलिए बच्चों अब आरंभ करते हैं आपकी आज की क्लास को। हाँ बच्चों, जैसा कि मैंने आपको पिछली क्लासेस में बताया है कि Doubtnut पर class 12th के हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए एक नया कोर्स आरंभ किया गया है। कल से, सोमवार से बच्चों एक नया कोर्स आरंभ हुआ है जिसमें मैं आपको डेली गणित पढ़ाया करूंगा। बच्चों ये आपकी डेली रूटीन की क्लास होंगी, ऐसा नहीं है कि एक दिन क्लास होगी दूसरे दिन क्लास नहीं होगी। देखो कल भी क्लास हुई थी, आज भी क्लास हो रही है। डेली बच्चों आपकी इसी टाइम पर गणित की क्लास होगी और मैं ही इस क्लास को लिया करूंगा, ठीक है। तो जिन बच्चों को अभी तक नहीं पता है इसके बारे में, उनको जरूर से जरूर बताइए इस बारे में कि दीपक सर वापस आ गए हैं आपको पढ़ाने के लिए, ठीक है। अब इस अध्याय के अंतर्गत आपको कौन-कौन से टॉपिक देखने हैं उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो बच्चों आपको समुच्चय का रिवीजन करना है, जो कि आप ग्यारहवीं क्लास में पढ़ के आए हो, ठीक है, जिसे बच्चों मैंने आपको पिछले क्लास में करवाया था। इसके पश्चात आपको संबंध के बारे में जानना है। अब संबंध में सबसे पहले आपको समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल देखना है, उसके बाद संबंध के बारे में जानना है, फिर आपको संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर के बारे में जानना है, और फिर लास्ट में बच्चों आपको संबंधों के प्रकार जानने हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक बच्चों आपको संबंध के अंतर्गत पढ़ने हैं। इसके पश्चात बच्चों आपको फलन के बारे में पढ़ना है। अब फलन में सबसे पहले तो आप समझोगे कि फलन होता क्या है, उसके पश्चात फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखोगे। उसके बाद बच्चों हम बात करेंगे फलनों के प्रकारों के बारे में, फिर हम फलनों का संयोजन देखेंगे, फिर बच्चों हम प्रतिलोम फलन के बारे में बात करेंगे। ओके, इसके बाद बच्चों एक लास्ट टॉपिक और रहेगा आपका, जिसका नाम है द्विआधारी संक्रियाएं, इसको देखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपका ये अध्याय चलने वाला है। अब आज की क्लास में बच्चों सबसे पहले तो मैं आपको समुच्चयों के कार्तीय गुणनफल के बारे में बताऊंगा। उसके पश्चात बच्चों मैं आपको संबंध के बारे में बताऊंगा कि संबंध क्या होता है। उसके पश्चात मैं संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर के बारे में बताऊंगा, और फिर बच्चों मैं आपको संबंधों के प्रकार के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारी आज की क्लास चलने वाली है। तो देखा जाए तो वैसे भी ये टॉपिक ग्यारहवीं क्लास में ही दे रखे हैं, बट मैं इनको बारहवीं क्लास में करवा रहा हूं क्योंकि ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यदि आपको ये टॉपिक अच्छे से नहीं आते होंगे तो फिर आप बारहवीं में आगे बढ़िया प्रदर्शन नहीं कर पाओगे, आगे के टॉपिक आपको समझ में नहीं आएंगे, ठीक है। तो इन टॉपिकों को बच्चों ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, ठीक है। जो आपको आंसर आते हों उन्हें कमेंट सेक्शन में मुझके, मुझे लिख के बताइएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा ये देखकर, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब स्टार्ट करते हैं आपकी आज की क्लास को, ठीक है।
तो सबसे पहले समझते हैं क्रमित युग्म को कि क्रमित युग्म होते क्या है। ठीक है बच्चों, तो देखो यहाँ पर एक शब्द आया युग्म। युग्म का मतलब क्या होता है? युग्म का मतलब होता है बच्चों जोड़ा। जैसे आप लोग जूते पहनते हो, चप्पल पहनते हो तो उसका जोड़ा होता है ना, तो ऐसे ही ये भी क्या है, जोड़ा है। ठीक है, अब जोड़े कितनी वस्तुएं बनाती हैं? दो वस्तुएं बनाती हैं, मतलब यहां पर कोई दो चीजें होंगी, दो वस्तुएं होंगी। ठीक है, दो नंबर होंगे, दो संख्याएं होंगी, कुछ इस तरीके से होंगी। ठीक है, अच्छा, अब क्रमित का मतलब क्या है? क्रमित का मतलब है क्रम का महत्व है। क्रमित का मतलब क्या है बच्चों? क्रम का महत्व है। ठीक है, तो क्रमित का मतलब है क्रम का महत्व है। ठीक है, तो इसका मतलब यहां पर मेरे पास में दो ऐसे संख्याओं का जोड़ा होगा जिनमें क्रम का महत्व होगा। ठीक है, और इनको बच्चों लिखा जाता है इस प्रकार से, जैसे कि मान लो मेरे पास ए और बी दो संख्याएं हैं। ठीक है, तो पहले हम बनाएंगे छोटा कोष्टक, फिर लिखेंगे ए कॉमा बी। ठीक है, इस प्रकार से लिखेंगे। तो ये है बच्चों एक क्रमित युग्म। ये क्या है? क्रमित युग्म है। याद करो आपने दसवीं क्लास तक निर्देशांक तल में बिंदुओं को निरूपित किया था, राइट बच्चों। जैसे कि मैं आपसे कहूं कि एक कॉमा दो कोई बिंदु है, ठीक है, तो यहां पर देखो एक की जगह पर ए की जगह पर एक है, बी की जगह पर दो है, तो ये क्या है? एक क्रमित युग्म है। ठीक है, तो वहां पर आप लोग इसको निर्देशांक बोलते थे, यहां पर हम इसको क्रमित युग्म बोलते हैं। ठीक है, अब मान लो ये आपकी एक्स अक्ष है, ये आपकी वाई अक्ष है। अब एक कॉमा दो देखो कहां पर होगा, ये मान लो एक है, ये दो है, ये एक है, ये दो है। ठीक है, तो एक कॉमा दो होगा बच्चों आपका यहां कहीं पर। ठीक है, अब देखो मैंने यहां पर एक बात बोली कि क्रम का महत्व है, क्रम का महत्व है, इसका मतलब ये कि A comma B, B comma A के बराबर नहीं हो सकता, A comma B, B comma A के बराबर नहीं हो सकता। आप चाहो तो इसको यहां पे भी समझ सकते हो। देखो एक कॉमा दो का उल्टा दो कॉमा एक होगा, क्या दो कॉमा एक, एक कॉमा दो सेम बिंदु है? नहीं, अलग अलग बिंदु है। दो कॉमा एक बच्चों आपका ये वाला बिंदु है। ठीक है, तो दोनों अलग अलग बिंदु है ना, तो इसका मतलब ये दोनों अलग अलग क्रमित युग्म में समान क्रमित युग्म नहीं है। ठीक है, तो यदि आपसे कोई पूछे कि क्या क्रमित युग्म में क्रम का महत्व होता है, तो आप बोलोगे जी हाँ, क्रम का महत्व होता है। ठीक है, यहां पर क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं होता है। ओके बच्चों, ए कॉमा बी बराबर नहीं होता है बी कॉमा ए के। ओके, अच्छा, अब यहां पर एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात है। मान लो मैं आपसे कहूं कि कोई दो क्रमित युग्म है, एक तो है ए कॉमा बी और एक है बच्चों आपका सी कॉमा डी। ये कोई दो क्रमित युग्म है और ये बराबर है, ठीक है। तो ये कब बराबर होंगे? ये बच्चों बराबर होंगे जब ए बराबर होगा सी के और बी बराबर होगा डी के, ठीक है। तो इसे कहते हैं हम क्रमित युग्मों की समानता, ठीक है। दो क्रमित युग्म बच्चों तब बराबर होते हैं जब क्रमित युग्म का पहला घटक, देखो ये क्या है, क्रमित युग्म का पहला अवयव है, ये क्रमित युग्म का दूसरा अवयव है। तो दो क्रमित युग्म तब बराबर होते हैं जब क्रमित युग्म का पहला अवयव दूसरे क्रमित युग्म के पहले अवयव के बराबर हो और क्रमित युग्म का दूसरा अवयव दूसरे क्रमित युग्म के दूसरे अवयव के बराबर हो, तभी बच्चों ये दोनों क्रमित युग्म बराबर होंगे, ठीक है। क्लियर बच्चों? यानी कि मान लो मैं आपसे कहूं कि x कॉमा वाई बराबर है दो कॉमा तीन के, तो इसका मतलब क्या होगा, x बराबर है दो के और y बराबर है तीन के, ठीक है। तो ये मतलब हो जाएगा बच्चों इस चीज का। तो समझ में आ गया सही बच्चों को? जी हाँ, मनोज कुमार ने बिल्कुल सही आंसर दिया, आंचल ने भी बिल्कुल सही आंसर दिया, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया, सत्यम ने बिल्कुल सही आंसर बताया x बराबर दो। बहुत सही बच्चों, बहुत सही, इसी तरीके से लगे रहिए, ठीक है। अब देखो, अब हम बच्चों एक प्रश्न करते हैं। तो प्रश्न है, यदि x प्लस एक कॉमा वाई माइनस दो बराबर तीन कॉमा एक हो तो आपको x और y के मान ज्ञात करने हैं कि x और y के क्या मान होंगे, ठीक है। तो यहां पर बच्चों अब हम तुलना करेंगे, ठीक है। देखो यहां पर पहले क्रमित युग्म का पहला अवयव क्या है, x प्लस एक, x प्लस एक, ये बराबर होगा दूसरे क्रमित युग्म के पहले अवयव के अर्थात तीन के। तो x प्लस एक बराबर हो गया तीन, y माइनस दो बराबर हो गया एक के, ठीक है। तो जल्दी से बच्चों मुझे बताइए x और y के मान क्या होंगे। सत्यम ने बताया है x बराबर दो, अनुज सैनी ने x बराबर दो बताया, मनोज कुमार ने x बराबर दो y बराबर तीन बताया है। सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही है, सभी बच्चों के आंसर बिल्कुल सही है। देखो यहां से x बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा तीन माइनस एक अर्थात दो, और y बराबर हो जाएगा एक प्लस दो बराबर तीन। तो x का मान क्या आ गया दो और y का मान आ जाएगा बच्चों हमारे पास तीन। तो काफी बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर बताया था, काजल कुमारी ने सही आंसर बताया, आनंद यादव ने सही बताया, खुशी गुप्ता का सही आंसर था, सूरज यादव ने गलत आंसर बताया। X बराबर बेटा दो होगा, y बराबर तीन। सूरज कुमार कैलकुलेशन थोड़ा सही किया करो।
शिवम शर्मा का बिल्कुल सही है, प्रतिमा गुप्ता का बिल्कुल सही है, एक्स बराबर दो। ठीक है, सभी का आ गया आंसर। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। अब चलते हैं बच्चों हम अगले टॉपिक पर, जिसका नाम है समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल। तो बच्चों आप लोगों ने दसवीं क्लास तक संख्याओं का गुणनफल तो किया होगा, फिर आपको ग्यारहवीं क्लास में आपके टीचर ने समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल करके बताया होगा। ठीक है, अब क्या होता है बच्चों समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल, उसको समझिए। तो मान लीजिए मेरे पास कोई दो अरिक्त समुच्चय हैं, मान लो एक समुच्चय ए है, एक समुच्चय बी है। मुझे इन दोनों समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल करना है, तो उसको व्यक्त करते हैं बच्चों हम ए क्रॉस बी से। कैसे व्यक्त करते हैं? ए क्रॉस बी से व्यक्त करते हैं। ठीक है, और होता क्या है बच्चों, ए क्रॉस बी उन सभी क्रमित युग्मों का समुच्चय होता है जिनका प्रथम अवयव समुच्चय ए से और द्वितीय अवयव समुच्चय बी से लिया जाता है। ठीक है, तो यदि आप समुच्चय ए से समुच्चय बी में कार्तीय गुणनफल की परिभाषा लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो। लिखो बच्चों सभी मेरे साथ, समुच्चय ए से समुच्चय ए से समुच्चय बी में कार्तीय गुणनफल उन सभी क्रमित युग्मों का समुच्चय होता है जिनका प्रथम अवयव समुच्चय ए से तथा द्वितीय अवयव द्वितीय अवयव समुच्चय बी से लिया जाता है। ठीक है, तो ये बच्चों समुच्चय ए से समुच्चय बी में कार्तीय गुणनफल की परिभाषा हो जाएगी। ठीक है, अब इसको बच्चों में एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। ठीक है, उदाहरण की सहायता से मैं आपको समझाता हूं कि समुच्चयों के कार्तीय गुणनफल का मतलब क्या है। तो मान लो बच्चों मेरे पास समुच्चय ए है जिसके अंतर्गत मेरे पास कुछ व्यक्तियों के नाम है। मान लो एक है राम, ठीक है, एक है सीता, अच्छा व्यक्तियों के नाम लिखने हैं ना यहाँ पे, तो व्यक्तियों के नाम लिखते हैं, सीता हटा देते हैं, राम, कृष्ण, ठीक है, उसके अलावा मैं ले लेता हूं चलो रहीम, ठीक है, और एक मैंने ले लिया मान लो राम, कृष्ण, रहीम, गोपाल। ये बच्चों मैंने चार व्यक्ति ले लिए, ठीक है। अब मान लो ये कोई ए किसी परिवार का समुच्चय है, ठीक है, जिसमें चार पुत्र हैं। मान लो ए कोई गुप्ता आज है, गुप्ता परिवार आपने सुना है ना, तो गुप्ता परिवार में चार लड़के हैं जिनके नाम है राम, कृष्ण, रहीम और गोपाल। अब गुप्ता परिवार ने शर्मा परिवार के साथ में अपने रिश्ते मजबूत करने की सोची। अब शर्मा परिवार में है चार लड़कियां, शर्मा, ठीक है, चार लड़कियां हैं, उनके नाम क्या है? एक का नाम मान लो सीता है, एक का नाम राधा है, एक का नाम गीता है, एक का नाम मान लो लक्ष्मी है, ठीक है। ये चार लड़कियां हैं। अब देखो, अब इन दोनों परिवारों ने सोचा कि क्यों ना हम आपस में एक संबंध स्थापित कर लें। तो प्रस्ताव हुआ कि क्यों ना हम आपस में अपने बेटों की शादी आपकी बेटियों से करा दें, ऐसा प्रस्ताव हुआ। तो अब बच्चों आप खुद सोचिए कि कितने प्रकार से यह संभव हो सकता है। देखो यहां पर राम की शादी इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। बच्चों राम की शादी जो है इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। यहां पे मैं आपको करके बताता हूं, ठीक है। राम है, अब राम की शादी हो सकता है सीता के साथ हो, हो सकता है राम की शादी राधा के साथ हो, हो सकता है राम की शादी गीता के साथ हो, हो सकता है राम की शादी लक्ष्मी के साथ हो, तो किसी के साथ भी हो सकती है। सेम ऐसे ही बच्चों कृष्ण की शादी भी इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। कृष्ण की शादी भी इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। सेम फंडा रहेगा रहीम पर, सेम फंडा रहेगा गोपाल पर। तो कुल ऐसे कितने केस बन सकते हैं, वही होता है आपका ए से बी में कार्तीय गुणनफल। तो यदि हम ए से बी में कार्तीय गुणनफल लिखेंगे तो देखो वो क्या हो जाएगा। देखो Ram, Ram for R, Krishna for K, Rahim for R H लिख देता हूं, चलो गोपाल फॉर जी, ठीक है, Sita for S, Radha for R, Geeta for G और लक्ष्मी फॉर एल, ठीक है। अब देखो राम की शादी सीता के साथ भी हो सकती है, राम की शादी राधा के साथ भी हो सकती है, राम की शादी गीता के साथ भी हो सकती है, राम की शादी लक्ष्मी के साथ भी हो सकती है। तो ऐसे जोड़े बन सकते हैं। उसके अलावा कृष्ण की शादी भी इनमें से किसी के साथ भी हो सकती है। के कॉमा एस भी हो सकता है, के कॉमा आर भी हो सकता है, के कॉमा जे भी हो सकता है और के कॉमा एल भी हो सकता है। इसी प्रकार रहीम की शादी भी इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। तो आर एच रहीम की शादी सीता के साथ भी हो सकती है, रहीम की शादी राधा के साथ भी हो सकती है, रहीम की शादी गीता के साथ भी हो सकती है और रहीम की शादी लक्ष्मी के साथ भी हो सकती है। इसी प्रकार गोपाल की शादी भी इन चारों में से किसी के साथ भी हो सकती है। तो गोपाल की शादी सीता के साथ भी हो सकती है, गोपाल की शादी राधा के साथ भी हो सकती है, गोपाल की शादी गीता के साथ भी हो सकती है और गोपाल की शादी लक्ष्मी के साथ भी हो सकती है। तो कुल बच्चों मेरे पास इतने जोड़े बन सकते हैं, ठीक है। तो यही होता है बच्चों ए से बी में कार्तीय गुणनफल। यहाँ पर आप देख रहे हो कि ए से बी में कार्तीय गुणनफल में जो क्रमित युग्म आए हैं उनका प्रथम अवयव ए समुच्चय का है और द्वितीय अवयव बी समुच्चय का है, ठीक है बच्चों। तो यही होता है समुच्चय ए से बी में कार्तीय गुणनफल। तो समझ में आया सही बच्चों को ये वाली चीज समझ में आ गई? समझ में आ गई? बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे, ठीक है। हाँ, तो अब बच्चों आगे हम लोग एक क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन के माध्यम से अब हम समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, यदि P A comma B comma C है, क्यू आर है, तो हमें P cross Q और Q cross P ज्ञात करने हैं, ठीक है। और ये बताना कि ये कार्तीय गुणन के समान है। तो पहले हम P cross Q निकालते हैं। अब देखो समुच्चय P में कौन कौन से अवयव हैं, A है, B है और C है। समुच्चय Q में कौन सा अवयव है, केवल R, ठीक है। अब देखो ए हो सकता है A का कनेक्शन R के साथ बने, A का कनेक्शन B का कनेक्शन R के साथ बने, C का कनेक्शन R के साथ बने, तो तीन बच्चों ये मेरे पास क्रमित युग्म आ सकते हैं, ठीक है। अब चूंकि हमें P cross Q ज्ञात करना है तो पहला अवयव होगा P समुच्चय का, दूसरा होगा Q समुच्चय का। तो ये हो जाएगा A comma R comma B comma R comma C comma R, ठीक है। तो ये हो जाएगा P cross Q। अच्छा बच्चों, यदि मुझे Q cross P निकालना हो तो इसका मतलब है पहला अवयव Q के लेना है, दूसरा अवयव P का लेना है। तो ये हो जाएगा R comma A comma R comma B comma R comma C, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास Q cross P। अब ये तो हमने ज्ञात कर लिया, अब हमें ये बताना कि क्या ये दोनों कार्तीय गुणन बराबर हैं। तो देखो बच्चों, क्या P cross Q और Q cross P बराबर हैं क्या? नहीं है ये बराबर। तो P cross Q बराबर नहीं है Q cross P के। क्यों? क्योंकि इसके क्रमित युग्म अलग हैं, इसके क्रमित युग्म अलग हैं, इसलिए बच्चों ये बराबर नहीं है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि समुच्चयों के कार्तीय गुणनफल में A cross B B cross A के बराबर नहीं होता है। ठीक है, क्लियर ये बात? क्लियर बच्चों? क्लियर? बहुत अच्छे। अब बच्चों यहां पर कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, वो महत्वपूर्ण बिंदु आपको याद रखने हैं। देखो यहां पर एक चीज आपने देखी कि देखो P में कितने अवयव हैं? तीन अवयव। Q में कितने अवयव हैं? एक अवयव। तो P cross Q में कितने क्रमित युग्म बने? देखो एक दो तीन क्रमित युग्म बने। क्या मैं इनको ऐसे लिख सकता हूं, एन ऑफ P गुणा एन ऑफ Q? बिल्कुल लिख सकता हूं। ठीक है, तो इसका मतलब यदि बच्चों एन ऑफ ए में मेरे पास x अवयव हो, एन ऑफ बी में मेरे पास y अवयव हो, मतलब समुच्चय ए में x अवयव, समुच्चय बी में y अवयव हो, तो n of A cross B क्या हो जाएगा? ए से बी में कार्तीय गुणन में कितने क्रमित युग्म होंगे? x गुणा y। ठीक है बच्चों, तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण नियम, गुणधर्म नियम है, इसको आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। तो पहला महत्वपूर्ण बिंदु तो देखो यह है कि A cross B B cross A के बराबर नहीं होता है। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट बिंदु यह है कि यदि एन ऑफ ए, ए समुच्चय में अवयवों की संख्या P हो, बी समुच्चय में अवयवों की संख्या Q हो, तो A cross B में क्रमित युग्मों की संख्या हो जाएगी पी क्यू। ठीक है बच्चों, और तीसरा महत्वपूर्ण गुणधर्म है, अब मान लो मैं आपसे कहूं कि A cross B B cross A के बराबर है, तो ये बच्चों तभी हो सकता है जब ए और बी समान समुच्चय हो। जब ए और बी समान समुच्चय हो तभी ए से बी में कार्तीय गुणन बी से ए में कार्तीय गुणन के बराबर होगा, अन्यथा बराबर नहीं होगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, ए से बी में कार्तीय गुणन बी से ए में कार्तीय गुणन के तभी बराबर होगा जब समुच्चय ए और समुच्चय बी बराबर होंगे। ठीक है, क्लियर ये बात? बहुत अच्छे। अब बच्चों समय हो गया है आज की पहली क्विज का, तो सभी बच्चे तैयार हो जाएंगे पहली क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है पहले क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बच्चों ये है, यदि समुच्चय ए में m अवयव हों, समुच्चय बी में n अवयव हों, तो ए क्रॉस बी में अवयवों की संख्या कितनी होगी? बताइए बच्चों मुझे, ए क्रॉस बी में कितने अवयव होंगे? पहला विकल्प है आपके पास दो की घात एम एन, दूसरा विकल्प है दो की घात एम माइनस एन, तीसरा विकल्प है एम एन, चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं।
बच्चों आपका समय यहाँ पर होता है समाप्त। अब देखो मैंने आपको बताया कि यदि समुच्चय ए में पी अवयव हो, समुच्चय बी में क्यू अवयव हो, तो ए से बी में कार्तीय गुणन में अवयवों की संख्या होती है पी क्यू। सेम ऐसे ही बच्चों यदि समुच्चय ए में एम अवयव हैं, समुच्चय बी में एन अवयव हैं, तो ए क्रॉस बी में अवयवों की संख्या हो जाएगी एम एन, एम गुणा एन। तो सी विकल्प बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो कितने बच्चों के आंसर सही थे? काफी बच्चों के आंसर सही थे। मनोज कुमार, शुभम गुप्ता, आंचल, नीरज कुमार, नीतीश कुमार, देवेंद्र कुमार, गौहर खान, काफी बच्चों के आंसर सही थे। पिचहत्तर प्रतिशत बच्चों ने आंसर बिल्कुल सही बताया था। बाकी पच्चीस प्रतिशत ने कहां पे गलती करी? देखो भाई जल्दी से देखो। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। शिवम शर्मा का आंसर बिल्कुल सही था, बहुत बढ़िया। अब बच्चों हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, संबंध। अब यहां से बच्चों आरंभ होता है आपका class 12th। अभी तक आपने क्लास इलेवेंथ ही पढ़ी थी, ठीक है। class 12th अब आरंभ होती है संबंध। अब संबंध क्या होता है इसको हम लोग समझते हैं। तो जैसे बच्चों आपने दैनिक जीवन में संबंध सुने हैं ना, जैसे माता का पुत्र के साथ संबंध है, पुत्र का पिता के साथ संबंध है, भाई का बहन के साथ संबंध है, चाचा का भतीजे के साथ संबंध है, ऐसे ही बच्चों गणित में भी संबंध होते हैं। अब संबंध गणित में किस प्रकार के होते हैं वो आप लोग समझिएगा, ठीक है। तो मान लो बच्चों मेरे पास कोई समुच्चय ए है जिसमें हमारे पास भारत के कुछ राज्य हैं। मान लो एक तो है मेरे पास राजस्थान, ठीक है, एक है बच्चों मेरे पास यूपी उत्तर प्रदेश, ठीक है, एक मेरे पास है बिहार, ठीक है बच्चों, एक मेरे पास है हरियाणा और एक है मेरे पास एमपी मध्य प्रदेश, ठीक है। ये मेरे पास भारत के पांच राज्य हैं। अब भी बच्चों मेरे पास एक समुच्चय है जिसके अंतर्गत भारत के कुछ शहरों के नाम हैं, जिनमें पहले नंबर पर मैंने लिखा है जयपुर को, एक मैंने लिख दिया उदयपुर को, ठीक है, एक बच्चों मैंने लिखा है लखनऊ को, एक मैंने लिखा है कानपुर को, एक मैंने लिखा है पटना को, एक मैंने लिखा है बच्चों चंडीगढ़ को, ठीक है, एक मैंने लिखा है भोपाल को, और चलो एक और लिख देता हूं इंदौर। ठीक है, तो ये बच्चों कुछ मैंने शहरों के नाम लिखे हैं जो कि बी में स्थित है। चलो एक आध दो और लिख देता हूं मैं आपके लिए, एक दो और लिख देता हूं। इंदौर लिख दिया, एक शहर का नाम और डाल देता हूं, वो मान लो मैंने डाल दिया हम्म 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 शिमला डाल दिया, चलो ठीक है, शिमला। ओके बच्चों, तो ये मैंने भारत के कुछ शहरों के नाम लिखे हैं। ठीक है, अब देखो यदि मुझे समुच्चय ए से समुच्चय बी में कार्तीय गुणनफल निकालना हो तो वो क्या होगा, ए क्रॉस बी बराबर हो जाएगा मेरे पास, देखो राजस्थान, अब राजस्थान का कनेक्शन इनमें से किसी के साथ भी हो सकता है। ठीक है, तो देखो राजस्थान का, राजस्थान को मैं आर से व्यक्त कर रहा हूं। देखो इसको मैं आर से करूंगा, इसको मैं यू से करूंगा, इसको मैं बी से करूंगा, इसको मैं एस से करूंगा, इसको मैं एम से करूंगा। ऐसे यहां पर इसको जे से, इसको उदयपुर तो यू से, लखनऊ तो एल से, कानपुर तो के से, पटना तो पी से, चंडीगढ़ तो सी से, भोपाल तो बी से, और कोई नहीं आया ना बी से, ठीक है, शिमला तो एस से, इंदौर तो ई से। ठीक है, इस तरीके से बच्चों मैंने आई से, इंदौर को हम आई से व्यक्त करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों मैंने इनको व्यक्त कर दिए। अब देखो राजस्थान का कनेक्शन इनमें से किसी के साथ भी हो सकता है, तो आर का कनेक्शन जे के साथ भी हो सकता है, आर का कनेक्शन you के साथ भी हो सकता है, आर का कनेक्शन एल के साथ भी हो सकता है, आर का कनेक्शन के के साथ भी हो सकता है, आर का कनेक्शन पी के साथ हो सकता है, आर का कनेक्शन सी के साथ हो सकता है, आर का कनेक्शन बी के साथ हो सकता है, आर का कनेक्शन एस के साथ हो सकता है, आर का कनेक्शन आई के साथ हो सकता है। ठीक है, सेम ऐसे ही बच्चों यही चीज चलेगी यू के ऊपर, तो यू का जे के साथ, यू का यू के साथ, यू का एल के साथ, यू का के के साथ, यू का पी के साथ, यू का सी के साथ, यू का बी के साथ, यू का एस के साथ और यू का आई के साथ हो सकता है। सेम यही चीज चलेगी बच्चों आपकी बिहार पर, तो बी का जे के साथ, बी का यू के साथ, बी का एल के साथ, बी का के के साथ, बी का पी के साथ, बी का सी के साथ, बी का बी के साथ, बी का एस के साथ और बी का आई के साथ हो सकता है। ठीक है, सेम बच्चों चलेगी आपकी एच पर, तो एच का जे के साथ, एच का यू के साथ, एच का एल के साथ, एच का के के साथ, एच का बी के पी के साथ, एच का सी के साथ, एच का बी के साथ, एच का एस के साथ और एच का आई के साथ हो सकता है। ठीक है, इसी प्रकार एम का देखो, एम का जे के साथ भी हो सकता है, एम का यू के साथ भी हो सकता है, एम का एल के साथ भी हो सकता है, एम का के के साथ भी हो सकता है, एम का पी के साथ भी हो सकता है, एम का सी के साथ भी हो सकता है, एम का बी के साथ भी हो सकता है, एम का एस के साथ भी हो सकता है और एम का आई के साथ भी हो सकता है। ठीक है, तो ये बच्चों हमारे पास ए से बी में कार्तीय गुणनफल आ जाएगा। देखो कितने अवयव होने चाहिए थे, पाँच गुणा दो चार दो छः सात और दो, नौ पड़म पैंतालीस होने चाहिए थे। गिनो आप लोग इनको, पैंतालीस ही हैं। ठीक है, ये पैंतालीस ही मेरे पास क्रमित युग्म है। ठीक है बच्चों, तो ये मेरे पास आ गया ए क्रॉस बी। अब देखो संबंध आर क्या होता है। देखो संबंध आर में क्या होगा बच्चों, संबंध आर में समुच्चय ए के अवयव समुच्चय बी के अवयव से किसी एक नियम द्वारा जुड़े होंगे, किसी एक रिश्ते द्वारा जुड़े होंगे। जैसे आप अपनी माता जी से किसी रिश्ते से जुड़े हुए हो ना, आप अपनी बहन से या बड़े भाई से या किसी और रिलेटिव से किसी रिश्ते के द्वारा जुड़े हुए हो। सेम ऐसे ही बच्चों यहाँ पर समुच्चय ए और समुच्चय बी किसी रिश्ते द्वारा जुड़े होते हैं। जैसे कि मान लो मैं एक रिश्ता कहता हूं, रिश्ता मतलब आर, ठीक है, Relation. अब मान लो मैं एक Relation कहता हूं, Relation क्या है? Relation बच्चों ये है कि ए समुच्चय के अंदर तो क्या है हमारे पास राज्य है, और बी समुच्चय के अंदर कोई हमारे पास में देश की सिटी है, ठीक है, शहर है। अब मैं आपसे कहता हूं कि बी में, बी के अंदर उन सभी सिटियों या शहरों का कनेक्शन करो जो कि समुच्चय ए की राजधानी है। इसका मतलब मैं बच्चों एक संबंध आर इस प्रकार से स्थापित कर रहा हूं जिसमें ए कॉमा बी के क्रमित युग्म है, जहां पर ए समुच्चय ए का अवयव है, बी समुच्चय बी का अवयव है और बी जो है वो ए की राजधानी है।
ठीक है, कैपिटल है। ठीक है बच्चों, ये मैंने एक संबंध स्थापित कर दिया समुच्चय ए और समुच्चय बी के अंतर्गत कि भाई समुच्चय बी में जो शहर हैं वो समुच्चय ए की राजधानी है। ये मैंने एक संबंध स्थापित कर दिया। ठीक है, अब यदि बच्चों हम यहां पर देखें तो ये संबंध हो जाएगा हमारे पास। देखो क्या, देखो बच्चों राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर, जयपुर है। तो एक आर का कनेक्शन आ जाएगा जे के साथ, तो एक क्रमित युग्म तो आ गया आर कॉमा जे। देखो पहला अवयव मुझे समुच्चय ए का लेना है, दूसरा अवयव समुच्चय बी का लेना है, तो एक हो गया आर कॉमा जे। दूसरा देखो क्या हो जाएगा, इसी प्रकार राजस्थान की क्या कोई और राजधानी है? नहीं है। यूपी की राजधानी लखनऊ है, क्या और कोई है? नहीं है। तो यू का हो जाएगा एल के साथ में कनेक्शन। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार अगला है बिहार। अब बिहार की होती है पटना, तो बी का हो जाएगा पी के साथ। ठीक है, इसी प्रकार अगला देखो क्या है, अगला है हरियाणा। अब हरियाणा की राजधानी क्या होती है? चंडीगढ़, तो एच का हो जाएगा सी के साथ। ठीक है, अब इसी प्रकार अगला है एमपी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की राजधानी होती है भोपाल, तो एम का हो जाएगा बी के साथ में कनेक्शन। कुछ रह गया क्या? कुछ नहीं रहा। ठीक है, तो ये बच्चों मेरे पास में एक संबंध आ गया, एक कनेक्शन आ गया समुच्चय ए और समुच्चय बी के अवयवों के बीच में। और वो कनेक्शन क्या है, वो रिश्ता बच्चों ये है कि बी ए की राजधानी है। तो इसी को बच्चों हम गणित में संबंध कहते हैं। ठीक है, अब देखो एक संबंध तो ये हुआ, मान लो मैं और दूसरे कनेक्शन से इनको जोड़ता, मान लो बच्चों मैं ये कहता कि मेरे पास एक ऐसा संबंध है जिसमें ए कॉमा बी के रूप में क्रमित युग्म है, जहां ए समुच्चय ए का अवयव है, बी समुच्चय बी का अवयव है। अब यहां पर बी ए का एक शहर है। ठीक है, मतलब बी के अंदर जो शहर दिए हुए हैं वो राज्य किस राज्य के हैं ये आपको बताना है। ठीक है, तो देखो राजस्थान के कौन कौन से शहर हैं, एक तो जयपुर है, एक उदयपुर है। तो राजस्थान का किससे कनेक्शन हो जाएगा? राजस्थान का कनेक्शन हो जाएगा एक तो जयपुर के साथ और एक हो जाएगा उदयपुर के साथ। क्या किसी और के साथ हो सकता है क्या? देखो किसी और के साथ हो सकता है? नहीं हो सकता, और कोई राजस्थान के अंदर नहीं आते। ऐसे यूपी के अंदर लखनऊ भी आता है, कानपुर भी आता है, तो यूपी का एल और के के साथ हो जाएगा, तो यू का एल के साथ भी होगा और यू का के के साथ भी हो जाएगा। सेम ऐसे ही बच्चों आगे हम बात करें बिहार की, तो बिहार का यहां पर केवल एक ही शहर है, वो है पटना, तो बी का हो जाएगा पी के साथ में संबंध।
ठीक है। इसी प्रकार हरियाणा के कौन कौन से शहर हैं? अब हरियाणा का देखो केवल चंडीगढ़ है और कोई शहर नहीं है, ठीक है। वैसे बच्चों यदि हम देखें तो चंडीगढ़ ना तो हरियाणा में गिना जाता है ना ही पंजाब में गिना जाता है, वो एक केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा यदि हम एमपी की बात करें, अब देखो आप चाहो तो हरियाणा को चंडीगढ़ में लिख सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं लिख देता हूं, हरियाणा को चंडीगढ़ में लिख दिया, ठीक है, ओके। अब बच्चों बात करें एमपी की, तो मध्य प्रदेश का भोपाल भी है और इंदौर भी है, तो बी भी है बच्चों और आई भी है, भोपाल भी है और इंदौर भी है। तो ये मेरे पास में एक संबंध are to बन गया जिसमें बी ए का एक शहर है, ठीक है। तो इन्हीं को बच्चों गणित में हम संबंध कहते हैं। अर्थात संबंध क्या होता है? संबंध आर बच्चों एक इस प्रकार के क्रमित युग्मों का समुच्चय होता है जिसमें मान लो ए समुच्चय ए का लिया जा रहा है, बी अवयव समुच्चय बी का लिया जा रहा है और समुच्चय ए का अवयव समुच्चय बी के अवयव से किसी संबंध द्वारा जुड़ा हो, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हम किसी संबंध को निरूपित करते हैं, ठीक है। ये होता है बच्चों गणित में संबंध। ओके, समझ में आया सही बच्चों को संबंध क्या होता है? संबंध समझ में आ गया बच्चों आपको? कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइए जल्दी से। देखो वेरी इंपॉर्टेंट चीज है ये, यदि आपको संबंध समझ में नहीं आया होगा तो आगे आपको दिक्कत होगी। संबंध समझ में आ गया सही बच्चों को? बेटा मेरे ट्वेल्थ में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आए थे, क्लियर है? बहुत अच्छे। अब बच्चों हम लोग संबंध को कार्तीय गुणनफल के उपसमुच्चय के रूप में देखते हैं, ठीक है। तो देखो यहां पर आपने ए क्रॉस बी निकाला और यहां पर आपने संबंध निकाला, ठीक है। देखो बच्चों संबंध आर वन में जो भी क्रमित युग्म है क्या वो ए क्रॉस बी में है? बिल्कुल है। देखो आर कॉमा जे है, you comma L है, बी कॉमा पी है, उसके अलावा और कौन से थे? H comma C M comma B. तो देखो एच कॉमा सी भी है, एम कॉमा बी भी है। तो समुच्चय तो आर वन जो संबंध में जितने भी क्रमित युग्म थे वो ए क्रॉस बी में मौजूद हैं। इसका मतलब बच्चों ए से बी में संबंध ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है। तो आर जो होता है ना वो उपसमुच्चय होता है ए क्रॉस बी का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि संबंध क्या होता है? ए से बी में कार्तीय गुणन का एक उपसमुच्चय होता है, ठीक है। तो यदि आप संबंध की यहाँ से परिभाषा देखने चाहोगे तो संबंध की परिभाषा हो जाएगी समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध आर ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है, जिसमें समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी का, समुच्चय ए का अवयव समुच्चय बी के अवयवों से जुड़ा होता है, जिसमें समुच्चय ए का अवयव समुच्चय बी के अवयव से जुड़ा होता है, ऐसा बच्चों वो संबंध होता है, ठीक है। बेटा मेरे जेई में उस टाइम पर जब मैंने जेई दिया था तो मेरे मैथ में 120 में से 85 मार्क्स आए थे। 2000 बच्चों मेरी ऑल इंडिया रैंक थी। क्या करोगे ये सब जानकर, आप लेकर आओ तो मजा आएगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई ये वाली चीज। अब बच्चों हम बात करते हैं कुल संबंधों की संख्या की, ठीक है। तो देखो अभी मैंने आपको बताया कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध ए क्रॉस बी के उपसमुच्चयों की संख्या होती है, ठीक है। अब मान लो मेरे पास समुच्चय ए में एम अवयव हैं और समुच्चय बी में एन अवयव हैं, ठीक है। तो ए क्रॉस बी में कितने अवयव होंगे, कितने क्रमित युग्म होंगे बच्चों, एम गुणा एन होंगे। अब मैं कह रहा हूं कि ए से बी में संबंध ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है। अब बच्चों मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि यदि किसी समुच्चय में पी अवयव हो तो उसके कितने उपसमुच्चय बनते हैं, दो की घात पी। तो यदि ए क्रॉस बी में एम एन अवयव हैं तो उसके कितने उपसमुच्चय बनेंगे, दो की घात एम एन। यही होती है बच्चों आपकी समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंधों की संख्या। तो समुच्चय ए से बी में संबंधों की संख्या जो होगी वो बराबर हो जाएगी दो की घात एम एन के, ठीक है बच्चों। अब इसको एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो मान लो ये मेरे पास एक उदाहरण है, मान लीजिए समुच्चय ए में तीन अवयव हैं, समुच्चय बी में दो अवयव हैं, तो ए से बी में हमें संबंधों की संख्या ज्ञात करनी है। तो बच्चे मुझे आंसर बताइए सभी जल्दी से जल्दी क्या होंगे। देखो एन ऑफ ए में कितने हो गए, तीन, एन ऑफ बी में हमारे पास दो अवयव हो गए, तो ए क्रॉस बी में कितने क्रमित युग्म, कितने क्रमित युग्म होंगे, ए क्रॉस बी में हो जाएंगे तीन गुणा दो बराबर छः। तो संबंधों की संख्या कितनी हो जाएगी, संबंधों की संख्या बराबर हो जाएगी दो की घात एन गुणा ए क्रॉस बी, अर्थात दो की घात छह के बराबर। तो ये हो जाएगा मेरे पास दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ। कितने संबंध हो जाएंगे बच्चों? चौसठ संबंध हो जाएंगे। तो जैसा कि मुझे आंसर दिख रहे हैं बच्चों के, जतिन, मनोज कुमार, लखनी, सबके आंसर बिल्कुल सही हैं। ठीक है, संबंधों की संख्या बच्चों क्या हो जाएगी? चौसठ हो जाएगी। ठीक है, अब बच्चों यहां पर एक चीज देखिए, मैंने आपको कुल संबंधों की संख्या बताई। ठीक है, अब यहां पर बच्चों मैंने आपको बताया कि कार्तीय गुणनफल का उपसमुच्चय होता है संबंध आर. अब कार्तीय गुणनफल में क्या कोई रिक्त संबंध आएगा? देखो हमने पिछली क्लास में जाना था कि किसी समुच्चय का रिक्त समुच्चय भी एक उपसमुच्चय होता है, तो इसका मतलब रिक्त समुच्चय भी एक संबंध होगा। रिक्त समुच्चय भी क्या होगा बच्चों? एक संबंध होगा। ठीक है बच्चों, रिक्त समुच्चय भी एक संबंध होगा। बेटा मैं ट्वेल्थ क्लास के वीआईपी कोर्स में जल्दी ही आऊंगा, अभी साहिद सर पढ़ा रहे हैं, जब साहिद सर अपना पोर्शन कंप्लीट कर देंगे तो उसके पश्चात मैं वहां पर आऊंगा। ठीक है, आऊंगा बेटा, मैं वहां पर भी आऊंगा, आप घबराओ मत। ठीक है, तो समझ में आ गया सही बच्चों को ये वाला क्वेश्चन? प्रत्येक बच्चे को ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया? हाँ या ना में मुझे बताइए बच्चों जल्दी से। मजा आ गया, बहुत अच्छे। अब बच्चों टाइम हो गया आपकी सेकंड क्विज का, तो सेकंड क्विज के लिए अब आप तैयार हो जाइए। जल्दी से बच्चों मुझे आंसर बताइएगा सेकंड क्विज का। तो क्वेश्चन है आपको, माना कि एन अवयव वाला कोई अरिक्त समुच्चय एक्स है, तो एक्स पर कितने संबंध बनेंगे? ठीक है, आप मुझे ये बताइए। अब यहां पर देखो एक्स से एक्स में एक कार्तीय गुणन है, ठीक है, तो कितने संबंध बनेंगे ये मुझे बताइए। पहला विकल्प है दो की घात एन स्क्वायर, दूसरा विकल्प है दो की घात एन, तीसरा विकल्प है दो की घात दो एन, चौथा विकल्प है एन स्क्वायर। बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा? बच्चों आपका समय होता है यहां पर समाप्त। अब देखते हैं इनके आंसर। तो एन अवयव वाला एक्स समुच्चय एक्स है, ठीक है। अब देखो एक्स में कितने अवयव हैं? एन। तो एक्स क्रॉस एक्स में, एक्स क्रॉस एक्स में कितने क्रमित युग्म होंगे? एन गुणा एन, मतलब कि एन स्क्वायर होंगे। अब इसके कितने संबंध बन सकते हैं? तो दो की घात एन स्क्वायर। तो कौन सा विकल्प बच्चों सही हो जाएगा? ए विकल्प। ठीक है, ये था बच्चों आपकी आज की क्विज का आंसर।
ठीक है, क्लियर, बहुत अच्छे। अब बच्चों हम लोग अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला टॉपिक है संबंधों का निरूपण। अब बच्चों संबंधों को हम तीन प्रकार से निरूपित करते हैं। एक तो है रोस्टर रूप, एक है समुच्चय निर्माण रूप और एक है बच्चों आपका तीर आरेख। ठीक है, इन तीन तरीकों से बच्चों हम संबंध को निरूपित करते हैं। जैसे कि मान लो मेरे पास समुच्चय ए है जिसके अंदर अवयव है मेरे पास एक दो तीन चार पाँच छह, ये ठीक है। अब मेरे पास समुच्चय ए से ए में एक संबंध आर इस प्रकार से है, ठीक है, कि जो मेरे पास इस प्रकार से संबंध लगा लो कि जिसमें ए कॉमा बी के रूप में क्रमित युग्म है, ए और बी दोनों ए समुच्चय के अवयव हैं, ठीक है, और ए बराबर किसके है, बी स्क्वायर के, ठीक है। ये मेरे पास एक संबंध है, ठीक है बच्चों। तो देखो ये मैंने एक संबंध लिखा। अब ये बच्चों कौन सा रूप है, किस रूप में मैंने इसको लिखा, तो यहां पर देखो मैंने संबंध को एक परिभाषा के रूप में लिखा है। संबंध को मैंने किस रूप में लिखा है, परिभाषा के रूप में लिखा है। और परिभाषा के रूप में किस रूप में लिखा जाता है, समुच्चय निर्माण रूप में। तो ये तो हो जाएगा इसका समुच्चय निर्माण रूप, समुच्चय निर्माण रूप। अब मैं इसको रोस्टर रूप में लिखता हूं। तो रोस्टर रूप में क्या करते हैं हम, समुच्चय के अवयवों को कॉमा से अलग अलग करते हैं। तो यहां पर देखो ए बराबर बी स्क्वायर है। अब यदि मैंने बी का मान एक लिया तो ए का मान एक आ जाएगा, तो एक तो हो गया एक कॉमा एक। बी का मान मैंने दो लिया तो ए का मान चार आ जाएगा, तो ये हो जाएगा चार कॉमा दो। बी का मान मैं तीन लूंगा, ए का मान नौ आएगा जो कि यहां पर नहीं है, तो और कोई भी अवयव नहीं होगा। तो ये मेरे पास बन गया बच्चों आर, ठीक है। तो ये संबंध आर है। अब ये कौन सा रूप हो गया, ये हो गया आपका रोस्टर रूप, ठीक है। अब तीर आरेख रूप क्या है, तो देखो बच्चों ये हमारे पास समुच्चय ए है, ये भी हमारे पास समुच्चय ए है, ठीक है। इसमें है एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें भी है एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखो एक किससे जुड़ा हुआ, एक से। तो इस तरीके से बच्चों हम एक तीर बनाते हैं। जैसे आपने महाभारत रामायण में देखा होगा ना कि अर्जुन कर्ण पर तीर छोड़ता था, भगवान राम रावण पर तीर छोड़ते थे, ऐसे ही ए समुच्चय के अवयव ने ए समुच्चय के अवयवों पर एक तीर छोड़ दिया, ठीक है। तो एक से एक में हो गया संबंध, एक है चार का दो में, तो चार से दो की तरफ एक तीर छोड़ दिया। तो ये हो गया बच्चों आपका तीर आरेख द्वारा निरूपण, ठीक है। क्या हो गया बच्चों, ये आपका तीर आरेख द्वारा निरूपण हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से संबंधों का निरूपण किया जाता है, ओके। रोस्टर रूप से भी, समुच्चय निर्माण रूप से भी और तीर आरेख द्वारा भी, ठीक है। अब बच्चों अगला टॉपिक है हमारा संबंध का प्रांत। प्रांत क्या होता है, ठीक है। तो संबंध का प्रांत होता है आर बच्चों देखो आपको क्या होता है, आर होता है आपका ए कॉमा बी, जहां पर ए होता है आपका ए समुच्चय का अवयव, बी होता है आपका बी समुच्चय का अवयव। मान लो ए से बी में हमें संबंध आर है, ठीक है, तो इस आर का प्रांत होगा क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय। आर का प्रांत क्या होगा? क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय। ये हमारे पास क्या हो जाएगा? आर का प्रांत हो जाएगा। जैसे अभी हमने पिछले प्रश्न में देखा कि आर हमारे पास क्या था, एक कॉमा एक कॉमा चार कॉमा दो था ना, तो यहां पर प्रथम अवयव क्या है, एक और चार क्रमित युग्मों के, तो आर का प्रांत हो जाएगा इनका समुच्चय, अर्थात एक कॉमा चार। ये हो गया बच्चों इसका प्रांत, ठीक है। तो आर संबंध का प्रांत क्या होता है? क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय, ठीक है, बिल्कुल सही लिखा। समुच्चय कैसे हो, जो समुच्चय बी से संबंधित हो संबंध का प्रांत कहलाता है, ठीक है। अब बात करते हैं संबंध के परिसर के बारे में। तो परिसर क्या होता है? क्रमित युग्मों के द्वितीय अवयवों का समुच्चय। क्रमित युग्मों के द्वितीय घटकों का समुच्चय संबंध का परिसर कहलाता है, ठीक है। तो परिसर क्या होता है? परिसर होता है क्रमित युग्मों के, क्रमित युग्मों के द्वितीय घटकों का समुच्चय। जैसे बच्चों हमने एक आर अभी देखा था, आर बराबर एक कॉमा एक कॉमा चार कॉमा दो, तो यहां पर द्वितीय घटक क्या थे क्रमित युग्मों के, एक और दो, तो इनका जो समुच्चय बनेगा वो हमारा क्या होगा, वो बच्चों हमारा परिसर होगा, ठीक है, वो हमारा परिसर होगा। तो आर का परिसर हो जाएगा एक कॉमा दो, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हम संबंध का प्रांत और परिसर निकालते हैं। अब इसके बाद बच्चों संबंध का सहप्रांत, तो जो आपका समुच्चय बी था, समुच्चय बी जो है बच्चों वो संबंध का सहप्रांत होता है, ठीक है, ये होता है सहप्रांत। तथा इसके अलावा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि संबंध का जो परिसर होता है वो सहप्रांत का उपसमुच्चय होता है, ठीक है। संबंध का परिसर सहप्रांत का उपसमुच्चय होता है, ठीक है बच्चों। तो ये टॉपिक थे जो कि हमने आज की क्लास में डिस्कस किए। अब बच्चों ये क्वेश्चन है, इसको आप होमवर्क के तौर पर लिखिए। आपको इसमें संबंध को रोस्टर रूप में लिखना है और इसके प्रांत और परिसर ज्ञात करने हैं, ठीक है बच्चों। रोस्टर रूप में लिखना है और इसको प्रांत और परिसर आपको ज्ञात करने। चलो इसको मैं ही करा देता हूं, चलो क्या आप करोगे, ठीक है। तो देखो हमारे पास आर क्या बनेगा, रोस्टर रूप में लिखना है मतलब अवयवों को कॉमा से अलग अलग करना है। अब यहां पर x क्या है, चार से कम एक प्राकृत संख्या। अब चार से कम प्राकृत संख्या कौन कौन सी होगी, एक, दो और तीन, ठीक है। तो x के मान मुझे पता लग गए। अब जब मैंने x बराबर एक रखा, y का मान मिल जाएगा छः, तो ये हो गया एक कॉमा छः, अगला हो गया दो कॉमा सात, अगला हो गया तीन कॉमा आठ। तो ये मेरे पास बच्चों संबंध आर आ गया, इसका रोस्टर रूप। अब इसके प्रांत की बात करूं तो प्रथम अवयवों का समुच्चय अर्थात एक दो तीन, परिसर की बात करूं तो द्वितीय घटकों का समुच्चय अर्थात छह सात आठ। तो ये इसके प्रांत और परिसर हो गए, ठीक है। तो ये थे बच्चों आपके आज के क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन आप होमवर्क में लिखिए, ये क्वेश्चन बच्चों आपका होमवर्क का है, इसको आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। खुद से सॉल्व करिएगा बच्चों इस क्वेश्चन को। अब बच्चों बात करते हैं हम संबंधों के प्रकारों के बारे में। तो हमारे पास बच्चों संबंधों के ये प्रकार होते हैं। पहला होता है रिक्त संबंध, दूसरा होता है सार्वत्रिक संबंध, तीसरा होता है तत्समक संबंध, चौथा होता है स्वतुल्य संबंध, पांचवा होता है सम्मित संबंध, छठा होता है संक्रामक संबंध और सातवां होता है बच्चों तुल्यता संबंध। इन सातों संबंधों के बारे में हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब समय हो गया बच्चों आपकी आज की तीसरी क्विज का, तो तैयार हो जाइए तीसरी क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन। तो ये रहा बच्चों आपका क्वेश्चन। यदि ए में तीन अवयव हों, बी में दो अवयव हों, तो ए से बी में कितने भिन्न भिन्न संबंध परिभाषित हो सकते हैं? तो पहला विकल्प है छः, दूसरा विकल्प है बत्तीस, तीसरा विकल्प है चौंसठ, चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा? बच्चों आपका समय यहाँ पे समाप्त हो गया। अब देखो ए में कितने अवयव हैं? तीन, बी में दो, तो ए से बी में संबंध में कितने अवयव हो जाएंगे, कितने संबंध होंगे? दो की घात छह अर्थात चौसठ। कौन सा विकल्प सही हो गया? सी विकल्प, ठीक है। तो ये थे बच्चों आपकी आज की क्विज के आंसर। अब आज की क्लास में हमने समुच्चयों का कार्तीय गुणन देखा, संबंध देखा, संबंध का प्रांत, सहप्रांत, परिसर निकालना सीखा और संबंधों के प्रकार देखे, ठीक है। अब आज से बच्चों आपका एक्चुअल class 12th का अध्याय आरंभ होगा और हमारा पहला टॉपिक होगा संबंधों के प्रकार। आज बच्चों हम संबंधों के भिन्न भिन्न प्रकारों के बारे में डिटेल में जानेंगे, ठीक है बच्चों। तो अनुज सैनी, हेलो अनुज बेटा, हेलो ऋषभ बेटा, हेलो मनोज बेटा, hello Anoop, hello Neeraj, hello Shashi, hello Satyam, मैं अच्छा हूं बेटा, हेलो प्रियांशु, हेलो तनु, हेलो खुशी बेटा, hello Prem Pratap, hello Pawan, hello Jatin, hello Amin. तो काफी बच्चों ने मुझे ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। तो देखो इस अध्याय में सबसे पहले हमने जाना था समुच्चय के बारे में, जिसमें बच्चों मैंने आपको समुच्चय को कैसे निरूपित किया जाता है इसके बारे में बताया, उपसमुच्चय क्या होता है इसके बारे में बताया, घात समुच्चय क्या होता है इसके बारे में बताया, समुच्चयों के ऊपर संख्या करके बताई, जैसे समुच्चयों का यूनियन कैसे निकालते हैं, सम्मिलन, सर्वनिष्ठ कैसे निकालते हैं, इंटरसेक्शन, अंतर कैसे निकालते हैं, उसके अलावा किसी समुच्चय का पूरक कैसे ज्ञात किया जाता है। तो ये बात बच्चों मैंने आपको यहाँ पे बताई थी। इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में जाना पिछली क्लास में, जिसमें संबंध क्या होता है, संबंधों का, समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल कैसे निकालते हैं, संबंध क्या है, संबंध का प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर क्या होता है, तथा संबंधों के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। अब संबंधों के प्रकारों के बारे में बच्चों हम आज की क्लास में जानेंगे। इसके बाद अगली क्लास से बच्चों हम आरंभ करेंगे फलन को, जिसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि फलन क्या होता है। उसके पश्चात हम फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखेंगे। उसके बाद फिर हम फलनों के प्रकार देखेंगे, फिर हम फलनों का संयोजन देखेंगे, एंड then उसके बाद हम प्रतिलोम फलन के बारे में बात करेंगे। इसके बाद बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा द्विआधारी संक्रियाएं, जो कि बहुत आसान टॉपिक है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपका ये अध्याय चलने वाला है। अब आज की क्लास में बच्चों हम संबंधों के प्रकार पढ़ने वाले हैं, ठीक है, कि कौन-कौन से संबंधों के प्रकार होते हैं, ठीक है। तो सभी बच्चे रेडी हैं आज की क्लास के लिए? रेडी हैं सभी बच्चे? तो चलिए बच्चों आरंभ करते हैं अब आपकी आज की क्लास को। सबसे पहले बच्चों हम पिछली क्लास का थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। तो पिछली क्लास में बच्चों मैंने आपको संबंध के बारे में बताया था। अब क्या होता है बच्चों संबंध? देखो समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध आर ए क्रॉस बी का, अर्थात ए से बी में कार्तीय गुणनफल का एक उपसमुच्चय होता है। ये बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, ठीक है। क्या होता है संबंध? संबंध समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध आर ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है, ठीक है। यानी कि आर जो होता है वो उपसमुच्चय होता है ए क्रॉस बी का, ठीक है। अब इसके अलावा बच्चों मैंने आपको संबंधों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र भी बताया था। क्या होता है संबंधों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र? देखो यदि एन ऑफ ए बराबर पी हो, एन ऑफ बी बराबर क्यू हो, मतलब ए समुच्चय में अवयवों की संख्या पी हो, बी समुच्चय में अवयवों की संख्या क्यू हो, तो आर संबंधों की संख्या हो जाएगी ए से बी में, ए से बी में संबंधों की संख्या, संबंधों की संख्या कितनी होगी बच्चों मुझे बताइए। पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था ए से बी में संबंधों की संख्या कितनी होगी, ये होगी बच्चों आपकी दो की घात पी क्यू के बराबर, ठीक है। किसके बराबर होगी? दो की घात पी क्यू के बराबर होगी, ठीक है। क्लियर बच्चों? तो ये होता है आपका संबंध और संबंध की परिभाषा। अब बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में कुछ बताया भी था कि क्या होता है संबंध, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको कुछ उदाहरण भी करवाए थे, करवाए थे ना बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में कुछ उदाहरण, तो वही संबंध है, ठीक है। अब बच्चों हम लोग आरंभ करते हैं आपकी आज की पहली क्विज को। देखता हूं आपको पिछली क्लास का कितना याद है, ठीक है। तो सभी बच्चे तैयार हो जाएंगे पहले क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है पहले क्विज का पहला प्रश्न, जो कि इस प्रकार है। यदि आर हमारा दो कौमा दो, तीन कौमा तीन, चार कौमा तीन, दो कौमा चार है तो इसका प्रांत क्या होगा? प्रांत बताइए। देखो मैंने आपको बताया था संबंध आर का प्रांत जो क्रमित युग्म होते हैं आर में, उनके प्रथम घटकों का समुच्चय होता है। बी आंसर बता रहे हैं बच्चे, बी आंसर बता रहे हैं बच्चों। आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं बच्चों इसका आंसर क्या होगा। देखो बच्चों मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि संबंध का प्रांत संबंध में उपस्थित क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय होता है। तो यहां पर देखो प्रथम घटक क्या क्या है, एक तो दो है, एक है तीन, एक है चार। तो दो तीन चार ये क्या हो जाएगा, संबंध आर का प्रांत हो जाएगा। तो इसका मतलब बी विकल्प बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर? क्लियर बच्चों, सभी को समझ में आया? काफी बच्चों का सही आंसर था, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। इसी तरीके से मन लगा करके पढ़ाई करते रहिए, आपका बोर्ड एग्जाम अच्छा जाएगा, ठीक है।
नहीं बेटा, बी ऑप्शन मैच कर रहा है। आप कहाँ सो रहे हो बेटा? बी ऑप्शन मैच कर रहा है। हाँ बेटा बी सही है, ठीक है। हाँ भाई, तो बच्चों अब हम चलते हैं आज की सेकंड क्विज पर। देखो आज मैं लगातार दो क्विज आपके लिए लेकर आया हूं, ठीक है। तो तैयार हो जाइए सेकंड क्विज के लिए। बच्चे कह रहे सर दो को क्यों छोड़ दिए? बेटा दो ले तो लिया। अरे मैंने आपको बताया था बेटा समुच्चय में, समुच्चय में अवयव भिन्न भिन्न होते हैं, हम लोग दो को दो बार नहीं लिख सकते। ये क्या है? संग्रह है। समुच्चय क्या होता है बच्चों? संग्रह होता है। और संग्रह में हम लोग एक वस्तु को एक बार ही तो लेते हैं, दो बार कैसे ले लोगे एक वस्तु को, ठीक है। तो इसलिए दो केवल एक बार ही आएगा, दो बार नहीं आएगा। ओके बच्चों, ओके। अब हम लोग चलते हैं बच्चों सेकंड क्विज पर। तो सेकंड क्विज के लिए तैयार हैं सही बच्चे? तो आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन बच्चों ये रहा आपका। क्या है क्वेश्चन? पूर्णांकों में संबंध आर इस प्रकार परिभाषित है कि एक्स आर वाई, यहां पर मतलब है कि एक्स वाई का वर्ग है। तो बताओ निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सत्य है। चार विकल्प हैं बच्चों आपके पास। पहला विकल्प है चार आर दो, मतलब x बराबर चार वाई बराबर दो हो। दूसरा विकल्प है x बराबर माइनस दो वाई बराबर चार हो। तीसरा विकल्प है x बराबर तीन वाई बराबर नौ हो। चौथा विकल्प है x बराबर नौ वाई बराबर चार हो। तो बताइए कौन सा विकल्प सही है? बच्चों आपका समय होता है यहाँ पर समाप्त। अब देखते हैं इनके आंसर। तो देखो यहाँ पर कहा गया है कि एक्स आर वाई, देखो इसका मतलब है कि एक्स का वाई के साथ संबंध है। और परिभाषा क्या है इसकी? परिभाषा ये है कि एक्स जो है वो वाई का वर्ग है, ठीक है। अब पहले वाले विकल्प के लिए देखते हैं। तो पहले वाले विकल्प के लिए x बराबर है तीन, y बराबर है दो, सॉरी x बराबर चार है, x बराबर चार है, y बराबर दो है। अब मुझे ये बताइए बच्चों कि क्या चार दो का वर्ग है? बिल्कुल है, दो का वर्ग चार ही तो होता है, तो इसका मतलब ए विकल्प हमारा सही है। अच्छा बी विकल्प को चेक करके देखते हैं। यहां पर x का मान माइनस दो है, y का मान चार है। बच्चों मुझे बताओ चार का वर्ग कितना होता है? सोलह। क्या माइनस दो होता है? नहीं होता, तो ये नहीं होगा, ठीक है। ऐसे यहां पर आ जाओ, x बराबर तीन है, y बराबर नौ है। नौ का वर्ग कितना होता है? इक्यासी। तीन होता है क्या? नहीं होता, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है।
यहां पर आ जाओ, यहां पर x बराबर नौ है, y बराबर चार है, चार का वर्ग कितना होता है सोलह, नौ तो नहीं होता, तो ये भी नहीं होगा। तो कौन सा विकल्प बच्चों सही हो जाएगा? ए विकल्प। हाँ, मनोज कुमार ने बिल्कुल सही आंसर दिया, नीरज कुमार का भी बिल्कुल सही है, ज्योति गुप्ता, हेमराज, उम्मीद, आंचल, काफी बच्चों ने सही आंसर बताया, ऋषभ, काफी बच्चों ने इसका बिल्कुल सही आंसर बताया। ठीक है बच्चों, तो ये थे बच्चों आपकी क्विज के आंसर। अब बच्चों हम लोग आरंभ करते हैं आपके आज की क्लास के टॉपिक को, संबंधों के प्रकार। ठीक है, तो जैसा कि बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि संबंधों के बहुत सारे प्रकार हैं। एक है आपका रिक्त संबंध, एक है सार्वत्रिक संबंध, एक है तत्समक संबंध, एक है बच्चों स्वतुल्य संबंध, एक है आपका सममित संबंध और एक है बच्चों आपका संक्रामक संबंध और एक होता है बच्चों आपका तुल्यता संबंध। ठीक है, तो ये बच्चों आपके संबंधों के प्रकार हैं। अब एक एक करके बच्चों हम सारे संबंधों को देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले समझते हैं रिक्त संबंध को कि रिक्त संबंध क्या होता है। ठीक है, तो बच्चों रिक्त संबंध क्या होता है? देखो बच्चों, आपने रिक्त समुच्चय पढ़ा होगा। अब रिक्त समुच्चय क्या होता था? रिक्त समुच्चय एक ऐसा समुच्चय होता था जिसमें कोई भी अवयव ना हो। सेम इसी प्रकार से होता है बच्चों रिक्त संबंध। तो एक ऐसा संबंध जिसमें एक भी क्रमित युग्म ना हो उसे हम रिक्त संबंध कहते हैं। अर्थात एक ऐसा संबंध जिसमें समुच्चय ए का कोई भी अवयव समुच्चय बी के किसी भी अवयव से नहीं जुड़ा हो उसे हम रिक्त संबंध कहते हैं। ठीक है, तो सही बच्चे रिक्त संबंध की परिभाषा लिखेंगे। एक ऐसा संबंध, एक ऐसा संबंध जिसमें समुच्चय ए का कोई भी अवयव समुच्चय बी के किसी भी अवयव से नहीं जुड़ा हो, उसे हम रिक्त संबंध कहते हैं। ठीक है, देखो नाम से पता लग रहा है रिक्त, रिक्त मतलब क्या होता है? खाली होता है, मतलब उसके अंदर कुछ भी नहीं है। अब संबंध के अंदर क्या होते हैं? क्रमित युग्म, अर्थात यहां पर क्रमित युग्मों की संख्या क्या हो जाएगी? क्रमित युग्मों की संख्या बराबर हो जाएगी शून्य के। ठीक है, तो ये होता है बच्चों आपका रिक्त संबंध। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि R बराबर A comma B, A comma B के रूप में संबंध आर में क्रमित युग्म है। ठीक है, इस प्रकार से हैं कि ए और बी बिलोंग्स करते हैं नेचुरल नंबर को। ठीक है, और A square plus B square बराबर होगा जीरो के। ठीक है, ये मैंने बच्चों एक संबंध आर लिख रखा है। ठीक है, कि ए कॉमा बी के रूप में है, जहां पर ए कॉमा बी बिलोंग्स कर रहे हैं एन में, और A square plus B square बराबर है जीरो के। ठीक है, तो अब बच्चों मुझे ये बताइए आप कि क्या ऐसी कोई दो प्राकृत संख्याएं हैं जिनके वर्गों का योग जीरो देता हो? ऐसी कोई है क्या? देखो यदि हम छोटी से छोटी प्राकृत संख्या भी लें, यानी कि एक एक लें, तो एक का वर्ग एक होता है, एक का वर्ग एक होता है, तो ये दो देगा, जीरो तो कभी देगा ही नहीं। तो इसका मतलब इस संबंध आर में कोई भी क्रमित युग्म नहीं होगा। तो ये क्या कहलाएगा बच्चों? ये कहलाएगा आपका रिक्त संबंध। क्या कहलाएगा बच्चों ये आपका? ये आपका रिक्त संबंध कहलाएगा। ठीक है, क्लियर? क्लियर प्रत्येक बच्चे को ये चीज क्लियर हो गई? क्लियर है ना? देखो आप चाहो तो यहां पर ये भी लिख सकते हो ए प्लस बी बराबर जीरो, ये भी लिख दोगे ना आप तो भी रिक्त संबंध ही आएगा, क्योंकि ऐसी कोई भी दो प्राकृत संख्या हमारे पास नहीं है जिनका योगफल हमें जीरो मिल जाए। ठीक है, तो इसलिए ये संबंध आर रिक्त संबंध होगा, जिसमें कोई भी अवयव ना हो वह रिक्त संबंध कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गया प्रत्येक बच्चे को? समझ में आ गया बच्चों? एक बार मुझे कंफर्म करके बता दो कि आपको रिक्त संबंध समझ में आ गया है। आ गया? बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। अब हम लोग चलते हैं संबंधों के अगले प्रकार पर, जिसका नाम है सार्वत्रिक संबंध।
अब जैसा कि बच्चों नाम से पता लग रहा है सार्वत्रिक मतलब सर्वत्र फैला हुआ है ये, ठीक है। मतलब बच्चों ये कि एक ऐसा संबंध जिसमें जिसमें सारे के सारे क्रमित युग्म हो। अब क्रमित युग्म किसके होंगे? क्रमित युग्म होंगे ए क्रॉस बी के। तो इसका मतलब एक ऐसा संबंध आर जो कि बिल्कुल एग्जैक्ट ए क्रॉस बी के बराबर हो, उसे हम सार्वत्रिक संबंध कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं बच्चों? उसे हम सार्वत्रिक संबंध कहते हैं। यदि संबंध आर बराबर हो ए क्रॉस बी के, उसे हम सार्वत्रिक संबंध कहते हैं। ओके, क्लियर? जैसे कि मान लो उदाहरण के तौर पर मैं आपसे कहता हूं कि आर बराबर, ठीक है, आर में ए कॉमा बी के रूप में क्रमित युग्म है, ठीक है, जहां पर ए और B, A comma B belongs कर रहे हैं एन में, ठीक है, और अब मैंने बांध दिया ए और बी को एक संबंध से कि ए तथा बी का योग एक प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या है, ठीक है, एक प्राकृत संख्या है। अब बच्चों हम लोग जानते हैं किन्हीं दो प्राकृत संख्याओं का योगफल सदैव एक प्राकृत संख्या होती है। किन्हीं भी दो प्राकृत संख्याओं का योगफल सदैव एक प्राकृत संख्या होती है। तो इसका मतलब इस संबंध आर में जितने भी संभव ए और बी के मान होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। तो ये होगा बच्चों आपका सार्वत्रिक संबंध। क्या होगा बच्चों? ये आपका सार्वत्रिक संबंध होगा। ठीक है, क्या होगा आपका ये? ये आपका सार्वत्रिक संबंध होगा। क्लियर? डेफिनेशन भी लिखें तो चलिए बेटा, बेटा डेफिनेशन भी लिख लीजिए। देखो रिक्त संबंध में तो मैंने आपको डेफिनेशन लिखवा दी। सार्वत्रिक संबंध की आप परिभाषा लिखिए, एक ऐसा संबंध आर समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक ऐसा संबंध आर जो कि ए से बी में कार्तीय गुणनफल के बराबर हो, उसे हम बच्चों, उसे हम सार्वत्रिक संबंध कहते हैं। ठीक है, तो एक ऐसा संबंध आर, एक ऐसा संबंध आर जो ए से बी में कार्तीय गुणनफल के बराबर हो, क्या कहलाता है? सार्वत्रिक संबंध कहलाता है। ठीक है, क्लियर? सक्षम बेटा आप लेट हो चुके हो, क्विज तो बहुत पहले आ चुकी हैं, क्लास के स्टार्टिंग में क्विज हो चुकी हैं। ठीक है, क्लियर? एक ऐसा संबंध आर जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में कार्तीय गुणनफल के बराबर हो, उसे हम सार्वत्रिक संबंध कहते हैं। ठीक है, अच्छा अब बच्चों हम लोग एक प्रश्न करते हैं, उसके माध्यम से रिक्त संबंध और सार्वत्रिक संबंध को और अच्छे से समझते हैं। तो ये आपके ncert प्रश्नावली का ही प्रश्न है, ncert का उदाहरण है। मान लीजिए कि किसी बालकों के स्कूल के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय है। अब दर्शाइए कि आर बराबर ए कॉमा बी ए बी की बहन है द्वारा प्रदत्त संबंध एक रिक्त संबंध है। ये सबसे पहले हमें दर्शाना है। ठीक है, तो देखो बच्चों संबंध क्या है, समुच्चय क्या है? समुच्चय है सभी किसी बालकों के स्कूल के सभी विद्यार्थियों का, मतलब एक बॉयज स्कूल है, एक लड़कों का स्कूल है, ठीक है, उसका समुच्चय है ये। ठीक है, अच्छा अब संबंध आर कहता है हमसे कि ए बी की बहन है। अब बच्चों यदि स्कूल बालकों का है तो वहां लड़कियां तो है ही नहीं, भाई लड़कों का स्कूल है वो लड़कियां तो है ही नहीं, और लड़कियां नहीं है तो बहन कैसे हो सकती हैं, बहन तो हो ही नहीं सकती। तो इसका मतलब बच्चों ये संबंध क्या है, रिक्त संबंध। तो सिंपल सा आपको ये लिखना है, चूंकि ए और बी दोनों लड़के हैं तो ए बी की बहन नहीं हो सकती, अतः यह संबंध रिक्त संबंध है। ठीक है, अब अगला देखो, अगला कह रहा है आर डैश एक संबंध है। ये कहता है हमसे कि ए कॉमा बी के रूप में क्रमित युग्म होंगे, जहां पर ए तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है। ऊंचाइयों का अंतर क्या है? तीन मीटर से कम है। ठीक है, अब बच्चों तीन मीटर मतलब तीन सौ सेंटीमीटर। देखो व्यक्तियों की ऊंचाई कितनी होती है? ऊंचाई होती है अप्रोक्स डेढ़ सौ सेंटीमीटर से लेकर के एक सौ सेंटीमीटर के बीच में। कम से कम लगाएं तो भी एक सौ चालीस से एक सौ अस्सी के बीच होती है। नॉर्मल लोगों की जो ऊंचाइयां होती हैं वो एक सौ चालीस सेंटीमीटर से एक सौ अस्सी सेंटीमीटर के बीच होती हैं। ठीक है, देखो अधिकतम ऊंचाई जब एक सौ अस्सी सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं है तो फिर बच्चों अंतर तीन मीटर से कम हमेशा ही होगा। भाई अंतर तीन मीटर से कम हमेशा ही होगा, तो इसका मतलब इसके अंतर्गत सारे बच्चे आ जाएंगे, सारे के सारे बच्चे आ जाएंगे। ठीक है, देखो कहा गया कि ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम होना चाहिए। यार ये तो होता ही है, तीन मीटर से कम तो हमेशा होता ही है। आप किसी बच्चे की ऊंचाई को देख लेना, तीन मीटर से कम तो होगी ही होगी। तो इसका मतलब इस संबंध आर के अंतर्गत सारे के सारे अवयव आ जाएंगे, सारे अवयव बच्चों इस आर के अंतर्गत आ जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो इसलिए इस संबंध को हम क्या कहेंगे? इस संबंध को हम सार्वत्रिक संबंध कहेंगे। तो ये क्या है? आर डैश, आर डैश सार्वत्रिक संबंध है। ठीक है, क्लियर। आर डैश क्या है आपका? सार्वत्रिक संबंध। ओके बच्चों, अब हम लोग चलते हैं बच्चों तत्समक संबंध पर। अब तत्समक संबंध क्या होता है? तो बच्चों तत्समक संबंध होता है आई ए, आइडेंटिटी Relation. ठीक है, जैसे मान लो समुच्चय ए में है, ठीक है, तो समुच्चय ए में आइडेंटिटी Relation होता है ये बच्चों। ठीक है, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं आइडेंटिटी Relation, इसलिए हम इसे आई ए से व्यक्त करते हैं। ठीक है, अच्छा यदि समुच्चय बी में तत्समक संबंध होता है तो उसे हम आई बी से व्यक्त करते हैं। ठीक है, आई ए या फिर आई बी से इसको व्यक्त करते हैं। अब तत्समक का मतलब क्या होता है, पहले तो आप मुझे ये बताओ तत्समक का मतलब क्या होता है। आप लोग बच्चों छोटी क्लासेस से तत्समक को पढ़ते आ रहे हो, तत्समक अवयव आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। तो क्या होता है तत्समक का मतलब?
बेटा अगर बच्चा बोना भी होगा तो उसकी हाइट कितनी हो जाएगी, बताओ मुझे, उसकी हाइट कितनी हो जाएगी बेटा? अगर बच्चा बोना भी होगा ना तो उसकी हाइट होगी बच्चों डेढ़ सौ सेंटीमीटर से कम। अब यार कुछ भी हो, कुछ भी हो बच्चों, तो तीन मीटर से कम तो हमेशा रहेगी ना। सभी बच्चों की ऊंचाइयाँ तीन मीटर से कम तो रहेंगी ना। बताओ मुझे, रहेंगी या नहीं रहेंगी? रहेंगी ना, हाँ या ना? रहेंगी, बहुत अच्छे। तो बच्चों इसलिए, इसलिए वो क्या है, एक सार्वत्रिक संबंध है। देखो यहां पर हमसे कहा गया है कि संबंध आर डैश ए तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है। अब आप दुनिया के कोई भी व्यक्ति को देख लेना, किन्हीं भी दो व्यक्तियों की आप तुलना करके देख लेना, उनकी ऊंचाइयों का अंतर सदैव तीन मीटर से कम होगा। कारण क्या है? कारण ये कि भाई व्यक्ति की ऊंचाई तीन मीटर से ज्यादा नहीं होती। भाई ऊंचाई तीन मीटर से ज्यादा हो तभी तो मैं कहूं कि भाई उनकी जो ऊंचाइयों का अंतर है वो तीन मीटर से अधिक है। जब ऊंचाई तीन मीटर नहीं हो सकती तो फिर अंतर कहां से तीन मीटर से ज्यादा हो जाएगा? अंतर नहीं हो सकता। तो सदैव तीन मीटर से कम ही रहेगा, और तीन मीटर से कम रहेगा तो इसमें सारे के सारे लोग आ जाएंगे। ठीक है, क्लियर? ठीक है। अब हम बात कर रहे थे तत्समक संबंध की। तो तत्समक संबंध क्या होता है? तो तत्समक का मतलब होता है बिल्कुल सेम चीज हो। ठीक है, तो जैसे कि यदि मैं तत्समक संबंध की बात करूं तो मान लो मेरे पास कोई समुच्चय ए है, ठीक है, अब ए से ए में एक मेरे पास तत्समक संबंध है, तो इसकी परिभाषा होती है आई ए बराबर, इसमें क्रमित युग्म होते हैं बच्चों ए कॉमा ए के रूप में। ठीक है, किस रूप में होते हैं? ए कॉमा ए के रूप में, जहां पर ए जो होता है वो बिलोंग्स करता है आपके ए समुच्चय में। ठीक है, तो उसे हम कहते हैं तत्समक संबंध। जैसे कि मान लो मैंने आपसे कहा कि मेरे पास ए कोई समुच्चय है जिसमें एक दो तीन, तीन अवयव है। ठीक है, अब इसका तत्समक संबंध क्या होगा? इसका तत्समक संबंध आई ए बराबर हो जाएगा एक कॉमा एक कॉमा दो कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा तीन। ये बच्चों इसका तत्समक संबंध हो जाएगा। ठीक है, for all A belongs to A, for all लगा दो यहाँ पे। ठीक है, for all A belongs to A.
ओके बच्चों, तो ये होता है आपका तत्समक संबंध। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि बी मेरे पास कोई समुच्चय है, ठीक है, अब मुझे आई बी लिखना है, तो आई बी बराबर हो जाएगा इसके अंदर बी कॉमा बी के रूप में क्रमित युग्म होंगे, जहां पर फॉर ऑल बी बिलोंग्स करेंगे समुच्चय बी से, ठीक है। तो ये आपका तत्समक संबंध हो जाएगा। उसी के का उसी के साथ लिख देना है। हाँ, मनोज कुमार ने बिल्कुल सही बताया, उसी को उसी के साथ लिख दो, वो होता है तत्समक, ठीक है, क्लियर। परिभाषा लिख दीजिए, तो परिभाषा लिखो बच्चों, एक ऐसा संबंध, एक ऐसा संबंध जिसमें एक ऐसा संबंध जिसमें किसी अवयव का उसी के साथ संबंध हो, जिसमें किसी अवयव का उसी के साथ संबंध हो, उसे हम, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम बच्चों तत्समक संबंध कहते हैं। शुद्ध भाषा में लिखें तो यहां पर बच्चों क्रमित युग्मों का पहला अवयव और दूसरा अवयव दोनों बराबर होते हैं, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं। यदि आप आम भाषा में लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो एक ऐसा संबंध जिसमें क्रमित युग्मों का पहला घटक और द्वितीय घटक बराबर हो, वह एक तत्समक संबंध होता है। अब यहां पर एक बच्चा पूछ रहा है कि सर क्या आइडेंटिटी Relation यानी तत्समक संबंध ए क्रॉस ए में होंगे? हाँ बेटा, ए क्रॉस ए का उपसमुच्चय तो होगा, बट ये हमेशा ए क्रॉस ए के बराबर नहीं होगा। ए क्रॉस ए के बराबर बच्चों ये नहीं होगा, क्योंकि देखो ए क्रॉस ए में तो एक कॉमा दो भी आएगा, यहाँ पर एक कॉमा दो तो है ही नहीं, यहाँ पर तो केवल एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन है, ठीक है। तो आई ए जो होता है वो ए क्रॉस ए का उपसमुच्चय होता है, ठीक है बच्चों। हाँ, उसे हम तत्समक संबंध कहते हैं। मनोज कुमार ने बिल्कुल सही डेफिनेशन लिखी है, ठीक है। ये एक बार फिर से बताएं तो चलो बच्चों एक बार और बताता हूं मैं आपको। देखो समुच्चय ए से समुच्चय बी में तत्समक संबंध को हम आई ए से व्यक्त करते हैं, और इसका मतलब होता है कि एक ऐसा संबंध होता है जिसमें ए कॉमा ए के रूप में क्रमित युग्म होते हैं, जहां पर सारे ए समुच्चय ए से लिए गए हों, ठीक है। तो जैसे कि मान लो मेरे पास ए कोई समुच्चय है जिसमें एक दो तीन अवयव है, अब इसका मुझे तत्समक संबंध लिखना है तो वो जाएगा एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन।
इसे बच्चों हम तत्समक संबंध कहते हैं। परिभाषा हो जाएगी एक ऐसा संबंध जिसमें किसी अवयव का उसी के साथ संबंध हो, उसे हम तत्समक संबंध कहते हैं। ठीक है, अब चलते हैं बच्चों हम आगे अगले संबंध पर, जिसका नाम है स्वतुल्य संबंध। ये बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट संबंध है, पेपर में काफी बार इसके बारे में पूछा गया है। ठीक है, तो स्वतुल्य संबंध क्या होता है? तो स्वतुल्य संबंध की बच्चों परिभाषा होती है एक ऐसा संबंध आर जिसमें ए कॉमा ए के रूप में क्रमित युग्म होते हैं। ठीक है, यानी कि ए आर ए जिसमें होता है, ठीक है, ए का ए के साथ ही जिसमें संबंध होता है उसे बच्चों हम क्या कहते हैं? उसे हम संबंध, उसे हम स्वतुल्य संबंध कहते हैं। ठीक है, for all A belongs to A. मतलब क्या है इसका? मतलब ये है बच्चों कि मान लो मेरे पास ए समुच्चय जिसमें मेरे पास अवयव है एक दो तीन, अब स्वयं उस अवयव का उसी के साथ संबंध होना जरूरी है। तो यहां पर यदि हम संबंध आर लिखें तो वो हो जाएगा एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन। तो ये क्या है बच्चों? एक स्वतुल्य संबंध है। अब बच्चे यहां पर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर यही तो आपने तत्समक संबंध बताया था और इसी को आप स्वतुल्य संबंध भी बता रहे हो। तो बेटा दोनों में अंतर है, दोनों में अंतर है बेटा। अंतर क्या है? अंतर ये है कि यदि मान लो मैंने एक संबंध आर इस प्रकार से लिख दिया कि एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, एक कॉमा दो, दो कॉमा तीन, मान लो मैंने ऐसे लिख दिया, तो अभी भी बच्चों ये संबंध स्वतुल्य है, परंतु बच्चों ये संबंध तत्समक नहीं है। ये संबंध तत्समक नहीं है, ये संबंध स्वतुल्य है। ठीक है, तो ये अंतर है स्वतुल्य और तत्समक के बीच में। देखो तत्समक में तो केवल वही आएंगे, जबकि स्वतुल्य में ऐसा नहीं है। स्वतुल्य में बस आपको ये चेक करना है कि ए आर ए होना चाहिए, कि भाई समुच्चय ए में जो अवयव हैं उसका उसके साथ में कनेक्शन होना चाहिए, बाकी तो और कुछ भी दे रखा हो उसके अंदर, हमें कोई मतलब नहीं है। ठीक है, ठीक है बच्चों, समझ में आया क्या अंतर होता है स्वतुल्य और तत्समक में? देखो स्वतुल्य तत्समक ही है, यहां पर ये आई ए के बराबर है, परंतु यहां पर ये आई ए के बराबर नहीं होगा। ठीक है, तो प्रत्येक तत्समक संबंध स्वतुल्य संबंध होता है, परंतु प्रत्येक स्वतुल्य संबंध तत्समक संबंध नहीं होता है। क्लियर? स्वयं का स्वयं के साथ संबंध स्वतुल्य, नाम से पता लग रहा है स्वतुल्य, स्व माने स्वयं, तुल्य माने तुल्य, तुल्य मतलब समान, तो स्वयं का स्वयं के साथ संबंध ही स्वतुल्य संबंध होता है। क्लियर?
तत्समक में तो प्रत्येक सेम होना चाहिए, जबकि स्वतुल्य में ऐसा नहीं है। स्वतुल्य में स्व इक्वल तो होने चाहिए, सेम तो होने ही चाहिए, उसके अलावा अलग अलग भी चल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, अलग अलग भी बच्चों चल सकते हैं। परिभाषा बेटा मैंने लिख दी है, ये है स्वतुल्य संबंध की परिभाषा, ठीक है, स्वतुल्य संबंध की बच्चों ये परिभाषा है। ओके, क्लियर क्लियर बच्चों, बहुत अच्छे। अब हम लोग चलते हैं एक उदाहरण से, एक उदाहरण से स्वतुल्य को और अच्छे समझते हैं। तो जांच कीजिए कि समुच्चय एक दो तीन में ये जो संबंध दे रखा है हमें द्वारा प्रदत्त संबंध स्वतुल्य है या नहीं है। तो देखो कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले देखो समुच्चय ए में क्या अवयव दिया गया है, मुझे एक दिया गया है, तो मैंने समुच्चय ए मुझे दिया हुआ है एक दो और तीन। अब सबसे पहले मैंने ए बराबर एक लिया। आपको ये चेक करना है कि क्या ए आर एक, एक यानी कि एक कॉमा एक आर में है या नहीं है, या फिर ए आर एक है या नहीं है, ठीक है, ये आपको चेक करना है। मैं आपको देखो इसको अलग से लिख देता हूं। आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि क्या एक कॉमा एक आर में है या नहीं है, ठीक है, ये आपको चेक करना है। या फिर आप लिख सकते हो एक आर एक, ये है या नहीं है, पहले ये चेक करो। तो यहाँ पे देखो एक कॉमा एक है, मतलब एक का एक के साथ संबंध है, तो ये वाली चीज हमारी सही हो गई। उसके बाद आपको चेक करना है दो कॉमा दो क्या बिलोंग्स टू आर है या नहीं है, ये चेक करो। तो देखो दो कॉमा दो भी आर में है, तो इसका मतलब ये भी सही है। अब चेक करो तीन कॉमा तीन आर में है या नहीं है, इसको चेक करके देखो तो तीन कॉमा तीन भी बच्चों आर में है, तो इसका मतलब ये एक स्वतुल्य संबंध है। क्या है बच्चों, ये एक स्वतुल्य संबंध है। देखो हमें केवल ये तीन चीजें दिख रही हैं। समुच्चय ए में जितने भी अवयव हैं उनका खुद के साथ संबंध होना जरूरी है। यदि संबंध है तो बच्चों वो स्वतुल्य है, ठीक है, क्लियर, बहुत अच्छे। अब बच्चों एक और प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, दर्शाइए कि पूर्णांकों के समुच्चय जेड में आर बराबर ए कॉमा बी, जहां पर दो ए माइनस बी को विभाजित करती है, द्वारा प्रदत्त संबंध एक स्वतुल्य संबंध है। तो पहले तो बच्चों हमें इसको रोस्टर रूप में परिवर्तित करना पड़ेगा, ठीक है। पहले तो बच्चों हमें इसको रोस्टर रूप में परिवर्तित करना पड़ेगा।
तो रोस्टर रूप में इसको परिवर्तित करते हैं। तो देखो आर में हमारे पास क्या आएगा, आर बराबर, यहां पर कहा गया है कि ए और बी क्या होने चाहिए, पूर्णांक होने चाहिए, पहली बात तो। उसके अलावा दो ए माइनस बी को विभाजित करनी चाहिए। अब पूर्णांक क्या होते हैं, पूर्णांक होते हैं प्लस में भी और माइनस में भी। माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, ये सारे क्या है, पूर्णांक हैं, ठीक है। अब मान लो सबसे पहले मैंने ए बराबर एक लिया और बी बराबर भी मैंने एक ले लिया, तो एक में से एक गया तो जीरो बच गया। क्या जीरो दो को विभाजित, दो जीरो को विभाजित करता है? बिल्कुल करता है, जीरो बार जाता है, ठीक है। देखो जब आप जीरो में दो का भाग लगाते हो तो जीरो बार जाता है ना, तो इसका मतलब जीरो को दो विभाजित कर रहा है, तो एक कॉमा एक होगा। इसी प्रकार दो कॉमा दो भी होगा क्योंकि अभी भी जीरो ही मिलेगा। तीन कॉमा तीन भी होगा, जीरो कॉमा जीरो भी होगा, माइनस एक कॉमा माइनस एक भी होगा, माइनस दो कॉमा माइनस दो भी होगा, क्योंकि सबका अंतर जीरो ही आएगा, ठीक है। इसके अलावा दो कॉमा जीरो भी होगा, जीरो कॉमा दो भी होगा, क्योंकि सब दो से विभाजित हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास चलते चले जाएंगे। अब यहां पर देखो समुच्चय ए के अंदर कौन कौन से अवयव हैं। इसके अंदर हैं बच्चों हमारे पास माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, इस तरीके के अवयव है, ठीक है। अब यहां पर देखो क्या प्रत्येक अवयव का स्वयं के साथ संबंध है? तो बिल्कुल है भाई। यहां पर देखो प्रत्येक अवयव का स्वयं के साथ संबंध है, मतलब आपको यह चेक करना है कि क्या A comma A belongs to R है, ये आपको चेक करना है, ठीक है। तो यहां पर देखो यदि हम बी की जगह ए लिख देंगे तो ये हो जाएगा दो ए माइनस ए को विभाजित करती है। क्या ये बात सही है बच्चों? मुझे बताइए कि क्या ये बात सही है कि दो ए माइनस ए अर्थात जीरो को विभाजित करती है? ये बात सही है, सारे ए के लिए बच्चों ये बात सही है। इसका मतलब ये संबंध एक स्वतुल्य संबंध है, ठीक है। क्या है एक स्वतुल्य संबंध? अब चलते हैं बच्चों हम अगले संबंध पर जिसका नाम है सममित संबंध। अब सममित संबंध क्या होता है? तो बच्चों यदि हमारे पास कोई संबंध आर है, ठीक है, और संबंध आर में हमारे पास क्रमित युग्म है ए कॉमा बी और ए कॉमा बी बिलोंग्स कर रहा है आर में, ठीक है। ए कॉमा बी यदि संबंध आर में है और उसके बाद बच्चों यदि बी कॉमा ए भी संबंध आर में हो जाए तो बच्चों वो संबंध आर सम्मित होता है। देखो सम्मित का मतलब समझते हो ना, जैसे कि मान लो आप दर्पण के सामने खड़े हो, सुबह सुबह आप अपना चेहरा देखते हो दर्पण के सामने खड़े होके, तो दर्पण के अबाउट में आपका चेहरा क्या होता है, सम्मित होता है। सम्मित का मतलब जैसा इधर की तरफ है वैसा ही इधर की तरफ होना चाहिए। इसका मतलब यदि A comma B belongs to R में है तो बी कॉमा ए भी आर में होना चाहिए। इसे बच्चों हम सम्मित कहते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो मेरे पास कोई संबंध आर है जो कि समुच्चय ए एक दो तीन में संबंध है, ठीक है। क्या है ये? ये है एक कॉमा दो, दो कॉमा एक, तीन कॉमा एक, एक कॉमा तीन, ये है बच्चों, ठीक है। अब देखो यहां पर एक कॉमा दो आर में है तो इसका सम्मित अर्थात दो कॉमा एक भी आर में होना चाहिए, क्या वो है? बिल्कुल है। अच्छा दो कॉमा एक आर में है तो इसका उल्टा एक कॉमा दो आर में होना चाहिए, क्या वो है? बिल्कुल है। अच्छा तीन कॉमा एक आर में है तो इसका उल्टा एक कॉमा तीन होना चाहिए, बिल्कुल है। एक कॉमा तीन आर में है, इसका उल्टा तीन कॉमा एक होना चाहिए, बिल्कुल है। इसका मतलब ये बच्चों एक सम्मित संबंध है। इसको बच्चों हम लोग एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो ये एक उदाहरण है कि जांच कीजिए कि समुच्चय एक दो तीन में आर ये द्वारा प्रदत्त संबंध सम्मित है या नहीं है। अब बच्चों जहां पर भी आपके पास ये बराबर अवयव आ जाए ना, इनके अबाउट तो हमेशा सम्मित रहता ही है, ठीक है। बराबर अवयवों के लिए तो सम्मित रहेगा ही रहेगा, आपको जो अवयव बराबर नहीं है उनके लिए चेक करना है, ठीक है। तो यहां पर देखो एक कॉमा दो जो है वो आर में है, तो इसका मतलब दो कॉमा एक भी आर में होना चाहिए, बट क्या वो आर में है? नहीं है। नहीं है तो इसका मतलब बच्चों ये संबंध सम्मित नहीं है। देखो यदि हमें स्वतुल्य सम्मित में ये चेक करना हो कि है या नहीं है, तो होना तो वो सारे अवयवों के लिए चाहिए, और नहीं होने के लिए केवल हमें एक ही पर्याप्त है, एक कारण पर्याप्त है। देखो बच्चों आप लोग किसी व्यक्ति में कोई गलतियां निकालते हो तो गलती केवल आप एक ही निकालते हो ना, यदि आपको एक गलती मिल जाती है तो आप उससे अपनी दोस्ती तोड़ लेते हो। आपको यदि किसी व्यक्ति से दोस्ती तोड़नी होती है तो आप सामने वाले में केवल एक गलती निकालते हो। सेम ऐसा ही फंडा यहां पर है, आपको केवल एक गलती निकालनी है और वो एक गलती हमने यहां पर पकड़ ली, ठीक है बच्चों। तो इसका मतलब ये सम्मित नहीं है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बच्चों ये है कि पूर्णांकों के समुच्चय में बताना है आपको संबंध आर सम्मित है या नहीं है, ठीक है। तो यहां पर देखो मैं आर को रोस्टर रूप में लिखता हूं, तो बराबर वालों के लिए तो हो जाएगा ये, जो बराबर नहीं है उनके लिए देखते हैं, ठीक है। तो देखो दो कॉमा जीरो होगा, जीरो कॉमा दो भी हो जाएगा, एक कॉमा दो होगा क्या? एक माइनस दो नहीं होता विभाजित, तो एक कॉमा दो तो आएगा ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। ऐसी संख्या आएंगी जिनका अंतर दो का गुणज हो, ठीक है। तो जीरो कॉमा चार हो सकता है, जीरो कॉमा छः हो सकता है, जीरो कॉमा आठ हो सकता है, इसी तरीके से चला जाएगा। चार कॉमा जीरो हो सकता है, छः कॉमा जीरो हो सकता है, आठ कॉमा जीरो हो सकता है। इसके अलावा दो कॉमा चार हो सकता है, चार कॉमा दो हो सकता है। इस प्रकार से हमारे पास चलते चले जाएंगे, ठीक है। अब अबे ये बताना है कि ये सममित है या नहीं है, ठीक है। तो देखो इस तरीके से तो हमें समझ में नहीं आया, कोई नहीं, मैं आपको इस तरीके से समझाता हूं। देखो दो ए माइनस बी को विभाजित करती है, इसका मतलब ए माइनस बी बटे दो बराबर होगा एम के, अर्थात ए माइनस बी बराबर दो एम होगा, जहां पर एम क्या है बच्चों, कोई एक पूर्णांक है, ठीक है। अब मुझे सिद्ध करना है कि बी कॉमा ए आर में है या नहीं है। इसका मतलब बच्चों मुझे लेकर आना है कि बी माइनस दो, बी माइनस ए दो से विभाजित होता है, ठीक है। अब यहां पर देखो ए माइनस बी बराबर दो एम है, तो बी माइनस ए बराबर हो जाएगा माइनस दो एम, तो बी माइनस ए बटे दो बराबर हो जाएगा माइनस एम। अब माइनस एम भी तो एक पूर्णांक होगा, इसका मतलब दो बी माइनस ए को भी विभाजित करता है, इसका मतलब ये संबंध सममित है, ये संबंध बच्चों सममित है, ठीक है, क्लियर। अब इसके बाद अगला संबंध है हमारा संक्रामक संबंध। संक्रामक क्या होता है? देखो यदि बच्चों कोई संबंध आर इस प्रकार से हो जिसमें ए कॉमा बी हमारे आर में हो तथा एक अन्य अवयव बी कॉमा सी भी आर में हो, और इसके बाद बच्चों यदि हमें ए कॉमा सी भी आर में मिल जाए तो वह संबंध एक संक्रामक संबंध होता है। देखो यहां पर क्या हुआ, यहां पर ए और सी ने अपनी टांग फंसा दी। ए कॉमा बी आर में हो रहा था, बी कॉमा सी आर में हो रहा था, ए और सी ने बीच में घुस गए इनके कि भाई हमें भी आर में होना है, तो यदि ये भी आर में है तो फिर संक्रामक है। एक तरीके से संक्रामक रोग की तरह ही होता है, ठीक है, कि भाई ए कॉमा बी आर में हुआ, बी कॉमा सी आर में हुआ, तो ए और सी ने कहा कि हम भी आर में होंगे, ठीक है। तो ये बच्चों एक संक्रामक संबंध है। यही बच्चों इसकी परिभाषा है कि यदि एक संबंध आर इस प्रकार से हो कि A comma B belongs to R तथा B comma C belongs to R हो, तो यदि ए कॉमा सी भी आर में है तो वह एक संक्रामक संबंध होगा, ठीक है, क्लियर। अब बच्चों एक उदाहरण द्वारा इसको समझ लेते हैं। जैसे कि ये हमारे पास में एक उदाहरण है। अब यहां पर देखो हमारे पास एक कॉमा एक बिलोंग्स टू आर है और एक कॉमा दो बिलोंग्स टू आर है। यहां पर एक बी बी सी। तो एक कॉमा दो भी आर में होने चाहिए, बिल्कुल है। तो बराबरों के लिए तो छोड़ दो, जो बराबर नहीं है उनके लिए देखो। अब देखो एक कॉमा दो आर में है, दो कॉमा तीन आर में है, मतलब ए कॉमा बी और ये हो गया बी कॉमा सी। तो इसका मतलब एक कॉमा तीन भी आर में होना चाहिए, बट क्या यहां पर है? नहीं है। तो इसका मतलब ये संक्रामक नहीं है, ठीक है, ये बच्चों संक्रामक नहीं है। ओके, अब ये एक क्वेश्चन है, ये आपके होमवर्क के लिए, आपको बताना है कि ये संक्रामक है या नहीं है। ओके, अब बच्चों अगला संबंध है तुल्यता संबंध। अब तुल्यता संबंध क्या होता है? तो बच्चों एक ऐसा संबंध जो स्वतुल्य भी हो, सममित भी हो और संक्रामक भी हो, उसे हम तुल्यता संबंध कहते हैं। एक ऐसा संबंध जो स्वतुल्य भी हो, सममित भी हो और संक्रामक भी हो, तीनों हो, उसे हम तुल्यता संबंध कहते हैं। ठीक है, अब एक क्वेश्चन और है, ये भी आपके होमवर्क के लिए है। आपको इसमें ये चेक करना है कि क्या ये दिया गया संबंध स्वतुल्य, सममित और संक्रामक तीनों है या नहीं है। ठीक है, अब आज की क्लास को बच्चों मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूं। ये रही आपकी आज की थर्ड क्विज, तो इसका आंसर बताइए बच्चों मुझे जल्दी से। क्वेश्चन है, समुच्चय ए मुझे दे रखा है एक दो तीन, जिसमें ये संबंध आर है, जिसमें है एक कॉमा एक, एक कॉमा दो, एक कॉमा तीन, दो कॉमा एक, तीन कॉमा तीन। एस एक संबंध है जिसमें है एक कॉमा एक, एक कॉमा दो, दो कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन। आपको बताना है कौन सा संबंध स्वतुल्य है और कौन सा स्वतुल्य नहीं है। तो पहला विकल्प है केवल आर स्वतुल्य है, आपको ये बताना है कि कौन सा संबंध स्वतुल्य है। पहला विकल्प है केवल आर, दूसरा केवल एस, तीसरा आर और एस दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। बताइए बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही है, कौन सा संबंध स्वतुल्य है। बच्चों आपका सम, समय समाप्त होता है। अब देखो एक कॉमा एक भी होना चाहिए, दो कॉमा दो भी होना चाहिए, तीन कॉमा तीन। यहाँ पे एक कॉमा एक तो है, दो कॉमा दो नहीं है, तो ये तो नहीं होगा। एक कॉमा एक है, दो कॉमा दो है, तीन कॉमा तीन भी है, मतलब ये स्वतुल्य होगा। तो एस स्वतुल्य है, मतलब बी विकल्प बच्चों आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों आज की क्लास में हमने संबंधों के प्रकार देखे, हमने रिक्त संबंध देखा, हमने बच्चों सार्वत्रिक संबंध देखा, तत्समक संबंध देखा, स्वतुल्य देखा, सममित देखा, संक्रामक देखा। अब बच्चों आज की क्लास का होमवर्क ये भी है आपका, ये भी आपको करना है। ठीक है बच्चों, आज हम संबंध एवं फलन का चौथे नंबर का लेक्चर देखने जा रहे हैं, जिसमें बच्चों मैं आपको संबंधों के प्रकार पर आधारित कुछ प्रश्न करवाऊंगा। उसके अलावा बच्चों मैं आपको फलन क्या होता है तथा कैसे हम फलन का प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर निकालते हैं, और यदि हमें किसी बिंदु पर फलन का मान ज्ञात करना हो तो कैसे ज्ञात करेंगे, इन सब के बारे में हम आज की क्लास में बात करने वाले हैं। तो एक तरीके से बच्चों हम बारहवीं क्लास के टॉपिक संबंधों के प्रकार पर आधारित प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। उसके अलावा हम फलन जो कि आपने ग्यारहवीं क्लास में भी पढ़ा है उसका रिवीजन करेंगे, जितना भी आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है उसका। ठीक है बच्चों, तो जल्दी से सभी बच्चे ज्वाइन कर लीजिए। Good morning to all of you. मैं अच्छा हूं बच्चों, आप कैसे हो? काफी बच्चों ने हमें ज्वाइन कर लिया है। खुशी गुप्ता, दीपक, अश्विनी, अंशिका, सत्यम, जतिन, ऋषभ, कालू। बेटा आज की आपकी जो क्लास है ये बहुत महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है। आज हम संबंधों के प्रकार पर प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं, और यदि हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 40% चांस है बच्चों इस अध्याय से संबंधों के प्रकार पर आधारित प्रश्न के आने के। तो आज हम कुछ ऐसे प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं, तो ध्यानपूर्वक होकर आज की क्लास को देखिएगा, आपको बहुत मजा आने वाला है आज की क्लास में। ठीक है, तो कालू ने ज्वाइन कर लिया, ऋषभ ने ज्वाइन कर लिया, काफी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया, शुभम ने ज्वाइन कर लिया, यसीन ने ज्वाइन कर लिया, हेमराज ने ज्वाइन कर लिया, सचिन यादव ने ज्वाइन कर लिया है, ऋतिक मौर्य ने ज्वाइन कर लिया, मानसी ने ज्वाइन कर लिया, काफी बच्चों ने हमें ज्वाइन कर लिया है। तो चलिए बच्चों आरंभ करते हैं आपकी आज की क्लास को। तो चलिए बच्चों, अब सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमने इस अध्याय में क्या-क्या पढ़ लिया है अभी तक और आगे हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों सबसे पहले तो हम लोगों ने इस अध्याय में समुच्चय के बारे में पढ़ा था। मैंने आपको ग्यारहवीं क्लास में समुच्चय में आपने जितना कुछ पढ़ा और हमारे बारहवीं क्लास के लिए जो जो महत्वपूर्ण है उस सब के बारे में मैंने आपको बता दिया। ठीक है, उसके अलावा मैंने बच्चों आपको संबंध के बारे में बताया। अब संबंध की मैं मैंने आपको सबसे पहले समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल बताया। उसके पश्चात मैंने आपको संबंध के बारे में बताया कि संबंध क्या होता है, संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर के बारे में बताया। उसके पश्चात बच्चों मैंने आपको संबंधों के प्रकार बताए थे। ठीक है, अब बच्चों हम लोग देखने वाले हैं फलन को। तो फलन में सबसे पहले हम समझेंगे कि फलन होता क्या है। इसके पश्चात फलन का प्रांत, सहप्रांत, परिसर कैसे निकालते हैं। सर ऐप पर कैसे देखें? बेटा हमारा Doubtnut का जो ऐप है उसमें class 12th पर जाइएगा, कक्षा 12 पर, कक्षा 12 में आपको मेरी क्लास चलती नजर आ जाएगी। ठीक है, ट्रांजिटिव रिलेशनशिप रिपीट कर दें। ओके बेटा, आज मैं आपको वैसे भी रिवीजन भी करवाऊंगा उनका, ठीक है, तो आप घबराइए मत, ठीक है। ओके, तो देखो फलन में फलन क्या होता है ये देखेंगे हम, फिर उसके बाद फलन का प्रांत, सहप्रांत और परिसर देखेंगे, उसके पश्चात फलन कौन कौन से प्रकार के होते हैं हम ये देखेंगे, फिर उसके बाद बच्चों हम फलनों का संयोजन देखेंगे और उसके बाद फिर हम प्रतिलोम फलन के बारे में बात करेंगे। ओके, इसके बाद बच्चों हम इस अध्याय के आखिरी टॉपिक द्विआधारी संक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपका ये अध्याय चलने वाला है। अब आज की क्लास में सबसे पहले तो बच्चों हम संबंधों के प्रकार पर आधारित प्रश्न करेंगे, उसके पश्चात हम फलन के बारे में पढ़ेंगे, उसके पश्चात हम फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखेंगे तथा फलन का किसी बिंदु पर मान ज्ञात करना सीखेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक बच्चों हम आज की क्लास में करने वाले हैं। ओके बच्चों, अब बच्चों सबसे पहले संबंध को थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं, उसके पश्चात हम आज की क्विज भी करेंगे। आज बच्चों हम काफ़ी सारे क्विज भी करने वाले हैं, ठीक है, तो इसलिए कह रहा हूं आपको बहुत मज़ा आने वाला है आज की क्लास में। ओके बच्चों, तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं संबंध के साथ कि संबंध क्या होता है। तो जैसा कि बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक संबंध आर, समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक संबंध आर, ए से बी में कार्तीय गुणनफल का एक उपसमुच्चय होता है। अर्थात जो आर होता है वो उपसमुच्चय होता है ए क्रॉस बी का, जिसमें समुच्चय ए के अवयव समुच्चय बी के अवयव से जुड़े होते हैं। क्या होते हैं? समुच्चय ए के अवयव समुच्चय बी के अवयव से जुड़े होते हैं, उसे बच्चों हम संबंध कहते हैं। जैसे मैंने आपको काफी सारे उदाहरण बताए भी थे, जैसे मान लो मेरे पास एक संबंध आर लिखा गया है जिसमें हमारे पास क्रमित युग्म है ए कॉमा बी के रूप में, ठीक है, जहां पर ए और बी हमारे एक ही समुच्चय ए के अवयव हैं, ठीक है, और A plus B, A plus B बराबर है मेरे पास दो के, ठीक है। अब ये हमारे पास क्या है, एक संबंध है। देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पर समुच्चय ये ए से ए में एक संबंध है, ठीक है, कहां से कहां में, ए से ए में। तो यहाँ पर देखो समुच्चय ए के जो अवयव हैं वो समुच्चय ए के अवयवों से ही जुड़े हुए हैं। किस संबंध से? इस संबंध से कि दोनों का योग दो होगा, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों? एक संबंध है, ठीक है। अब संबंध का प्रांत क्या होता है, सहप्रांत क्या होता है, परिसर क्या होता है, तो ये भी मैंने आपको बता दिया था। तो संबंध में जो आपके क्रमित युग्म आ रहे हैं ना, इन क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों के समुच्चय को हम संबंध का प्रांत कहते हैं और द्वितीय घटकों के समुच्चय को हम संबंध का परिसर कहते हैं। और यदि आपका कोई संबंध ए से बी में परिभाषित है तो इस बी समुच्चय को हम संबंध का सहप्रांत कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है संबंध का प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर। प्रांत क्या होता है? संबंध में उपस्थित क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय, और परिसर होता है क्रमित युग्मों के द्वितीय घटकों का समुच्चय, सहप्रांत होता है समुच्चय बी। ओके बच्चों, सत्यम बेटा मैं एंटी सिमेट्रिक Relation के बारे में बताऊंगा। एंटी सिमेट्रिक Relation के बारे में भी बच्चों मैं आपको आज बता दूंगा, ठीक है। ओके, क्लियर यहां तक? यहां तक प्रत्येक बच्चे को क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। अब बच्चों, जैसा कि मैंने आपसे बोला कि आज हम बहुत क्विज करने वाले हैं, तो आज हम क्विज करेंगे। उससे पहले मैं आपको संबंधों के प्रकार और बता देता हूं कौन-कौन से प्रकार हमने बात की थी। तो देखो, संबंधों का पहला प्रकार था रिक्त संबंध। अब रिक्त संबंध क्या होता है? रिक्त संबंध होता है बच्चों एक ऐसा संबंध जिसमें एक भी क्रमित युग्म ना हो, अर्थात एक ऐसा संबंध जिसमें समुच्चय ए का कोई भी अवयव समुच्चय बी के किसी भी अवयव से नहीं जुड़ा हो, उसे हम रिक्त संबंध कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा सार्वत्रिक संबंध को। अब ये एक ऐसा संबंध होता है जिसमें सारे के सारे क्रमित युग्म होते हैं, अर्थात इस स्थिति में बच्चों जो आर होता है, जो बच्चों हमारे पास आर होता है वो ए क्रॉस बी के बराबर होता है, यदि आर हमारा ए से बी में संबंध हो तो, ठीक है। यहां पर आर बराबर ए से बी के बराबर होता है। हाँ बेटा, ये फ्री क्लास है, फ्री क्लास है बेटा, ये रौनक बेटा फ्री क्लास है, ठीक है। बच्चों मैंने अभी पुर-, पुरानी क्लास का ही रिवीजन किया है, ठीक है। अभी मैंने कुछ बच्चों नया नहीं बताया, अभी मैंने पुरानी क्लास का रिवीजन किया है, ओके। अच्छा, इसके पश्चात मैंने आपको तत्समक संबंध के बारे में बताया। तो स-, तत्समक संबंध क्या होता है? एक ऐसा संबंध जिसमें जिसमें कोई अवयव स्वयं से ही जुड़ा हो उसे हम तत्समक संबंध कहते हैं। ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? तत्समक संबंध। और तत्समक संबंध को व्यक्त किया जाता है आई ए से, यदि वो ए से ए में संबंध है तो। ठीक है, इसके पश्चात हमने स्वतुल्य संबंध देखा, सममित देखा, संक्रामक देखा और तुल्यता संबंध देखा। अब इन चारों के बारे में अभी थोड़ी देर में बात करेंगे, उससे पहले बच्चों हम लोग क्विज कर लेते हैं। ठीक है, एक क्विज आपसे पूछना चाहता हूं, जैसा कि काफ़ी बच्चों ने अब ज्वाइन कर लिया है तो क्विज का टाइम आ गया है। ठीक है, तो क्विज करते हैं अब। तो ये रहा बच्चों आपका पहला क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन है? संबंध आर बराबर एक्स कॉमा एक, वाई कॉमा दो, जेड कॉमा तीन का प्रांत है। आपको इसका प्रांत बताना है, प्रांत क्या होगा। तो बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा। हाँ बेटा, होमवर्क का लास्ट क्वेश्चन भी मैं आपको बता दूंगा, घबराओ मत आप। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं इसका आंसर कि इसका आंसर क्या होने वाला है। ठीक है, तो देखो संबंध आर क्या है, संबंध आर है हमारे पास एक्स कॉमा एक कॉमा वाई कॉमा दो कॉमा जेड कॉमा तीन, ये है बच्चों हमारे पास आर। अब मैंने आपको बताया संबंध का प्रांत होता है क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों का समुच्चय। तो यहां पर देखो प्रथम घटक क्या है, एक्स है, वाई है और जेड है। तो इनका जो समुच्चय बनेगा, इनका बच्चों जो समुच्चय बनेगा वही आपका आर का प्रांत होगा। क्या होगा बच्चों, वो आपका आर का प्रांत होगा। ठीक है, तो आर का प्रांत क्या हो जाएगा, एक्स वाई जेड। कौन सा विकल्प बच्चों सही हो जाएगा, सी विकल्प। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया था। ठीक है, ठीक है बच्चों, ठीक है, बहुत अच्छे। अब बच्चों जिन बच्चों को यूट्यूब पे दिख रही है वो यूट्यूब पे देख लें, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्लियर बच्चों ये। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की सेकंड क्विज पर। लगातार बच्चों आज हम दो क्विज करने वाले हैं। ठीक है, तो अब हम सेकंड क्विज देखते हैं। तो तैयार हैं सही बच्चे सेकंड क्विज के लिए? तैयार हैं? तो ये लीजिए बच्चों आपकी आज की सेकंड क्विज। क्वेश्चन है, मान लीजिए कि समुच्चय एन में ए कॉमा बी आर है बराबर है ए कॉमा बी, जहां पर ए बराबर है बी माइनस दो के, जहां पर बी का मान छह से बड़ा है, द्वारा प्रदत्त एक संबंध है। तो निम्नलिखित में से सही उत्तर दीजिए। पहला विकल्प है दो कॉमा चार संबंध आर में होगा, दूसरा विकल्प है तीन कॉमा आठ संबंध आर में होगा, तीसरा विकल्प है छह कॉमा आठ संबंध आर में होगा, चौथा विकल्प है आठ कॉमा सात संबंध आर में होगा। तो बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही है, बताइए कौन सा विकल्प सही है। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं हम कौन सा आंसर सही होगा। तो काफी बच्चों का ए आंसर है और काफियों का सी आंसर है। चालीस प्रतिशत का ए आया है, साठ प्रतिशत का सी आया है। तो बी और डी तो नहीं है, ये तो आपको समझ में आ गए। अब बच्चों आपने ना एक चीज का ध्यान नहीं दिया, यहां पर क्या लिखा हुआ है, बी का मान छह से बड़ा होना चाहिए। तो बी का मान यहां पर कितना है, चार है भाई, तो ये कट जाएगा। तो जिन जिन बच्चों का ए ऑप्शन सही लिखा है जिन बच्चों ने, उनका गलत है। ए सही नहीं होगा, सही होगा बच्चों सी। ठीक है, अब देखो ए क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहां पर बी का मान छह से बड़ा होना चाहिए था। यहां पर देखो बी क्यों सही नहीं हुआ, बी सही इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जब आप बी बराबर यहां पर आठ रखोगे तो आठ माइनस दो बराबर छह होता है, तो ए का मान छह आना चाहिए था, बट यहां पर तीन आ रहा है तो ये कट जाएगा। अब छह कॉमा आठ यहाँ पे आ रहा है तो ये हो गया। यहाँ पे इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि जब आप बी बराबर सात लोगे तो सात माइनस दो बराबर पाँच होगा, तो यहाँ पर पाँच आना चाहिए था, बट यहाँ पर आठ दे रखा है तो ये भी नहीं होगा। ठीक है, तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा बच्चों, विकल्प सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, ऑल क्लियर? क्लियर प्रत्येक बच्चे को कि क्यों सी ऑप्शन सही है? क्लियर हो गया ना? बहुत अच्छे। अब बच्चों हम लोग चलते हैं संबंधों के प्रकार पर आधारित प्रश्नों पर। ठीक है, तो पहले मैं आपको संबंध को एक बार रिवाइज करा देता हूं, कौन-कौन से संबंध थे उनको रिवाइज करा देता हूं, उसके पश्चात हम संबंधों के प्रकारों पर आधारित प्रश्न देखेंगे। ठीक है, तो देखो मैंने आपको पिछली क्लास में बताया कि यदि हमारे पास किसी संबंध में for all A belongs to capital A के लिए ए कॉमा ए बिलोंग्स करे आपके संबंध आर में, तो बच्चों इस प्रकार के संबंध को हम स्वतुल्य संबंध कहते हैं। नाम से पता लग रहा है स्वयं के तुल्य होना चाहिए, मतलब स्वयं के बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो स्वयं के बराबर है तो उस संबंध को हम कहते हैं स्वतुल्य संबंध। अब बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में क्लियरली ये समझा दिया था कि स्वतुल्य संबंध और तत्समक संबंध सेम नहीं है, दोनों अलग-अलग है। ठीक है, इसके पश्चात बच्चों मैंने आपको सममित संबंध के बारे में बताया। अब सममित, सममित क्या होता है? देखो आप लोग घर में दर्पण के सामने खड़े होते हो, अपने आप को देखते हो, तो आप दर्पण के अबाउट में सममित हो, आपका चेहरा पीछे भी वैसा दिखाई देता है, ठीक है। तो सेम चीज बच्चों यहां पर होती है। यहां पर क्या होता है, यहां पर यदि किसी संबंध आर में ए कॉमा बी कोई अवयव दे रखा है तो उस संबंध आर में बी कॉमा ए भी होना चाहिए। यदि बच्चों ये हैं तो इसका मतलब वो एक सममित संबंध है। ओके बच्चों, इसके बाद बच्चों हमने संक्रामक संबंध देखा। अब संक्रामक संबंध क्या होता है? तो मान लो बच्चों मेरे पास कोई संबंध आर है जिसमें ए कॉमा बी बी है और बी कॉमा सी भी है, ठीक है, बी कॉमा सी भी आपका आर में है, ठीक है। तो संक्रामक कहता है हमसे कि ए कॉमा सी भी आर में होना चाहिए। यदि बच्चों ए कॉमा बी आर में है, बी कॉमा सी आर में है और उसके बाद ए कॉमा सी भी आर में हो तो संबंध आपका संक्रामक संबंध होता है, ठीक है। सममित मतलब विलोम नहीं होता बच्चों, सममित मतलब विलोम नहीं होता, ठीक है। अब एक होता है एंटी सिमेट्रिक Relation, जिसे हम लोग बच्चों हिंदी में बोलते हैं प्रतिसम्मित संबंध। क्या बोलते हैं? प्रतिसम्मित संबंध, ठीक है। अब ये क्या होता है? ये बच्चों एक ऐसा संबंध होता है जिसमें यदि ए कॉमा बी बिलोंग्स करे आर में तो बी कॉमा ए आर में बच्चों तभी होगा जब ए बराबर होगा बी के, ठीक है। तो इस प्रकार के संबंध को हम प्रतिसम्मित संबंध कहते हैं, ठीक है। यदि ए कॉमा बी आर में है तो B comma R, B comma A R में हो यदि तो ए बराबर बी होता है, ठीक है। इसे हम प्रतिसम्मित संबंध कहते हैं। ओके बच्चों, ये इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा बातें नहीं कर रहा हूँ। इंपॉर्टेंट है आपके पास स्वतुल्य, सममित और संक्रामक, ठीक है। अब अगला है तुल्यता संबंध। तो तुल्यता संबंध बच्चों सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि पेपर में चार अंक में इसके बारे में पूछा जाता है। अब कोई संबंध तुल्यता संबंध कब होता है? जब दिया गया संबंध स्वतुल्य भी हो सममित भी हो और संक्रामक भी हो। यदि हमारा संबंध ये तीनों की तीनों है तो संबंध क्या होता है? तुल्यता संबंध होता है। ओके, तो ये थे आपके संबंधों के प्रकार। अब बच्चों मान लो मैं आपसे कहूं कि भाई बताओ दिया गया संबंध स्वतुल्य है या नहीं है, सममित है या नहीं है, संक्रामक है या नहीं है, तुल्यता है या नहीं है, तो आपको क्या करनी पड़ेगी? संबंधों के प्रकार की जांच करनी पड़ेगी। अब यहां पर बच्चों आपको एक ही चीज देखनी है कि कोई भी संबंध स्वतुल्य, सममित और संक्रामक सब जगह होना चाहिए, यानी कि हाँ के लिए तो क्या होना चाहिए? सब जगह पर होना चाहिए। और यदि बच्चों स्वतुल्य, सममित या संक्रामक नहीं है तो उसके लिए आपको केवल एक उदाहरण देना है। ठीक है, केवल आपको एक उदाहरण देना है। यदि आपने कोई भी एक ऐसा उदाहरण दे दिया जिस पर दिया गया संबंध स्वतुल्य नहीं हो तो वह स्वतुल्य नहीं होगा संबंध, सममित नहीं हो तो वह संबंध सममित नहीं होगा, संक्रामक नहीं हो तो वह संबंध संक्रामक नहीं होगा। तो केवल आपको एक गलती निकालनी है उसके अंदर। मैंने आपको बताया ना पिछली क्लास में कि मान लो आपकी किसी दोस्त से ज्यादा बन नहीं रही है, आप उससे दोस्ती खत्म करना चाहते हो, तो आप उसकी केवल एक गलती निकालते हो, उसके बाद कह देते हो भाई तेरी मेरी दोस्ती खत्म। तो सेम चीज बच्चों यहां पर भी होती है, हमारी भी इनसे नहीं बनती है। क्यों? Because ये हमें परेशान करते हैं, पेपर में आते हैं, तो हम कहते हैं हम तुम्हें केवल एक ही गलती निकालेंगे और एक गलती निकल गई तुरंत हम बोल देंगे कि तुम स्वतुल्य नहीं हो, सममित नहीं हो, संक्रामक नहीं हो। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से हम संबंधों के प्रकारों की जांच करते हैं। अब बच्चों इसको एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो देखो यहाँ पर एक उदाहरण है जो कि मैंने आपको पिछली क्लास में होमवर्क में दिया था। क्या है? माना टी किसी समतल में स्थित समस्त त्रिभुजों का एक समुच्चय है। अब संबंध आर है जिसमें T one comma T two के रूप में क्रमित युग्म है, जहां पर टी वन टी टू के सर्वांग सम है, एक संबंध है ये, ठीक है। तो आपको बच्चों ये सिद्ध करना है कि आर एक तुल्यता संबंध है। अब तुल्यता है इसका मतलब स्वतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है। ये हमें यहां पर चेक करना है। चलो चेक करते हैं। सबसे पहले बारी है स्वतुल्य की। अब स्वतुल्य के लिए क्या जरूरी है? स्वतुल्य के लिए जरूरी है स्वयं का स्वयं के साथ होना। मतलब क्या T one comma T one क्या बच्चों T1 comma T1 R में है, ये मुझे बताओ। इसका मतलब क्या T1 त्रिभुज T1 त्रिभुज के सर्वांगसम है? अब सर्वांगसम का मतलब क्या होता है? तो बच्चों वे आकृतियां सर्वांगसम आकृतियां कहलाती हैं जिनके माप व आकार समान हो। अब पहली बात तो दोनों की दोनों त्रिभुज हैं, दूसरी बात दोनों एक ही त्रिभुज है, तो दोनों एक ही त्रिभुज है तो एक तो सर्वांगसम होंगे ही ना भाई, एक ही त्रिभुज है तो वो खुद के तो सर्वांगसम होगा ही, दोनों एक दूसरे को ढक लेंगे। तो इसका मतलब बच्चों ये संबंध स्वतुल्य है, तो स्वतुल्य तो है, ठीक है। अब बात करते हैं सममित की। तो सममित में क्या होता है? सममित में यदि A comma B R में है तो B comma A B R में होना चाहिए, अर्थात यदि T1 comma T2 R में है तो T2 comma T1 भी आर में होना चाहिए। अब चेक करके बताओ कि, कि T2 comma T1 R में होगा या नहीं होगा। तो देखो T1 comma T2 R में है, इसका मतलब T1 त्रिभुज T2 त्रिभुज के सर्वांगसम है, अर्थात दोनों के माप बराबर हैं। जैसे कि मान लो ये मेरे पास एक T1 त्रिभुज है और ये मेरे पास एक T2 त्रिभुज है। अब ये दोनों सर्वांगसम है, ठीक है। तो मान लो ये भुजा पाँच की है तो ये भुजा पाँच की होगी, ये चार की है तो ये चार की होगी, ये छः की है तो ये छः की होगी, ठीक है, इस प्रकार से होंगे। अब यदि बच्चों ये दोनों त्रिभुज T1 और T2 सर्वांगसम है तो T2 और T1 भी सर्वांगसम होंगे। बात तो एक बराबर ही है भाई, मैं T1 T2 कह लूं चाहे T2 T1 कह लूं, बात एक ही है। तो इसका मतलब ये भी आर में होगा। तो ये भी बच्चों क्या है, सममित है, ठीक है, दिया गया संबंध सममित है। देखो T1 comma T2 R में है, इसका मतलब है कि T1 त्रिभुज T2 त्रिभुज के सर्वांगसम है। अब यदि T1 T2 के सर्वांगसम है तो T2 T1 के भी सर्वांगसम होगा, तो इसका मतलब ये भी आर में हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं संक्रामक की। सममित तो हो गया, संक्रामक की बात करते हैं। अब संक्रामक में क्या करते हैं, संक्रामक में यदि T1 comma T2 R में हो तथा T2 comma T3 भी आर में हो, तो हमें ये चेक करना है कि क्या T1 comma T3 भी आर में है या नहीं है, ठीक है। तो देखो T1 और T2 R में है, इसका मतलब T1 त्रिभुज T2 त्रिभुज के सर्वांगसम है, और ये कह रहा है कि T2 त्रिभुज T3 त्रिभुज के सर्वांगसम है। अब T1 T2 के सर्वांगसम और T2 T3 के सर्वांगसम। देखो बच्चों, आपको सर्वांगसम आकृतियों की पहचान करने का एक तरीका यह भी बताया गया होगा कि वो एक दूसरे को ढक लेती है, ठीक है। अब T1 कोई त्रिभुज है वो T2 के सर्वांग सम है। इसका मतलब T1 ने T2 को ढक लिया। जैसे कि मान लो ये मेरे पास T1 था, ठीक है, ये मेरे पास T1 था, ठीक है, और ये मैंने रेड से बनाया T2 को, ये मेरे पास T2 है, इसको ढक लिया, ठीक है, ये T2 हो गया। अब मान लो एक त्रिभुज है T3, ठीक है, अब T2 और T3 भी सर्वांग सम है, मतलब T2 को T3 भी ढक रहा है, तो यहां पर हमने T3 बना दिया। तो बच्चों बताओ मुझे, क्या T1 ने T3 को ढका या नहीं ढका? बिल्कुल ढक लिया। इसका मतलब T1 भी T3 के सर्वांग सम होगा। तो T1 comma T3 belongs to हो जाएगा R के। इसका मतलब ये संबंध संक्रामक भी है, ये संबंध बच्चों संक्रामक भी है, ठीक है। अब चूंकि ये संबंध स्वतुल्य भी है, सममित भी है, संक्रामक भी है, तो दिया गया संबंध एक तुल्यता संबंध है, ठीक है। दिया गया संबंध एक तुल्यता संबंध। देखो मैंने जो ब्लैक से बनाया वो T1 था, जो रेड से बनाया वो T2 था, और जो ब्लू से बनाया वो T3 था, ठीक है। तो दोनों ने एक दूसरे को ढक लिया। ओके बच्चों, बच्चे पूछ रहे हैं T3 कहां से आया? बेटा T3 एक तीसरा त्रिभुज है। देखो यहां पर दिखा हुआ है ना कि T किसी समतल में स्थित त्रिभुजों का एक समुच्चय है, तो इसी में से मैंने तीन त्रिभुज लिए हैं T1, T2, T3। तो T1 comma T2 comma T3 जो है ना वो T में से ही लिए गए हैं, T समुच्चय में से लिए गए हैं, ठीक है। क्लियर बच्चों, क्लियर? अरे बेटा ये तो केवल R परिभाषा के रूप में दिया गया था कि भाई R में क्रमित युग्म इस तरीके से है, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि केवल दो ही हैं, T1 और T2, T3 भी है, ठीक है। ये तीन त्रिभुज लिए गए हमने। ओके बच्चों, ओके क्लियर है, ठीक है। अब बच्चों हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मान लीजिए हमारे पास समुच्चय ए है जिसमें अवयव हैं 0 1 2 3 और ए में एक संबंध आर निम्नलिखित रूप से परिभाषित है। अब आपको यह बताना है कि आर स्वतुल्य, सममित और संक्रामक है या नहीं है, क्या आर है या नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले चेक करते हैं स्वतुल्य के लिए। स्वतुल्य, अब स्वतुल्य के लिए प्रत्येक ए के लिए A comma A belongs to R होना जरूरी है। अब यहां पर देखो ए में जीरो है तो जीरो कॉमा जीरो आर में होना जरूरी है, क्या है? बिल्कुल है, तो जीरो कॉमा जीरो आर में है। अच्छा, एक कॉमा एक भी आर में होना जरूरी है, क्या है आर में? एक कॉमा एक भी है। दो कॉमा दो भी आर में होना जरूरी है, क्या दो कॉमा दो आर में है? बिल्कुल है।
और कौन सा अवयव है? तीन। तो तीन कॉमा तीन भी आर में होना जरूरी है। क्या ये आर में है? बिल्कुल है। तो इसका मतलब ये दिया गया संबंध स्वतुल्य है। ठीक है, तो इस प्रकार से हम स्वतुल्य की जांच करते हैं। अब बात करते हैं सममित की। तो बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया कि स्वतुल्य वाले अवयवों पर तो संबंध सममित होता ही है, आपको उसके अलावा जो अन्य अवयव दे रखे उन पर जांच करनी है। ठीक है, तो यहां पर देखो जीरो कॉमा एक दे रखा है, तो जीरो कॉमा एक आर में है, तो इसका मतलब एक कॉमा जीरो भी आर में होना चाहिए। क्या है आर में? देखो एक कॉमा जीरो, जीरो कॉमा एक है तो एक कॉमा जीरो है, तो यहां पर है सममित। अच्छा, एक अवयव दे रखा है जीरो कॉमा तीन, देखो ये वाले अवयव तो मेरे कट जाएंगे, जीरो कॉमा जीरो, एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, ये अवयव तो मेरे हट जाएंगे। ठीक है, अब जीरो कॉमा एक के लिए मैंने चेक कर लिया, बारी है जीरो कॉमा तीन की, तो जीरो कॉमा तीन के लिए देखते हैं। अब जीरो कॉमा तीन, जीरो कॉमा तीन बच्चों आर में है, तो इसका मतलब तीन कॉमा जीरो भी आर में होना चाहिए। क्या आर में है? तीन कॉमा जीरो आर में है, बिल्कुल है, तो इसका मतलब इसके लिए भी ये बच्चों सममित है। ठीक है, जीरो कॉमा तीन भी आ गया। अब क्या बच गया हमारे पास? कुछ नहीं बचा, सारे के सारे आ गए। देखो एक कॉमा जीरो तो जीरो कॉमा एक होना चाहिए, वो है। तीन कॉमा जीरो है तो जीरो कॉमा तीन होना चाहिए, वो है, तो ये भी हो गया। ठीक है, तो इसका मतलब ये दिया गया संबंध सममित है। तो इस तरीके से बच्चों हम जांच करते हैं सममित की। ठीक है, इस तरीके से बच्चों हम सममित की जांच करते हैं। अब बात करते हैं बच्चों संक्रामक की, कि दिया गया संबंध संक्रामक है या फिर नहीं है, उसकी जांच करते हैं। ठीक है, अब संक्रामक के लिए देखो यहां पर आपके पास जीरो कॉमा जीरो, एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, इनको तो छोड़ दो। जीरो कॉमा एक है, एक कॉमा जीरो है, तो जीरो कॉमा जीरो होना चाहिए, बिल्कुल है। जीरो कॉमा एक है, इसको छोड़ो। अच्छा जीरो कॉमा तीन, तीन कॉमा जीरो है तो जीरो कॉमा जीरो होना चाहिए, वो भी है। ठीक है, तीन कॉमा जीरो है, जीरो कॉमा तीन, तो तीन कॉमा तीन होना चाहिए, वो भी ठीक है, इसके लिए भी ठीक है। हम्म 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 जीरो कॉमा तीन है, तीन कॉमा तीन है, तो जीरो कॉमा तीन होना चाहिए, ये भी ठीक है। तो देखो कोई ऐसा अवयव है क्या जिस पर यह संक्रामक ना हो?
बताओ मुझे बच्चों। देखो यहां पर एक कॉमा एक है और क्या कह रहे हैं बच्चों, दो कॉमा दो। अरे बेटा ए और बी बराबर बी संक्रामक क्या होता है यार, आपने समझा ही नहीं। संक्रामक होता है यदि A comma B belongs to R हो तथा B comma C belongs to R हो। आपने बच्चों जो उदाहरण दिया है उसमें चेक करो क्या बी और बी बराबर हैं क्या। सत्यम बेटा आपके में बी और बी बराबर नहीं है। आपने पहले वाले में तो ले रखा है एक बी का मान और दूसरे वाले में ले रखा है दो। ऐसा क्या पॉसिबल है? नहीं है बच्चों, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो ये आपने गलत उदाहरण दिया है। तो सोच के बताइए बच्चों जल्दी से मुझे कि क्या कोई ऐसा उदाहरण है जिससे हम ये सिद्ध कर दें कि ये संक्रामक नहीं है। तो आप पाओगे कि ऐसा कोई भी उदाहरण यहां पर नहीं है। ठीक है, कोई भी ऐसा उदाहरण नहीं है। सब पर बच्चों ये क्या है, संक्रामक है। सब पर ये संक्रामक है। हाँ है, है नहीं है। कैसे? अरे बेटा देखो एक कॉमा जीरो और जीरो कॉमा तीन आ रहा है, इसको लेके देखो किसको, एक कॉमा जीरो और जीरो कॉमा तीन को। तो एक कॉमा जीरो are में है, जीरो कॉमा तीन आर में है, तो इसका मतलब एक कॉमा तीन आर में होना चाहिए। बट क्या यहां पर है मुझे बताओ, क्या एक कॉमा तीन आपको आर में दिख रहा है? नहीं दिख रहा। तो मिल गया ना एक उदाहरण, है ना। तो इस तरीके से बच्चों आपको ढूंढना है, इस तरीके से आपको ढूंढना है। ठीक है, तो देखो स्वतुल्य और सममित तो पता लगाना बहुत आसान है, वो तो हम पता लगा लेते हैं। दिक्कत आती है बच्चों को संक्रामक, ठीक है, संक्रामक में उनको दिक्कत आती है, संक्रामक में उनको पता नहीं लगता कि दिया गया संबंध संक्रामक है या नहीं है। तो संक्रामकता की जांच बच्चों आपको सावधानी पूर्वक करनी होगी। ओके, तो ये दिया गया संबंध संक्रामक नहीं है क्योंकि एक कॉमा जीरो are में है, जीरो कॉमा तीन आर में है, बट एक कॉमा तीन आर में नहीं है। ठीक है, तो इसलिए बच्चों ये संबंध संक्रामक नहीं है। ठीक है, तो जो बच्चे बोल रहे थे ना पहले एक कॉमा एक दो कॉमा दो, वो आंसर नहीं होगा, आंसर ये होगा संक्रामक नहीं है, वो तो मुझे पता है, बट कैसे संक्रामक नहीं है इससे मैंने आपको बताया ना कि आपको गलती निकालनी है तो केवल एक उदाहरण देना है, तो वो उदाहरण बच्चों आपका ये हो जाएगा। ठीक है, रिपीट करो बेटा फिर से, तो चलो बेटा फिर से रिपीट करता हूं। देखो बच्चों, हमें स्वतुल्य और सममित तो हमने बता दिया, अब संक्रामक है या नहीं इसकी जांच हमें करनी है। अब यदि नहीं है तो इसके लिए आपको एक उदाहरण देना है, एक गलती निकालनी है। तो आपने दिमाग लगाया। अब पहले देखो हमने ये तो छोड़ दिए क्योंकि इन पर तो हमेशा संक्रामक रहेगा ही, जो बाकी के बचे उन पर हमने चेक किया तो जीरो कॉमा एक और एक कॉमा जीरो पे देखा तो जीरो कॉमा जीरो हो गया, वो है। जीरो कॉमा एक और कुछ नहीं था। जीरो कॉमा तीन, तीन कॉमा जीरो पर देखा तो वहां पर भी हो गया, ठीक है। अब एक कॉमा जीरो और जीरो कॉमा एक पर देखा तो एक कॉमा एक आया, वो भी है। एक कॉमा जीरो, जीरो कॉमा तीन पर देखा तो एक कॉमा तीन होना चाहिए, वो नहीं था, तो इसलिए ये संक्रामक नहीं होगा। क्लियर? क्लियर बच्चों? बहुत अच्छे। अब हम चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आपका, मान लीजिए कि समुच्चय ए है जिसमें अवयव हैं ए बी सी और एक संबंध आर इस तरीके से परिभाषित है, ठीक है। तो आपको उन क्रमित युग्मों की कम से कम संख्या लिखनी है जिनको आर में जोड़ने पर जो संबंध आर है वो स्वतुल्य तथा संक्रामक बन जाए, ठीक है। तो पहले तो इस दिए गए संबंध आर को हम स्वतुल्य बनाते हैं। अब स्वतुल्य होने के लिए ए कॉमा ए आर में होना चाहिए, बी कॉमा बी आर में होना चाहिए और सी कॉमा सी आर में होना चाहिए। देखो क्या आर में है, ए कॉमा ए तो है, B comma B, C comma B, C नहीं है, ठीक है। तो पहले मैंने आर में जोड़ा बी कॉमा बी और सी कॉमा सी को, तो मेरे पास आर वन क्या बन गया, आर वन बन गया A comma A comma B comma B comma C comma C comma B comma C comma A comma B, ये मेरे पास बन गया, ठीक है। तो अब ये स्वतुल्य तो है, अब हमें चाहिए संक्रामक भी, तो अब हमें चेक करना है कि संक्रामक है या नहीं है। तो इन पे तो भाई हमेशा संक्रामक रहेगा, इनको तो छोड़ो, ठीक है। अब देखो ए कॉमा ए आर में है और ए कॉमा बी भी आर में है, तो इसका मतलब ए कॉमा बी आर में होना चाहिए, क्या वो है? बिल्कुल है, तो इस पर तो संक्रामक हो गया। बी कॉमा बी आर में है, बी कॉमा सी आर में है, तो बी कॉमा सी होना चाहिए, वो भी है, तो इस पर भी संक्रामक हो गया। इसका तो कोई ले, लेना देना ही नहीं है। अब बात आती है इसके ऊपर, ठीक है। तो यहां पर देखो ए कॉमा बी, यहां पर बच्चों मेरे पास ए कॉमा बी आर में है ठीक है। और इसके अलावा इसके अलावा बच्चों बी कॉमा सी भी आर में है। क्या है? बी कॉमा सी भी आर में है, ठीक है। बी कॉमा सी बिलोंग्स कर रहा है आर में, ठीक है। तो इसका मतलब ए कॉमा सी भी आर में होना चाहिए, तभी ये संबंध संक्रामक होगा। बट क्या ये आर में है? अभी तक तो नहीं था भाई आर में। देखो अभी तक क्या ये आर में था? नहीं था। तो इसका मतलब मुझे इसको भी जोड़ना पड़ेगा ताकि संबंध संक्रामक हो जाए, ठीक है। तो यहां पर बच्चों हमारे पास are to बराबर हो जाएगा A comma A comma B comma B comma C comma C comma A comma B comma B comma C comma A comma C. तो मैंने किस किस को जोड़ा? मैंने जोड़ा बी कॉमा बी को, सी कॉमा सी को और ए कॉमा सी को। तो तीन क्रमित युग्मों को बच्चों मैंने जोड़ा, तो मेरा दिया गया संबंध स्वतुल्य भी हो गया और संक्रामक भी हो गया। अब आप चेक कर सकते हो कि ये संक्रामक है या नहीं। देखो ए कॉमा बी कॉमा सी है तो ए कॉमा सी होना चाहिए, वो है, ठीक है। उसके अलावा कहीं और दिक्कत देगा? नहीं देगा, कोई दिक्कत नहीं देगा, ठीक है। तो ये दिया गया संबंध संक्रामक है, ठीक है, क्लियर, बहुत अच्छे। अब बच्चों हम लोग देखते हैं एक और उदाहरण। ये उदाहरण और है, इसके पश्चात इसके बाद हम फलन को आरंभ कर देंगे, ठीक है। तो उदाहरण है, मान लीजिए हमारे पास एक संबंध आर है, प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय एन में निम्नलिखित रूप से परिभाषित है, ठीक है। तो सबसे पहले तो बच्चों इस संबंध आर को हम रोस्टर रूप में लिखेंगे, तो रोस्टर रूप में लिखते हैं, ठीक है। तो मैंने x बराबर एक रखा तो y का मान देखो कितना मिल गया मुझे, उनतालीस। X बराबर मैंने दो रखा तो y का मान मुझे मिल गया सैंतीस, ठीक है। ऐसे ऐसे बच्चों हम x और y के मान रखते जाएंगे और निकालते चले जाएंगे। तो देखो हमारे पास r क्या आ जाएगा, r मेरे पास आएगा, मैंने x का मान एक रखा उनतालीस आ गया, x का मान दो रखा सैंतीस आ गया, x का मान तीन रखा मैंने तो मेरे पास पैंतीस आ गया, x का मान चार रखा मेरे पास तैंतीस आ गया, x का मान पांच रखा मेरे पास इकतीस आ गया, x का मान छह रखा उनतीस आ गया, x का मान सात रखा सत्ताईस आ गया, x का मान आठ रखा पच्चीस आ गया, x का मान नौ रखा तेईस आ गया, x का मान दस रखा इक्कीस आ गया, x का मान ग्यारह रखा उन्नीस आ गया, ठीक है। X का मान बारह रखा मेरे पास सत्रह आ गया, x का मान मैंने तेरह रखा मेरे पास पंद्रह आ गया। X का मान चौदह रखा, मेरे पास तेरह आ गया। X का मान मैंने पंद्रह रखा, मेरे पास में ग्यारह आ गया। X का मान मैंने सोलह रखा, मेरे पास नौ आ गया। X का मान मैंने सत्रह रखा, मेरे पास सात आ गया। X का मान मैंने अठारह रखा, मेरे पास पाँच आ गया। X का मान मैंने उन्नीस रखा, मेरे पास में तीन आ गया। X का मान मैंने बीस रखा, मेरे पास एक आ गया। अब जैसे ही बच्चों आप x का मान इक्कीस रखने को जाओगे तो y का मान ऋणात्मक आएगा, जो कि हो नहीं सकता क्योंकि x और y प्राकृत संख्याएं हैं, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पर x का मान एक से भी आरंभ किया था। ओके बच्चों, तो ये मेरे पास हो जाएगा r। ये मैंने r का रोस्टर रूप लिख दिया। क्यों लिखा? क्योंकि इससे प्रांत और परिसर का आंसर देना आसान होता है। अब हमसे क्या पूछा गया? R का प्रांत और परिसर। प्रांत क्या होता है? प्रथम घटकों का समुच्चय। तो देखो प्रांत क्या हो जाएगा? एक से लेकर के बीस तक। तो आर का प्रांत होगा प्रांत एक दो तीन, ऐसे करते करते कहां तक? बीस तक, ठीक है। अब बात करते हैं परिसर की। तो देखो परिसर क्या हो जाएगा? परिसर होगा द्वितीय घटकों का समुच्चय। अब द्वितीय घटक देखो क्या है, उनतालीस, सैंतीस, पैंतीस, तैंतीस, इकतीस, कहां से? एक से। तो एक से लेकर उनतालीस तक के विषम प्राकृत संख्याएं हैं। तो क्या हो जाएगा? एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, ऐसे करते करते कहां तक? उनतालीस तक, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास परिसर। तो हमने आर का प्रांत और परिसर तो लिख दिया। अब इसके बाद बच्चों हम देखते हैं कि सत्यापित कीजिए कि क्या आर स्वतुल्य, सममित और संक्रामक है। तो देखो हमें स्वतुल्य, सममित और संक्रामक नहीं है, इसके लिए केवल एक उदाहरण देना है, केवल एक उदाहरण बच्चों पर्याप्त है। तो यहां पर देखो क्या आपके पास कहीं एक कॉमा एक मिल रहा है? नहीं मिल रहा कहीं पर भी। तो एक कॉमा एक आपके पास नहीं है, ठीक है। एक कॉमा एक बच्चों आपके पास नहीं है, इसका मतलब ये स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है, ठीक है। तो स्वतुल्य तो नहीं है, ओके। अब देखो आगे देखो, सममित के लिए चेक करते हैं। यहां पर एक कॉमा उनतालीस है, क्या उनतालीस कॉमा एक कहीं पर है? नहीं है। तो देखो ये सममित भी नहीं है। यहां पर देखो एक कॉमा उनतालीस आर में है, परंतु उनतालीस कॉमा एक आर में नहीं है, तो ये सममित भी नहीं है।
ठीक है, अब बात करते हैं बच्चों संक्रामक की। संक्रामक में दिक्कत है, बट यहां पर हमें केवल एक ही उदाहरण ऐसा देखना है, ठीक है। तो यहां पर देखो दो कॉमा सैंतीस क्या सैंतीस बीस से है तो बीस पे आ जाओ, ग्यारह कॉमा उन्नीस है और उन्नीस कॉमा तीन है, ठीक है। देखो हमारे पास ग्यारह कॉमा उन्नीस आर में है, ठीक है, और उन्नीस कॉमा तीन आर में है, तो इसका मतलब ग्यारह कॉमा तीन भी आर में होना चाहिए, बट क्या ये आर में है? नहीं है। तो बच्चों ये संबंध सम्मित भी नहीं है, ठीक है। ये दिया गया संबंध बच्चों सम्मित नहीं है। ओके बच्चों, तो ये दिया गया संबंध आपका सम्मित नहीं है। क्लियर? क्लियर बच्चों? तो ये दिया गया संबंध ना तो स्वतुल्य है, ना सम्मित है, ना ही बच्चों संक्रामक है। ओके क्लियर? समझ में आ गया प्रत्येक बच्चे को? समझ में आ गया? हाँ या ना में मुझे बताओ बच्चों, समझ में आया या नहीं आया? आगे समझ में कि कैसे ये दिया गया संबंध स्वतुल्य, सम्मित और संक्रामक तीनों नहीं है? आ गया, बहुत अच्छे। अब बच्चों आज के सेशन को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूं, समय हो गया है आपका काफी ज्यादा, मैं यहीं पे बच्चों आज के सेशन को समाप्त कर रहा हूं। अब अगली क्लास में बच्चों हम लोग जानेंगे फलन को, ठीक है। फलन बच्चों मैं अगली क्लास में आरंभ करूंगा। अगली क्लास में मैं आपको फलन क्या होता है ये भी बताऊंगा, फलन का प्रांत, सहप्रांत, परिसर क्या होता है ये भी बताऊंगा, और फलनों के प्रकारों के बारे में भी मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा, ठीक है। तो अगली क्लास में बच्चों हम ये सारी चीजें देखेंगे। ओके, अब एक क्विज और कर लेते हैं बच्चों। मैं, मैंने वैसे तो आपको फलन नहीं पढ़ाया है, बट मैं चेक करना चाहता हूं कि कितना आपको ग्यारहवीं क्लास का याद है। तो आपके सामने एक क्वेश्चन है, इसमें आपसे फलन का परिसर पूछा गया है, तो आप बताइए इस फलन का परिसर क्या होगा। फलन एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया आपको दो माइनस तीन एक्स, जहां पर एक्स बिलोंग कर रहा है आर में तथा एक्स का मान जीरो से बड़ा है। इसका आपसे परिसर पूछ रहा हूं, बताइए इसका परिसर क्या होगा। मुझे पता है मैंने आपको फलन नहीं पढ़ाया है आज की क्लास में, बट मैं केवल ये चेक करना चाहता हूं कि आपको कितना याद है, सो that मैं जो नेक्स्ट क्लास लूं उसी के अकॉर्डिंग लूं, है ना। चेक करना चाहता हूं कि कितने बच्चों को ग्यारहवीं क्लास का पता है या नहीं पता है। आपका जैसा रेस्पॉन्स होगा बच्चों मैं वैसे ही पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है।
तो आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में लिख भी सकते हो कि सर हमें प्रांत और परिसर निकालना नहीं आता है, आप प्लीज हमें प्रांत और परिसर निकालना सिखा दीजिए। तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको प्रांत और परिसर निकालना भी सिखा दूंगा। ठीक है बच्चों, आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे लिख सकते हो। ओके, अब देखते हैं पहले इसका आंसर क्या होगा। तो यहां पर देखो एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया दो माइनस तीन एक्स। यदि बच्चों आपको याद हो तो हम फलन का परिसर ज्ञात करने के लिए इसको y के बराबर मानते थे, तो y बराबर दो माइनस तीन एक्स। इसके बाद हम x को y के पदों में लिखते थे, तो तीन एक्स बराबर हो जाएगा दो माइनस वाई के, तो x बराबर हो जाएगा दो माइनस वाई बटे तीन के। अब प्रश्न में कहा गया है कि x का मान जीरो से बड़ा है, तो इसका मतलब ये जीरो से बड़ा है। अब इस समीकरण के दोनों पक्षों में माइनस का गुणा कर देता हूं, तो ये हो गया y माइनस दो बटे तीन लेस देन जीरो हो जाएगा। असमिका का चिन्ह बदल जाएगा क्योंकि मैं ऋणात्मक संख्या से गुणा कर रहा हूं, माइनस एक से गुणा कर रहा हूं। ठीक है, तीन को उधर भेज देता हूं तो y माइनस दो लेस देन जीरो हो गया, तो y लेस देन दो हो जाएगा। इसका मतलब y का मान माइनस अनंत से दो के बीच में होगा, दो से छोटा होगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा फलन का परिसर माइनस अनंत से दो, अर्थात सी विकल्प बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख के कि आपको फलन का प्रांत और परिसर निकालना आता है या नहीं आता। यदि आपको आता है तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको ज़्यादा डिस्कस नहीं करूंगा इसके ऊपर, केवल ब्रीफ में आपको थोड़ा सा बता दूंगा। उसके पश्चात हम अगला टॉपिक देख लेंगे। ठीक है, नहीं आता है, ठीक है बेटा, मैं आपको अगली क्लास में निकालना भी सिखा दूंगा। ओके, अगली क्लास में बच्चों मैं आपको निकालना भी सिखा दूंगा। अब आज की क्लास को बच्चों मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहे हैं। ये आपका आज का होमवर्क है, होमवर्क नोट डाउन कर लेना आप लोग।